गुड इवनिंग, राम राम सभी को, सत श्री अकाल, आदाब। जल्दी से बेटा क्लास को शेयर कर दीजिए, जुड़ जाइए आप लोग। बिल्कुल आशा है कि आप बढ़िया होंगे, आपके हेल्थ स्वास्थ्य सभी के बढ़िया रहे होंगे। कल किसी कारणवश अपनी क्लास नहीं हो पाई थी, उसके लिए मैं आप सभी से माफी चाहता हूं। जो भी जुड़ गए हो क्लास को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना भाई। बिल्कुल चंद्र प्रकाश मीणा स्वागत है बेटा, सूरज स्वागत है, गणपत जी स्वागत है, मोहनलाल जी स्वागत है, उदेश स्वागत है बेटा, नीट एस्पिरेंट स्वागत है, निर्मा विश्नोई, निर्मा चौधरी, सुरेश मीणा, राहुल चौधरी, सपना मीणा, कैलाश चौधरी, सभी का स्वागत है बेटा। जो भी जुड़े हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और जल्दी से जुड़ जाओ बेटा। सुरेश जी मीणा गुड इवनिंग, बिल्कुल मीणा जी गुड इवनिंग, बढ़िया बढ़िया, बिल्कुल बेटा जल्दी से जुड़ जाओ, फिर अपन आगे स्टार्ट करते हैं पढ़ना। अपन आज अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के क्वेश्चन करेंगे। अपने पिछले कुछ क्लासों में मेवाड़ किया, मारवाड़ किया, बीकानेर के क्वेश्चन किए, चौहानों के क्वेश्चन किए। एक दिन एक और क्लास लेके आएंगे, उसके दिन आपकी जितनी भी सभ्यताएं हैं और जो भी छोटे मोटे राजवंश बचे हैं वो भी कर लेंगे बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। Lakshi Jat good evening, very good evening बेटा। श्रवण सोनू हेलो सर, बिल्कुल। किशन प्रजापत राम राम बेटा, बिल्कुल सभी को राम राम। आगे बढ़ते हैं और आज अपना अपना सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं। एक जो भी विद्यार्थी Pratigya Classes से जुड़ना चाहता है, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, आप यूट्यूब पर जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल पे आप ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे आपको डेली की क्लासों की पीडीएफ मिल जाती है। दीपिका जी गुड इवनिंग बेटा, और आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो, ये आप संस्था के नंबर हैं, कोई भी दिक्कत हो तो आप इस नंबर पे भी बात कर सकते हो। बिल्कुल ऐसे तो मजा आता नहीं है बेटा, आप जितने कम जुड़े हुए हो। प्रदीप जी स्वागत है। जल्दी से बेटा सभी लोग शेयर कर देना क्लास को और जल्दी से सभी लोग जुड़ जाओ। जो नए जुड़ रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ तो वीडियो को लाइक कर दो। थोड़ी वो लाइक वाली बतुड़ी जुब जाती है तो मेरे में जोश आ जाता है, है ना। सूरज स्वागत है बेटा, अभिषेक स्वागत है, learning India, Ritambra good evening, very good evening Ritambra ji, Bablu good evening, very good evening. आगे बढ़ते हैं बेटा और आज का अपना सबसे पहला क्वेश्चन, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय यहाँ के AGG agent to governor general कौन थे? Captain Black, Henry Lawrence, George Patrick Lawrence, कप्तान हिथकोट। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति क्रांति के समय राजस्थान के एजीजी कौन थे बेटा? जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। कौन थे? जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस थे, ध्यान रखना। हेनरी लॉरेंस कौन थे? तो हेनरी लॉरेंस की मौत मेरठ विद्रोह के दौरान हुई थी बेटा।
मेरठ विद्रोह के दौरान क्या हुई थी इनकी? मृत्यु हुई थी। जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस के भाई थे, बड़े भले अंग्रेज ऑफिसर थे। मेरठ में इनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। फिर मैं आगे बात करता हूं तो मैं जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस के बारे में बताता हूं। तो एजीजी बनने से पहले ये मेवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट थे। मेवाड़ के क्या थे बेटा? पॉलिटिकल एजेंट थे। बाद में राजस्थान के क्या बने? एजीजी बने। ये तो बात हो गई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान। कई बार आपको पूछ लेता है राजस्थान के प्रथम एजीजी, राजस्थान के प्रथम AGG, first agent to governor general of Rajasthan. Prateek Pradeep Gujar कह रहा है जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस, बहुत बढ़िया बेटा। प्रथम एजीजी आपको पूछेगा तब आप बताना बेटा mister Abraham Lockett, mister Abraham Lockett Rajasthan के पहले एजेंट टू गवर्नर जनरल। आपको पूछ लेगा आर के जाखड़, जय श्री राम, जय श्री राम बेटा। आपको पूछ लेगा राजस्थान के एकमात्र, पहले भी यही थे अंतिम भी यही थे, एकमात्र रेजिडेंट फॉर राजपुताना कौन थे? रेजिडेंट फॉर राजपुताना कौन थे? आप बताना बेटा। एकमात्र रेजिडेंट फॉर राजपुताना जो थे उनका नाम था डेविड ऑक्टरलोनी। क्या नाम था? डेविड ऑक्टरलोनी। ध्यान रहेगी बात, बिल्कुल ध्यान रहेगी। Shravan Kumar Manda good evening, very good evening बेटा। कम्मी पॉडकास्ट प्रणाम सर जी, प्रणाम। सूरज सिंह कह रहा है बहुत बढ़िया। निर्मा कह रही है सर शिक्षण अभिरुचियों की क्लास ऑनलाइन, बिल्कुल बेटा कोशिश कर रहे हैं करवाएं, थोड़ा हनुमान सर को टाइम मिल जाए उसके बाद आपसे शिक्षण अभिरुचियों की क्लास भी ऑनलाइन करा देंगे। जो भी जुड़े हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो बेटा। रोजाना जितने बच्चे जुड़ते हो एटलीस्ट मैं उतने बच्चे तो वीडियो पे देखने ही चाहता हूँ, सभी लोग शेयर कर दो बेटा। ये रोज रोज स्टोरी डालने का मैं नहीं कहूंगा, आप स्टोरी मेरे बिना कहे ही डाल दिया करो। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अंग्रेजों के शासनकाल में राजस्थान में पॉलिटिकल रेजिडेंट का मुख्यालय कहां था? अंग्रेजों के शासनकाल में राजस्थान में पॉलिटिकल एजेंट का मुख्यालय कहां था? आबू, अजमेर, कोटा या नसीराबाद? सुनना बेटा, इसका तो आंसर हो जाएगा अजमेर। क्या हो जाएगा? अजमेर। अब सुनना मेरी बात, 1832 में एक पद बनाया गया था, उस पद का नाम था बेटा एजीजी, इसी को रेजिडेंट भी कह सकते हैं। और इस एजीजी का जो मुख्यालय था, जो इसकी हेडक्वार्टर थी, वो तय की गई अजमेर।
अंग्रेज बापड़े यूरोप से आए हुए, यूरोप के अंदर फुल ठंड होती है, राजस्थान में तो खूब गर्मी पड़ती है, तो अजमेर में इनका सर्वाइव करना मुश्किल हो गया। और 1845 के अंदर जो एजीजी का मुख्यालय था उसको आबू शिफ्ट कर दिया गया, माउंट आबू उसको शिफ्ट कर दिया गया। लेकिन आबू से राजस्थान को कंट्रोल करना मुश्किल था, तो, तो 1864 में एक नया रूल लेके आए। उसके अंदर कहा गया ग्रीष्मकालीन जो मुख्यालय होगा, यानी गर्मी में जो मुख्यालय होगा, ग्रीष्मकालीन जो हेडक्वार्टर होगी वो तो होगी आबू, और सर्दियों के अंदर जो शीतकालीन जो हेडक्वार्टर होगी वो तो अजमेर कर लो। क्या भाई सर्दियों में तो अजमेर रहने में दिक्कत नहीं है ना, सर्दियों में तो अजमेर में इतनी गर्मी नहीं होती। तो भाई साहब सिस्टम किया गया छह महीने आबू, छह महीने जब तक गर्मी पड़ेगी तब तक आबू, छह महीने जब सर्दी होगी तो कहां रहोगे, तो इन्होंने कहा अजमेर रह लेंगे सब। क्लियर रहेगी बात? बिल्कुल क्लियर रहेगी। तो हेडक्वार्टर कहां थी? अजमेर थी, ध्यान रखना। बिल्कुल <clears throat> वीडियो को लाइक करते रहें बेटा, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्लास को शेयर करते रहें आप सभी लोग। फिर आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में रियासतों पर प्रभावी नियंत्रण स्थापित करने के लिए एजीजी का पद कब बनाया गया? सुनना मेरी बात बेटा, भारत में जो सबसे बड़ा अंग्रेजों का पद होता था वो होता था गवर्नर जनरल। कौन सा पद बेटा? Governor general. इसके नीचे जो पद होता था उसको कहते थे AGG, agent to governor general. और इसके नीचे जो पद होता था वो होता था पॉलिटिकल एजेंट, या इसी का एक और नाम होता था रेजिडेंट। आपको पूछ रहा है एजीजी का पद कब बनाया गया था? 1832 में बेटा। कब? 1832 में। किसने बनाया? तो governor general Lord William Bentinck ने बनवाया था। यह पद किसने बनाया? गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। इससे पहले क्या होता था? तो इससे पहले रेजिडेंट फॉर राजपूताना होता था, जिसका पद 1832 में क्या कर दिया गया? समाप्त कर दिया गया। फिर आगे बढ़ते हैं। सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय राजस्थान में सैनिक छावनियां कितनी थी? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय राजस्थान में सैनिक छावनियां कितनी थी?
छह थी बेटा। पहली छावनी थी नसीराबाद, कहां पड़ती थी? अजमेर। दूसरी छावनी थी नीमच, कहां पड़ती थी? एमपी। तीसरी छावनी थी देवली, कहां पड़ती थी? टोंक। चौथी छावनी एरिनपुरा, कहां पड़ता था? पाली। फिर एक छावनी ब्यावर, कहां पड़ती थी? अजमेर। फिर एक छावनी खेरवाड़ा, कहां पड़ती थी? तो उदयपुर। एक सेना बनाई गई थी मेवाड़ भीलकोप, उसका हेडक्वार्टर खेरवाड़ा था, उदयपुर में पड़ा करता। कितनी सैनिक छावनियां बेटा? छह सैनिक छावनियां थी। ध्यान रखना, वीडियो को लाइक करते रहें बेटा और चैनल को शेयर करते रहें, वीडियो को, क्लास को शेयर करें। 1822 में बनाई गई मेरवाड़ा बटालियन का मुख्यालय था। 1822 में बनाई गई मेरवाड़ा हेडक्वार्टर का मुख्यालय कहां था? मेरवाड़ा बटालियन का हेडक्वार्टर कहां था? नसीराबाद, ब्यावर, खेरवाड़ा, एरिनपुरा, नीमच, देवली, छह। बिल्कुल बेटा, बिल्कुल ठीक लिखी है आपने सारी। मेरवाड़ा बटालियन का हेडक्वार्टर ब्यावर कहां था बेटा? ब्यावर था। ब्यावर किसने बसाया था? तो मेजर डिक्सन ने बसाया था। एक अंग्रेज अधिकारी था डिक्सन, मेजर डिक्सन ने बसाया था। भारत का अंतिम परकोटे वाला शहर है ब्यावर के बारे में ध्यान रखना। भारत का अंतिम परकोटे वाला शहर कौन सा बेटा? ब्यावर। वीडियो को लाइक करते रहें और शेयर करते रहें बेटा सभी लोग। राजवीर, फिल्मी बंदा, राहुल, बबलू, प्रदीप, सपना, अभिषेक, तमन्ना, नीट एस्पायरेंट, मनीष यादव, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। निर्मा चौधरी, दुर्गा दयाल, बहुत बढ़िया बेटा, सभी का बहुत बढ़िया। याद रखना बात, ब्यावर था। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अठारह के विप्लव के समय राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन कौन सी ब्रिटिश सैनिक छावनियां थी? क्रांतियां हुई थी तब राजस्थान में कौन कौन सी सैनिक छावनियां मौजूद थी? जितने जुड़े हो वीडियो को लाइक करें बेटा, सभी लोग लाइक करते रहे वीडियो को। कितनी सैनिक छावनियां थी? नसीराबाद थी, हाँ। एरिनपुरा थी, हाँ। नीमच थी, हाँ। देवली थी, हाँ। ब्यावर थी, हाँ। खेरवाड़ा थी, हाँ। उपरोक्त सभी। अभी मैंने लिख के बताया था तुम्हें कितनी थी, तो छह सैनिक छावनियां थी, छहों वाला नाम, परकोटे वाला शहर चारों तरफ से बंद। हाँ बेटा वही वही, बिल्कुल बिल्कुल याद रखना। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? कौन सी जगह क्रांति नहीं हुई? अजमेर में हुई थी ना, नसीराबाद में, नीमच में हुई थी, जयपुर नहीं हुई बेटा। आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर हो जाएगा। औवा में भी हुई थी। जयपुर में राजा जो था उनका नाम था राम सिंह सेकंड। जयपुर के जो राजा थे राम सिंह सेकंड, और जयपुर का जो अंग्रेज अधिकारी था पॉलिटिकल एजेंट, उसका नाम था मेजर ईडन। तो ईडन के कहने से जिन जिन पे शक था उन सबको राम सिंह सेकंड ने गिरफ्तार कर लिया था और जयपुर में क्रांति नहीं हुई। जयपुर में जब क्रांति नहीं हुई तो राम सिंह सेकंड को सितारे हिंद की उपाधि दी गई, स्टार ऑफ इंडिया कहा गया इनको, जिनको हिंदी में कहा जाता है सितारे हिंद। इनको कोटपुतली का परगना दिया गया। कोटपुतली का क्या दिया गया बेटा? परगना दिया गया। क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका हो जाएगा इसके अंदर बी। फिल्मी बंदा जयपुर में नहीं हुए क्योंकि उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। देसी जाट भी बिल्कुल ठीक है। निर्मा करिया हुआ का ठाकुर कुशाल सिंह बिल्कुल ठीक कह रहे हो। Bablu Bhamariya good evening, very good evening. Ram Singh को सितारे हिंद की उपाधि दी गई। उदेश बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। आगे बढ़ते हैं, सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहना बेटा। जो भी विद्यार्थी पशु परिचर जो बेसिकली जलधारी की वैकेंसी है उसकी तैयारी करना चाहते हो, 6000 के समथिंग पोस्ट हैं बेटा, 5900, और इसके अंदर योग्यता आपसे मांगी है सिर्फ 10वीं पास। तो जो भी विद्यार्थी तुरंत तुरंत में 12वीं पास करके आए हैं बेटा, नौकरी लगने का स्वर्णिम मौका है। टेंथ पास जो भी पढ़ा हुआ है उन सबको कहो कि नौकरी लगने की तैयारी करो। और Pratigya Classes के अंदर आपके नए बैच 7 अगस्त से शुरू हो रहे हैं। कितनी तारीख से बेटा? 7 अगस्त से आपके पशु परिचर के नए बैच शुरू हो रहे हैं, आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। Ganpat Ram good evening, very good evening. फिर आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहां हुई? राजस्थान में सर्वप्रथम क्रांति कहां हुई? औवा, एरनपुरा, नसीराबाद या देवली? देखो बेटा, आपको भारत में सर्वप्रथम पूछे तो 10 मई कहां पर? तो मेरठ में। और राजस्थान में आपको सर्वप्रथम पूछे तो 28 मई कहां पर? तो नसीराबाद। किसने की? तो फिफ्टींथ नेटिव इन्फेंट्री।
पंद्रहवीं नेटिव बटालियन थी, पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी, उसने ये क्या किया था? विद्रोह किया था बेटा। कितनी तारीख को? 28 मई को। कहां से? तो नसीराबाद से। तो राजस्थान में प्रथम विद्रोह कहां हुआ? नसीराबाद से हुआ था। याद रहेगी बात? बिल्कुल। अठारह की क्रांति के समय मेजर स्पॉटिसवुड तथा कर्नल न्यूबेरी की हत्या किस छावनी में की गई? नीमच, ब्यावर, नसीराबाद या खेरवाड़ा? नसीराबाद के अंदर बेटा कैप्टन मेजर स्पॉटिसवुड और कर्नल न्यूबेरी की तो हत्या कर दी गई। एक व्यक्ति था कैप्टन हार्डी और एक व्यक्ति था लेफ्टिनेंट लोक, ये दोनों घायल हो गए थे बेटा, इंजर्ड हो गए थे, इंजर्ड हो गए थे, घायल हो गए थे। और एक व्यक्ति था जिनका नाम था कर्नल पेनी, उनकी ब्यावर की तरफ जाते समय रास्ते में हार्ट अटैक से मौत हो गई बेटा। किससे मृत्यु हो गई? तो हार्ट अटैक से क्या हो गई थी इनकी मृत्यु हो गई थी। इनको हिंदी में कहूं तो हृदयाघात आ गया था। हार्ट अटैक को हिंदी में क्या कहते हैं बेटा? हृदयाघात कहते हैं। हृदयाघात से इनकी क्या हो गई थी? मौत हो गई थी। वीडियो को लाइक करते रहना और क्लास को शेयर करते रहना बेटा, बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। अगर आपके पेपर में हिस्ट्री के 20 क्वेश्चन आते हैं तो मैं गारंटी लेता हूं कि उनमें से 12 क्वेश्चन आपके सिर्फ मॉडर्न हिस्ट्री के होते हैं, जिनमें पांच टॉपिक होते हैं: अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, किसान आंदोलन, जनजातीय आंदोलन, प्रजामंडल और एकीकरण। सबसे ज्यादा क्वेश्चन जिन टॉपिकों में से बनते हैं वही अपन सोल्व कर रहे हैं। प्रदीप गुजर पेनी को हार्ट अटैक आया, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। राम सा विष्णु गुड इवनिंग जी सर, जोधपुर से, बिल्कुल बेटा जोधपुर से गुड इवनिंग। तिलोक नवल राम राम, बिल्कुल राम राम बेटा। शेयर कर दें और एक बार सभी लोग वीडियो को क्या कर दें बेटा, लाइक कर दें। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन का पहला विद्रोह कब और कहां हुआ? अभी मैंने आपको बताया था पिछली स्लाइड के अंदर, 28 मई अठारह सौ सत्तावन नीमच, बिल्कुल ठीक है बेटा। 3 जून नीमच नहीं, 21 अगस्त माउंट आबू नहीं, 9 सितंबर अठारह सौ सत्तावन हुआ नहीं बेटा। 28 मई अठारह सौ सत्तावन को कहां पर? नसीराबाद के अंदर विद्रोह हो गया था। किसने किया था? तो 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री ने यह विद्रोह कर दिया था। फिर आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। बजरंग मीणा का कमेंट आ रहा है, सर आप मेरा नाम नहीं लेते हो। आपका नाम कैसे नहीं ले सकता बेटा, सीना चीर के देख बजरंग बली की तरह तेरी फोटो मिलेगी अंदर, है तू दिल में बसा हुआ है, ऐसे क्या कर रहा है बेटा, नाम से क्या हो जाता है। आकांक्षा मुझे पूछ रही है कि सर आप कैसे हो? बिल्कुल ठीक हो आकांक्षा, आप कैसी हो बेटा? जेके Khileri good evening, very good evening बेटा। जो भी विद्यार्थी बीएसटीसी की तैयारी कर रहे हो तो बेटा मात्र उनचालीस रुपए में, कितने रुपए में? उनचालीस रुपए में आपको पूरी की पूरी क्या मिल जाएगी, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी बीएसटीसी की। तो आप लोग ज्वाइन करना और Pratigya Classes का ऐप डाउनलोड करना।
और आपको ऐप पे फ्री नोट्स मिल जाएंगे। कैलाश चौधरी कमेंट कर रहा है कि खुल जाएंगे सभी रास्ते, तू रुकावटों से लड़ तो सही, सब होगा हासिल, तू अपनी जिद पे अड़ तो सही। बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। सुमन विश्नोई स्वागत है बेटा। सूरज जी बहुत बढ़िया, लाइक कर दो बेटा वीडियो को, जितने जुड़े हो उतने लाइक चाहिए मेरे को। बार बार यूं क्या तुम मेरे से बेगिंग करवाते हो लाइक के लिए। अठारह सौ सत्तावन में नसीराबाद में विद्रोह करने वाली बटालियन कौन सी थी? तो बेटा पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी, बॉम्बे लोसेंस वहीं पे थी, तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री भी वहीं से थी, मेरवाड़ा बटालियन ब्यावर थी। यह बटालियन विद्रोह करती है अट्ठाईस मई को। विद्रोह की क्या कर देती है बेटा? शुरुआत कर देती है। और तीस तारीख को तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री इनको ज्वाइन कर लेती है। तीस मई को ये लोग भी इनके साथ मिल जाते हैं, लेकिन बॉम्बे लॉसेंस पूरी तरीके से अंग्रेजों का साथ दे रही थी। दो ने विद्रोह किया था, लेकिन पहले पंद्रहवीं ने किया था, बाद में तीसवीं ने किया था। सपना मीणा कह रही है सर मैं सवाई माधोपुर से। बिल्कुल बेटा स्वागत है। फिल्मी बंदा, सर मैंने सुना है आपने तीन लाख का कॉन्ट्रैक्ट। नहीं बेटा, नहीं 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 नहीं, गलत सुना है आपने, जो भी सुना है आपने गलत सुना है, ऐसी कोई बात नहीं है। अफवाहें हैं मार्केट में उड़ती रहती है, ऐसी कोई बात नहीं है, होगा तो आपको पता चल जाएगा। आगे बढ़ो। नसीराबाद छावनी को लूटने वाला राजपूत सरदार। नसीराबाद छावनी किसने लूट ली थी? किशन सिंह, डूंगर सिंह, झुंझार सिंह या ओनाड सिंह? डूंगर सिंह बेटा, डूंग जी जमार जी। मैं इनको कहूं तो डूंग जी जमार जी। सीकर में एक जगह पड़ती है बाठोड़ पाटोदा, वहां के सामंत थे। सीकर के बाठोड़ पाटोदा के सामंत थे। कौन बेटा? तो डूंग जी जमार जी, ध्यान रख लेना। रामब्रोस बाम्बू कह रहा है sir good evening, very good evening Rambros ji. तीस को तीसवीं जुड़ जाती है, बिल्कुल ठीक कह रहा है उदेश। आशु सिंह स्वागत है बेटा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान के कोटा राज्य में अठारह सौ सत्तावन को महान विद्रोह प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? पंडित नैनूराम शर्मा और विजय सिंह पथिक, लाला हरदयाल और मेहराब खां, खुशाल सिंह और राम सिंह, लाला जयदयाल और मेहराब खां। जयदयाल और मेहराब खां। सुनना मेरी बात, कोटा के राजा थे राम सिंह सेकंड, राम सिंह सेकंड थे कोटा के राजा। कोटा में विद्रोही थे दो, पहले तो थे वकील जयदयाल, दूसरा था बेटा रिसालदार मेहराब खां।
वकील, राजा का वकील था, रिशालदार यानी सेना का अध्यक्ष था, प्रदीप गुजर, जयदयाल और मेरा का बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। फिर जो अंग्रेज अधिकारी था, जो कोटा का पॉलिटिकल एजेंट था, उसका नाम था बेटा बर्टन। क्या नाम था? बर्टन। तो आप कहीं का भी विद्रोह पढ़ो तो तीन चीजें आपको जरूर पढ़नी है, वहां का राजा कौन था, वहां के विद्रोही कौन थे और वहां का पॉलिटिकल एजेंट कौन था। नाइन्टी परसेंटेज आपके क्वेश्चन वहीं सही हो जाएंगे, ज्यादातर क्वेश्चन इन्हीं के पूछे जाते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह के समय कोटा में अंग्रेज पॉलिटिकल एजेंट कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अंग्रेजों का पॉलिटिकल एजेंट पूछा कोटा का, अभी बताया मैंने, मेजर बर्टन, मेजर बर्टन, जिसकी हत्या कर दी थी विद्रोहियों ने, विद्रोहियों ने हत्या की थी बेटा इनकी, बर्टन की क्या कर दी थी? हत्या कर दी थी विद्रोहियों ने। वकील जयदयाल और मेहराब खान ने इसको मार दिया था। फिर आगे बढ़ते हैं। जयदयाल का भाई हरदयाल बेटा बिल्कुल जिनको फांसी दे दी गई थी, जयदयाल को खुद को भी फांसी दे दी गई थी, इनके भाई को भी मार दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मेजर बर्टन वे उनके दो पुत्र कहां मारे गए थे? नसीराबाद नहीं, एरनपुरा। एरनपुरा में बेटा मैकमेशन मारा गया था। एरनपुरा सैनिक वालों ने मैकमेशन का सर काट के हुआ के किले पर टांग दिया था और गीत गाए थे कि ढोल बाजे चंग बाजे बेड़ो बाजे बांकियों मैकमेशन रो मातो बाढ़ न हुआ माते टांकियो। बिल्कुल बेटा मैकमेशन था वो। जोधपुर नहीं बेटा, ये जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट था मैकमेशन। कोटा, बिल्कुल बेटा कोटा में कुछ लोग मारे गए थे, जैसे मेजर बर्टन, मेजर बर्टन के दो बेटे फ्रैंक और ऑर्थर, दो डॉक्टर थे कोटा डिस्पेंसरी के, डॉक्टर सेल्डन और दूसरा डॉक्टर था डॉक्टर क्वांटम। डॉक्टर सेल्डन और डॉक्टर क्वांटम, इन सब की हत्या कहां हुई थी बेटा? कोटा के अंदर इनकी हत्या हो गई थी। उदेश कह रहा है ढोल बाजे थाली बाजे सागे बाजे बांकियों मैकमेशन ने मारने हुआ माथे टांगियो। बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। कपिल विश्नोई जय हिंद सर, बिल्कुल जय हिंद बेटा। वीडियो को लाइक कर दें सभी लोग और जुड़े रहें। निम्नलिखित में से किन अफसरों की हत्या 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को कोटा की राजकीय सेना ने की थी? मेजर मॉरिशन नहीं बेटा, मॉरिशन तो भरतपुर का था। डॉक्टर सेल्डर बिल्कुल सेल्टर है, सेडलर लिख दिया इसको, ठीक है। मेजर बटन बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर सोवर्स, कैप्टन सोवर्स नहीं बेटा, दो और तीन हो जाएगा इसके अंदर। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? बी। सोवर्स तो मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट था।
मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट था सी एल सोवर्स। मॉरिशन भरतपुर का था, भरतपुर का पॉलिटिकल एजेंट था जिनका नाम था सी एल सोवर्स। फिर आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन कोटा के अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता थे? कोटा के विद्रोह के नेता कौन थे? मोहम्मद अली बेग नहीं, नीमच में थे। कुशाल सिंह नहीं, एरिनपुरा में थे। जयदयाल हाँ सही है। हीरालाल नहीं नहीं नहीं, हीरा सिंह तो नीमच वाला विद्रोह करते हैं। सी हो जाएगा बेटा वकील जयदयाल कोटा के विद्रोह के क्या रहे थे? नेता रहे थे। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कंपनी अधिकारी जिसकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कोटा में हत्या की गई थी। बार बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। कर्नल एबोट नहीं बेटा, कर्नल एबोट नीमच छावनी में था। कैप्टन सोवर्स नहीं, मेवाड़ का था। मेजर बर्टन कोटा का था। कहाँ का था? कोटा का था। और कैप्टन मैकमेशन हाँ मारा तो गया था लेकिन एरिनपुरा में मारा गया था। यह आपको कोटा में हत्या पूछ रहा है, कोटा में हत्या पूछ रहा है, तो कोटा में हत्या किसकी हुई थी? मेजर बर्टन की हत्या हुई थी। फिर आगे बढ़ते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा का शासक था। कोटा का राजा कौन था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय? महाराव राम सिंह प्रथम, राम सिंह सेकंड, माधव सिंह प्रथम या उमेद सिंह प्रथम? राम सिंह सेकंड बेटा। कहाँ का राजा था? तो कोटा का राजा था। देखो आपको नॉर्मली पूछे लगा मेवाड़ का राजा तो स्वरूप सिंह, आपको पूछेगा कोटा का राजा राम सिंह सेकंड, जयपुर का राजा राम सिंह सेकंड, आपको पूछेगा भरतपुर का राजा जसवंत सिंह, आपको पूछेगा धौलपुर का राजा भगवंत सिंह, आपको पूछे बीकानेर का राजा तो आप कहना सरदार सिंह, आपको पूछे जोधपुर का राजा तो आप कहना तख्त सिंह। याद रखना थोड़े इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले राजा हैं, ध्यान रखना। तिलोक नवल कह रहा है गुरुजी आप कहावत बहुत अच्छा बोलते हो। बेटा बस बोल लेते हैं, थोड़ा सा तुम लोगों का मन लगवाना भी तो जरूरी होता है। कहावतों से थोड़ा तुम लोग ढंग से रिलेट कर लेते हो इन बातों को। अठारह सौ सत्तावन के समय स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराव की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी? कोटा वाले राजा की सहायता किसने की थी? बूंदी के राजा ने, करौली के राजा ने, झालावाड़ के राजा ने, जयपुर के राजा ने। जब कोटा के राजा राम सिंह सेकंड को नजरबंद कर दिया था तो करौली के राजा मदनपाल ने इनकी मदद की थी। करौली का राजा कौन था बेटा? मदनपाल था। मदनपाल ने इनकी क्या कर दी थी? मदद कर दी थी। फिर आगे बढ़ो, राजस्थान पुलिस के लिए सुभाष सर का एक वीडियो डल चुका है कि उसके अंदर क्या-क्या बदलाव हुए, अब आगे की वैकेंसी कैसे चलेगी। आप सभी को पता है कि सीईटी कंपलसरी कर दिया, गहलोत जी ने तो दिल तोड़ दिया भाई साहब, सीईटी कंपलसरी कर दिया कोई बात नहीं, लेकिन फिजिकल पहले कर दिया तो आप लोगों को बहुत दिक्कतें हो जाएगी। बिल्कुल फिल्मी बंदा राम सिंह टू और जयपुर और कोटा दोनों जगह कैसे हो गया, राज का डबल रोल कैसे कर दिया सर? करौली के मदनपाल ने, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। हाँ तो बेटा डबल रोल यूँ है कि जयपुर के राजा का भी नाम राम सिंह सेकंड था और कोटा के राजा का भी नाम राम सिंह सेकंड था, आदमी दोनों अलग अलग थे, नाम सेम था बस। सूरज में Sunil Meghwal good evening, very good evening बेटा।
बिल्कुल, सभी लोग लाइक कर देना बेटा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं हो तो। फिर आगे बढ़ो, नीमच के विद्रोह की तिथि क्या थी? नीमच के विद्रोह की तिथि क्या थी? दो जून, तीन जून, अट्ठाईस मई, इकतीस मई। तीन जून बेटा, कौन करता है विद्रोह? तो हीरा सिंह के नेतृत्व में क्रांति की गई। दो जून को तो कर्नल एबोट सबको सोगन खिलाता है और मोहम्मद अली बेग सोगन खाने से मना कर देता है। क्रांति तीन जून को हुई थी बेटा, कितनी तारीख को? तीन जून को। प्रदीप कह रहा है अंग्रेजों ने मदनपाल की तोपों की सलामी बढ़ाई थी, बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। निर्मा विष्णु कह रहे हैं Subhash sir is my favourite, मेरे भी फेवरेट है बेटा सुभाष जी सर तो। और कोटा के राजा राम सिंह सेकंड की तोपों की सलामी घटा दी थी बेटा, ये और ध्यान रख लेना। तीन जून को विद्रोह का दमन हुआ था। फिर आगे बढ़ो, विद्रोह की शुरुआत हुई थी। नीमच छावनी से विद्रोही सैनिक दिल्ली जाते समय किस छावनी में पहुंचे? निम्बाड़ा, कोटा, देवली या नसीराबाद? देवली। कहां पहुंचे थे बेटा? देवली में पहुंचे थे। देवली में उस समय एक सेना थी जिसका नाम था महिदपुर टुकड़ी। महिदपुर टुकड़ी विद्रोह में शामिल हो गई थी, नीमच वाले सैनिकों के साथ जुड़ गई थी। तो यहां पर जाजपुर के मीणाओं की नियुक्ति की गई, क्योंकि सेना छावनी तो खाली हो गई थी, तो जाजपुर के चार सौ मीणाओं को भर्ती किया गया। क्या किया गया बेटा? भर्ती किया गया। कमेश कह रहा है sir good evening, very good evening बेटा। महेंद्र मेरा देवली में बिल्कुल ठीक बेटा। सुमित्रा, सुमित्रा बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। आगे बढ़ो। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह ने किसके नेतृत्व में सेना भेजी? किसके नेतृत्व में सेना अजमेर भेजी? कुशलराज सिंह भी, अर्जुन सिंह, राव रामचंद्र, हीरालाल। कुशलराज सिंह भी। हुआ क्या था बेटा कि युद्ध हुआ था बिठोड़ा का युद्ध। अजमेर इसमें गलत लिखा है। युद्ध हुआ था बिठोड़ा का। कब? आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन। किस किस के बीच? तो जोधपुर की तरफ से एक व्यक्ति आया कुशलराज सिंह भी, अंग्रेजों की तरफ से एक व्यक्ति आया कैप्टन हिथकोट, और सामने लड़े थे कुशाल सिंह चांपावत। कौन जीता था? कुशाल सिंह जीत गए थे। इस हमले के दौरान जोधपुर का एक किलेदार था। सर मैं निम्बाहेड़ा का हूं, अभिषेक मीणा बहुत बढ़िया बेटा। नीमच छावनी के सैनिकों का निम्बाहेड़ा में जन स्वागत हुआ था, बिल्कुल आप निम्बाहेड़ा के हो। जीता था कुशाल सिंह। इसके अंदर जोधपुर का किलेदार ओनाड सिंह पंवार मारा गया था बेटा। कौन मारा गया था? ओनाड सिंह पंवार मारा गया था। शेयर कर दो रे, तो जब तक कहा नहीं जाता तब तक तुम लाइक नहीं करते वीडियो को और शेयर नहीं करते। वीडियो को लाइक करो और शेयर करो। आशु सिंह जी स्वागत है, बड़े लेट आए आप। सुरेंद्र ज्ञान मैं है, बहुत बढ़िया। सुरेंद्र ज्ञान कह रहे हैं hi sir, good morning sir, very good morning बेटा। वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करो आप लोग सभी लोग जल्दी जल्दी। दीपिका कह रही है सर चेलावास का युद्ध 18 सितंबर, बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। चेलावास वाले को काले गोरों का युद्ध भी कहते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? मान सिंह, जसवंत सिंह, गज सिंह या तख्त सिंह? तख्त सिंह थे बेटा। हालांकि कहते हैं मान सिंह जी के कोई बेटा था नहीं, तो मान सिंह जी ने इनको ईडर से गोद लिया था। तख्त सिंह थे बेटा। कौन थे? तख्त सिंह थे। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किसने किया था? तात्या टोपे, टोंक के नवाब वजीर खां, महाराजा राम सिंह, औवा के ठाकुर कुशाल सिंह। औवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने बेटा, किसने? औवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने किया था। नायक बोई, जय श्री लाडूनाथ जी महाराज की, बिल्कुल बेटा लाडूनाथ जी महाराज की जय हो। औवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने बेटा दो युद्धों में हराया था। एक युद्ध तो हुआ था बिठोड़ा का युद्ध, इसमें हराया था, और दूसरा युद्ध था चेलावास, इसमें भी हराया था, जिसको अपन काले गोरों का युद्ध कहते हैं, जिसको चेलावास का युद्ध कहते हैं, इसमें भी अंग्रेजों को हरा दिया था। किसने? तो ठाकुर कुशाल सिंह ने। फिर आगे बढ़ते हैं। औवा के युद्ध में किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या कर दी गई थी? औवा के विद्रोह के दौरान कौन सा ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट मारा गया था? Macmahon, Major Burton, Captain Sowers, Patrick Lawrence. Major Burton तो कोटा में मरा था, मैकमेशन मरा था बेटा औवा में। कौन से युद्ध में? तो चेलावास के युद्ध में मृत्यु हुई। चेलावास के युद्ध में क्या हुई थी इनकी? मृत्यु हुई थी। जोधपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे बेटा, जोधपुर के क्या थे? पॉलिटिकल एजेंट थे, या मैं कहूं जोधपुर के पीए थे, पॉलिटिकल एजेंट या पीए सेम ही बात होती। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अपना अगला क्वेश्चन, पिठोड़ा नामक स्थान किससे संबंधित है? मुगल राजपूत युद्धों से नहीं, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से, बिल्कुल पिठोड़ा का युद्ध हुआ था और पिठोड़ा के सामंत को लेकर मेन पंगा हुआ था। भित्ति चित्रों के लिए मैं कहूंगा नहीं, भित्ति चित्रों के लिए नहीं, जल विद्युत परियोजना नहीं बेटा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लिए, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के लिए प्रसिद्ध था।
कालो गोरों का युद्ध, बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा, क्योंकि एक तरफ से मैकमेशन और एक तरफ से जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस आया था, एक तरफ से अंग्रेज लड़ रहे थे, एक तरफ भारतीय लड़ रहे थे, तो इसको काले गोरों का युद्ध भी कहा जाता है। वीडियो को लाइक करो और जल्दी से चैनल को शेयर कर दो बेटा, वीडियो को शेयर करो। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय अउवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ पर शरण दी थी? कोठरिया, विंडर, बदनौर या आसिंद? कोठरिया। कोठरिया के सामंत थे बेटा जोध सिंह, इन्होंने इनको क्या दी थी? शरण दी थी। हालांकि एक जगह इनको शरण और मिली थी, सैलुम्बर, और सैलुम्बर के सामंत थे बेटा केसरी सिंह। कौन थे? केसरी सिंह थे, ध्यान रख लेना। नायक कह रहा है sorry sir I am very late, it's okay no problem. फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। स्थान जहां हुआ के ठाकुर कुशाल सिंह ने अपना अंतिम समय व्यतीत किया, वो जगह कौन सी थी? कोठरिया, अहुआ, उदयपुर या नीमच? उदयपुर। वहीं पर अठारह में इनकी मृत्यु हुई थी, वहीं रहते और अठारह में वहीं पर इनकी क्या हो गई थी बेटा? मृत्यु हो गई थी, ध्यान रख लेना। फिर आगे बढ़े, दिलीप सिंह सर धौलपुर में हवाई अड्डा है क्या? नहीं बेटा, धौलपुर में हवाई अड्डा नहीं है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के राजाओं में वे कौन सा शासक था जो अपनी सेना के साथ अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में सहायता हेतु राज्य से बाहर गया? बताइए बेटा, कौन था वो राजा? जयपुर का, जोधपुर का, उदयपुर का, बीकानेर का? बीकानेर का। बीकानेर का कौन सा? सरदार सिंह। यह हरियाणा के अंदर बाडलू नामक एक जगह पर विद्रोह का दमन करके आया था। कौन सी जगह? बाडलू। कहां पड़ता है बेटा? हरियाणा में पड़ता है। बेचारे के बिल्कुल बॉर्डर के पास ही था, चला गया था, लेकिन अपने आरपीएससी ने इस बात को उठा दिया। बीकानेर का राजा था सरदार सिंह। कौन? सरदार सिंह। कमला चौधरी गुड इवनिंग बेटा, वेरी गुड इवनिंग। क्लास को शेयर करें, वीडियो को लाइक करते रहें आप लोग। अगला क्वेश्चन आपका, जो भी बीएसटीसी की तैयारी करना चाहता है, अभी भी बेटा Pratigya Classes के अंदर आपके नए बैच चालू है, तो आप बैच ज्वाइन कर सकते हो। स्पेशली आप टेस्ट सीरीज और नोट्स आपको मिल जाएंगे Pratigya Classes की तरफ से। फिर आगे बढ़ते हैं, सरदार सिंह बाडलू हरियाणा गया, बिल्कुल ठीक कह रहे हो प्रदीप जी। कैलाश जी ने फिर एक शायरी लिखी है, लो पढ़ देता हूं बेटा। मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। बहुत बढ़िया बेटा। सर अभी नए जिले बने उनको भी याद करना है क्या? अभी वाले एग्जामों में तो नहीं याद करना, लेकिन अब जितने भी नए एग्जामों की घोषणा होगी उनमें स्वाभाविक तौर पर तुम्हें वो याद करने पड़ेंगे। आज सुबह हनुमान सर ने वीडियो डाला था नए जिलों का, तो तुम देखना बेटा चैनल पे ज्योग्राफी वाले सर का वीडियो मिल जाएगा आपको।
किस छावनी के सैनिक दस्तों ने 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को चलो दिल्ली मारो फिरंगी, मारो फिरंगी दिल्ली चलो का नारा दिया था? बताइए बेटा। तिलोक नवल कह रहा है कृपया भर्ती परीक्षार्थी ध्यान दे, Pratigya Classes की वंदे एक्सप्रेस सिलेक्शन की ओर चलने को तैयार हो गई है। बहुत जल्दी जल्दी अपनी उचित सामग्री लेकर Pratigya Classes Jodhpur में प्रस्थान करें। बहुत बहुत बढ़िया बेटा, बहुत शानदार। मारो फिरंगी दिल्ली चलो का नारा नसीराबाद ने, मेरठ ने, नीमच ने, एरिनपुरा, एरिनपुरा छावनी ने नारा दिया था कि मारो फिरंगी और किधर चलो, दिल्ली चलो। ध्यान रखना ये नारा किसका था, तो एरिनपुरा छावनी का ये नारा था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर का राजा कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर का राजा कौन था? राम सिंह, उदयभान सिंह, कीरत सिंह या भगवंत सिंह? भगवंत सिंह था बेटा। कौन? भगवंत सिंह। एकमात्र ऐसी रियासत थी जहां पर विद्रोही बाहर के थे, ग्वालियर और मंदसौर से विद्रोही आए थे, इंदौर से विद्रोही भी बाहर के थे और विद्रोह का दमन करने वाले भी बाहर से आए थे। पटियाला के राजा ने मदद की थी। पटियाला के राजा ने क्या कर दी थी? मदद कर दी थी। और विद्रोही थे जो बेसिकली तो देवा गुजर के नेतृत्व में पहले क्रांति हो गई थी, लेकिन जो विद्रोही थे वो इंदौर और ग्वालियर के थे। राव रामचंद्र था मुख्य विद्रोही। तो आपको ऐसे भी पूछ लेगा राजस्थान की एकमात्र रियासत जहां पर क्रांतिकारी भी बाहर के थे और विद्रोह के दमन करने वाले भी बाहर के थे, ध्यान रखना। सोनू वर्मा नमस्ते सर जी, बिल्कुल बेटा नमस्ते। आगे बढ़ो। आरएस के पद डबल से ज्यादा आएंगे, क्या कमेंट किया है सर? कॉन्ग्रेचुलेशंस, पता नहीं। तात्या टोपे ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान के किस नगर पर अधिकार करने में सफल हो गए थे? दौसा, जोधपुर, झालावाड़ या डूंगरपुर? झालावाड़ बेटा। झालावाड़ के राजा था पृथ्वी सिंह, उनको हराया था। झालावाड़ के राजा कौन थे? पृथ्वी सिंह को हराया था और क्या कर लिया था? कब्जा कर लिया था। ध्यान रखना बेटा, झालावाड़ के राजा पृथ्वी सिंह को हराया था। पलायता नामक स्थान पर युद्ध हुआ था बेटा। कहां पर? पलायता नाम, कोठारी नदी के किनारे। पृथ्वी सिंह यहां से एमपी की तरफ भाग गया था। फिर हैप्पी बर्थडे सर जी, बेटा बर्थडे तो कब का गया मेरा, बड़ा लेट विश कर रहे हो आप, महीना चेंज हो गया अब तो। आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान निम्नलिखित में से किस ठिकानेदार ने टाटिया टोपे की सहायता की थी? कहां के राजा ने तात्या टोपे की सहायता की थी? तो बेटा विद्रोहियों की सहायता करने वाले वो दो ही थे, सैलुम्बर के सामंत केसरी सिंह और कोठरिया के सामंत जोध सिंह। केसरी सिंह ने इनकी क्या की थी बेटा? सहायता की थी। फिल्मी बंदा कह रहा है।
मीन नए जिले बने तो एसडीएम के पद ज्यादा बढ़ सकते हैं, इसीलिए कॉन्ग्रेचुलेशन। अच्छा अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। लेकिन हमें लगता है हम तो इस बार बन जाएंगे, नई वाले जिलों की वैकेंसी बाद में आएगी। इतिहास में तात्या टोपे को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा और आने वाली पीढ़ी पूछेगी कि इस सजा के लिए किसने स्वीकृति दी थी। यह कथन किसने कहा था? तो मेवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट सीएल सोवर्स ने कहा था बेटा। किसने कहा था? सोवर्स ने कहा था। एजीजी लॉरेंस नहीं बेटा, जवाहरलाल नेहरू नहीं, मदन मोहन मालवीय नहीं, कैप्टन सोवर्स ने यह बात कही थी कि तात्या टोपे को फांसी देना ब्रिटिश सरकार की सबसे बड़ी गलती है और आने वाली पीढ़ियां पूछेगी कि उस आदमी को फांसी देने की स्वीकृति किसने दी थी। जल्दी से जल्दी बेटा वीडियो को शेयर करें, जुड़ जाएं। अनीता अडिंग जाट, सॉरी सर अब ऑफलाइन हो रहे हैं, ऑफलाइन हो रहे, तबीयत ठीक नहीं है, जय श्री कृष्णा गुरुजी। मतलब समझा नहीं बेटा अनीता, क्या कहना चाह रहे हो आप, समझा नहीं। अठारह से पूर्व अंग्रेजों के खिलाफ राजस्थान में बिगुल बचाने वाले क्रांति कौन थे? हाँ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले कौन कौन थे जिन्होंने राजस्थान के अंदर कहीं ना कहीं क्रांति को जन्म दिया था? डूंगजी जवाहर जी बिल्कुल बेटा, अंग्रेजों की क्रांति छावनियां वावनियां लूट रहे थे, डाकू थे, बाठोड़ पाटोदा सावंत थे, लोट जी जाट बिल्कुल इनके सहयोगी थे, करना जी मीणा बिल्कुल सही, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी हो जाएगा बेटा, इसके अंदर डी हो जाएगा। ये कौन हैप्पी बर्थडे लिख रहा है बेटा? सस्ता नशा करके आए हो क्या? नमस्ते, बिल्कुल नमस्ते, पर बेटा मेरा बर्थडे तो आज है ही नहीं। डूंग जी और जवाहर जी किस जिले के थे? मैंने अभी बताया था बेटा सीकर, सीकर में भी कहाँ के? तो बाठोड़ और पाटोदा नाम की दो जगह के सामंत थे, बाठोड़ पाटोदा के सामंत थे डूंगजी जवाहर जी। इन्होंने नसीराबाद और आगरा छावनी लूट ली थी, नसीराबाद छावनी लूटी थी, आगरा लूट लिया था इन्होंने, अंग्रेजों की छावनियां थी, आगरा की जेल लूटी थी। नाइक बॉय कह रहा सस्ता नशा, और क्या तो बेटा। Mohanlal Godara good evening, very good evening बेटा। शेयर कर दो, सत्तर तो पहुंचा दो, चार कम पड़ रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो सभी लोग जल्दी से। राजस्थान के द्वितीय भामाशाह जिन्होंने रानी लक्ष्मीबाई को धन देकर मदद की थी वो कौन थे? अमरचंद बांठिया, सरदार सिंह, कुशाल सिंह चांपा, तो इनमें से कोई नहीं। अमरचंद बांठिया बेटा कहाँ के थे? तो बीकानेर के थे। पेशवा नाना साहब और लक्ष्मीबाई की खूब मदद की गई थी, इनको फांसी दे दी गई थी। हम कहते हैं कि राजस्थान के प्रथम व्यक्ति थे जिनको फांसी दे गई थी, इनको राजस्थान का मंगल पांडे भी कहा जाता है, ध्यान रखना। कौन? अमरचंद बांठिया थे। कहाँ के थे बेटा? तो बीकानेर के थे, बाणिए थे, सेठ जी थे।
रामचंद्र बाम्बू, सर जी कला संस्कृति का पेपर कराओ बीएसटीसी वाले पिछले सालों के। पिछले सालों के तो मैंने करा दिए बेटा पहले ही सारे। और कला एवं संस्कृति की बात रही तो दो टॉपिक ये पूरे होने के बाद अपन कला एवं संस्कृति करेंगे। सर जोधपुर से हैं सर, नमस्कार, बिल्कुल नमस्कार बेटा। Technical Rahul good evening, very good evening बेटा। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दो बेटा, जो भी जुड़े हो वीडियो को क्या कर दो, लाइक कर दो। फिर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भरतपुर रियासत में ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट कौन था? भरतपुर में ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट कौन था? बर्टन, सोवर्स, मेसन या मॉरिशन? मॉरिशन था बेटा। आपको पूछेगा राजा कौन थे भरतपुर में, तो आप कहना जसवंत सिंह। हालाँकि जसवंत सिंह ने मॉरिशन को आगरा भेज दिया था। आपको पूछेगा कौन सा पॉलिटिकल एजेंट क्रांति के समय क्रांति छोड़कर आगरा चला गया था, तो मॉरिशन था। जसवंत सिंह ने कहा भाई साहब तू तो निकले यहाँ से, जो होगा सो देखा जाएगा। राजस्थान के प्रथम क्रांतिकारी जिनको फांसी दी गई बेटा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Mithalal Gujar good evening, very good evening बेटा। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दो एक बार, जो भी जुड़े हो जल्दी से बेटा वीडियो को क्या कर दो, लाइक कर दो। अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह दबाने में सफल रहे क्योंकि स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का सहयोग नहीं दिया। बिल्कुल सही कह रहे हो। शिक्षित मध्यम वर्ग क्रांति का समर्थन नहीं, नहीं गलत है। छावनियों के सैनिक राजपूताना से बाहर क्रांतिकारियों के नेतृत्व स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे, नहीं ऐसा कुछ नहीं था। समाचार पत्र क्रांतिकारियों के नहीं, एक हो जाएगा। स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का क्या नहीं दिया था, साथ नहीं दिया था, अंग्रेजों के साथ जुड़े हुए थे वो। डीडी पावर हाउस से पहले ही, बिल्कुल बेटा ठीक कह रहे हो। भरतपुर का किंग जसवंत सिंह नाइक बिल्कुल ठीक कह रहा है बेटा। आगे बढ़ो। जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहे हो बेटा, आपके सुबह सुबह साइंस की क्लास होती है आठ से नौ, टीचिंग एप्टीट्यूड की क्लास भी शुरू होने वाली है। मेरी क्लास आप जानते ही हो, हिंदी की क्लास रोज शाम को छह से सात, एग्रीकल्चर की क्लास हो रही है आपके, करंट अफेयर्स की क्लास रोज हनुमान सर आपके लिए ले रहे हैं, एग्रीकल्चर एग्रोनॉमी की क्लास है इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों सोनी जी सर ले रहे हैं, और रीजनिंग की क्लास आपको रोज रात को नौ से दस बजे होती है बेटा। आगे बढ़ो। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रति मेवाड़ महाराणा की क्या नीति थी? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के लिए मेवाड़ महाराणा की क्या सोच थी? विद्रोहियों का सहयोग दिया था क्या? नहीं। अंग्रेजों का सहयोग दिया था? हाँ। उदासीनता? नहीं। उपरोक्त में से नहीं। अंग्रेजों का सहयोग दिया था बेटा। नीमच छावनी के सैनिकों को उदयपुर के जगमंदिर के मेलों में शरण दी थी, इन्होंने सिक्के चलाए थे दोस्ती लंदन। अंग्रेजों का क्या किया था बेटा? सहयोग किया था। फिर आगे बढ़ते हैं। कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? जयपुर, एक तरफ पॉलिटिकल एजेंट दिए हुए है ना, जयपुर का ईडन बिल्कुल ठीक है, मेवाड़ का सोवर्स बिल्कुल ठीक है, कोटा मेजर बर्टन बिल्कुल ठीक है, जोधपुर जॉर्ज पैट्रिक नहीं नहीं, पैट्रिक लॉरेंस तो एजीजी था बेटा, क्या था? राजस्थान का एजीजी था। जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट था, उसका नाम था मैकमेशन, जिसकी हत्या हो गई थी बेटा मैकमेशन की। हालाँकि पैट्रिक लॉरेंस खुद पहले मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट था, लेकिन जोधपुर का तो बिल्कुल भी कोई लेना देना नहीं था इससे। फिर आगे बढ़ते हैं। कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? फिर क्वेश्चन आया, उदयपुर सीएल सोवर्स बिल्कुल ठीक, कोटा बर्टन ठीक, जयपुर मेजर लॉरेंस नहीं, जयपुर में ईडन था बेटा।
ईडन। भरतपुर में निक्सन, निक्सन नहीं बेटा, मॉरिसन था। कौन था? मॉरिसन था। तो सी भी सुमेलित नहीं है और डी भी सुमेलित नहीं है। इसके अंदर एक और दो, दो ही सुमेलित थे बेटा। बबलू राजस्थानी सर आपके मॉडल पेपर फर्जी निकले, क्यों बेटा, क्या हो गया, फर्जी क्यों निकल गए भाई? हाँ बुरू बोल बेटा, फर्जी क्यों निकल गए? सर थ्योरी क्लास भी लिया करो यूट्यूब पे, ले लेंगे बेटा, पुराने वीडियो भी पड़े हैं, देखना आप एक बार, वो भी थ्योरी के हैं। क्या हुआ बेटा बुरू, ऐसे ही यूं चिनगारी छोड़ नहीं आया था क्या? फर्जी कैसे निकले, कमेंट कर। अभी तो यहीं खड़ा हूं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत के समय उदयपुर के ब्रिटिश रेजिडेंट कौन था? मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? William Eden, Eden Jaipur. Sir John Lawrence, ये तो भारत का गवर्नर जनरल बना था, हेनरी लॉरेंस का भाई था, पैट्रिक लॉरेंस का भाई था। कैप्टन सोवर्स, बिल्कुल बेटा सीएल सोवर्स, बर्टन कोटा का, बर्टन कहाँ का था? कोटा का था, ध्यान रखना, सीएल सोवर्स हो जाएगा। पेंगुइन सर चक दे पट्टे मैं आ गया, बड़ा लेट आया बेटा। Jeetu good evening, very good evening. फिल्मी बंदा बहुत नाराज हो गया सर आपसे। बुरू नाराज हो गया, बुरू पता नहीं क्या हो गया, बुरू बोल नहीं रहा। उसमें देखो तो मैं क्या देखूं बेटा, तू बता क्या दिक्कत है, मैंने तो देखा है तभी तो बने हैं वो। जीतू गुड इवनिंग, उसी में देखो क्या देखूं तो उसमें ये तो बताओ मेरे को क्या दिक्कत हुई आपको। अठारह सौ सत्तावन के दौरान निम्नलिखित पुस्तक मांझा प्रवास के लेखक कौन थे? अठारह सौ सत्तावन के दौरान निम्नलिखित पुस्तक मांझा प्रवास, प्रवास के लेखक कौन थे? विष्णु भट्ट गोडसे नहीं, सीताराम पांडे नहीं बेटा, नारगेट नहीं, मंगल पांडे नहीं, सीताराम पांडे हो सकता है, बी हो रहा है, सीताराम पांडे हो जाएगा बेटा इसके अंदर। आगे बढ़ो अगले क्वेश्चन की तरफ। राजपूताना एजेंसी की स्थापना कब और कहां हुई? 1835 नागौर नहीं, 1832 जोधपुर नहीं, 1832 जयपुर नहीं, 1832 अजमेर। बिल्कुल ठीक बेटा, 1832 में कहां हुई? अजमेर में। कहां हुई बेटा? अजमेर में हुई थी, ध्यान रख लेना इस बात को, बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। कौन आया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक आया था। कौन आया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक आया था। श्री संतोषी स्वागत है बेटा। सुमन विष्णु बहुत बढ़िया, उदेश प्रेम पारिक बहुत बढ़िया, केश मल्होत्रा बीबोस सीडी बहुत बढ़िया बेटा, पीछे चल रहे हो आप। दुर्गा दयाल बहुत बढ़िया, दीपिका बहुत बढ़िया, नायक बॉय सर सच में बहुत अच्छा पढ़ाते हो, दिल से शुक्रिया बेटा, बिल्कुल आप लोगों का प्यार है ये तो। राजस्थान में कहां मेहराब खान ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया? मारवाड़, नसीराबाद, कोटा और टोंक। कोटा मेहराब खान कहां था? तो कोटा के अंदर रिसालदार था, कोटा का सेनापति था। फिर आगे अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराव की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी? बूंदी, करौली, झालावाड़, जयपुर। करौली, करौली का राजा कौन? तो बेटा मदन पाल।
कौन बेटा? तो मदन पाल करौली का क्या था? राजा था। गणपत राम कह रहा है विष्णु भट्ट, हो सकता है बेटा मैं भी विष्णु भट्ट हो, चेक करना आप एक बार भी, मैं भी चेक कर लूंगा। आगे बढ़ो। 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को किस स्थान पर अहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह की सेना ने जोधपुर की राजकीय सेना को पराजित किया था? आसोप, गुल्लर, बिठोड़ा, खेजड़ली। बिठोड़ा दो जगह बेटा, बिठोड़ा में भी और चेलावास में भी, दोनों ही जगह हार गए थे। 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को बिठोड़ा और 18 को चेलावास हो गया। बुरू कह रहा है सर 15 की जगह 11 मिले और इंग्लिश सब्जेक्ट है ही नहीं और जीके में आउट ऑफ टॉपिक क्वेश्चन है, ऐसा कैसे हो सकता है बेटा? जीके में क्या आउट ऑफ टॉपिक क्वेश्चन है? और रही बात इंग्लिश की, तो इंग्लिश डलवा देंगे और पेपर डल जाएंगे तुम्हारे। और रही बात 15 की, तो बेटा मॉडल पेपर तो 10 थे, फिर भी हमने 11 दिए, बाकी और भी डलवा देंगे तुम्हारे, कोई दिक्कत नहीं है। ढंग से चेक करना, अकॉर्डिंग टू मी उसमें 15 डले हुए हैं और इंग्लिश भी डल जाएगी तुम्हारी। और राजस्थान जीके के आउट ऑफ सिलेबस ऐसा हो ही नहीं सकता बेटा, rajasthan gk out of syllabus कैसे हो सकती है? अपने को नहीं आते इसका मतलब ये थोड़ी होता है कि सिलेबस में नहीं है। कई बार क्या होता है अपने को नहीं आते तो अपने को ऐसा लगता है ये सिलेबस से बाहर है, सिलेबस से बाहर नहीं होता बेटा। मुझे बताना क्वेश्चन कौन से, टेलीग्राम पे या मोबाइल पे मैसेज करना कोचिंग वाले पे, मैं बता दूंगा एक एक कौन से टॉपिकों में से है तुम्हारे क्वेश्चन, है ना। पेंगुइन कह रहा है सर चक चक दे पट्टे, बहुत बढ़िया बेटा। थर्ड में कुशाल सिंह भी हारा था, जोधपुर वाले बार बार आ रहा है। फिल्मी बंदा पता नहीं क्या लिख रहा है। मनीष यादव सर जी मेरे पास भी भेजना, बहुत बढ़िया बेटा, क्या भेजना तेरे पास? 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को किस अंग्रेज शासक ने अहुआ पर आक्रमण किया था? 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को किस अंग्रेज अधिकारी ने अहुआ पर आक्रमण किया था? बेटा बेसिकली ये युद्ध हुआ था अहुआ का युद्ध, जिसके अंदर अंग्रेजों का एक आदमी आया था कर्नल होम्स, साथ में जोधपुर की तरफ से एक व्यक्ति आया था हंसराज जोशी, और सामने कुशाल सिंह चांपावत तो युद्ध छोड़कर निकल गए थे, पृथ्वी सिंह लांबिया थे बेटा। कौन आया था? कर्नल होम्स आया था। ऑप्शन आपके क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। आज के अपने 50 कम क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, 45 में देखना बिल्कुल बेटा, वापस देख लेंगे अपन, मैं वापस वीडियो आपको कमेंट के अंदर छोड़ दूंगा 45 में क्या है गणपत जी। जिस जो भी जुड़े हो उन सभी का धन्यवाद बेटा। रोज जुड़ा करो क्लास के अंदर, बाकी की क्लासों में भी जुड़ा करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो, वीडियो को लाइक करना, क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करना कि आपको क्लास कैसी लगी। और कल तो अपने संडे ऑफ है, परसों अपन वापस मिलते हैं बेटा मंडे को।
नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब सभी को, गुड इवनिंग, राम राम बेटा, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग बढ़िया होंगे। अपन अपनी क्वेश्चन सीरीज को स्टार्ट करते हैं बेटा। सॉरी फॉर इंटरप्टिंग you कि 10-15 मिनट क्लास लेट हो गई थी, कोई टेक्निकल इश्यू हो गया था। बिल्कुल आप जुड़े रहिए। आज का अपना टॉपिक है राजस्थान का एकीकरण। क्या है बेटा राजस्थान का एकीकरण? एक बार जो भी जुड़े हो सभी को बेटा, Vivek Singh Yadav, cricket lover, learning with Ritambra, Bhavesh, Shravan, Ganpat, Sawai, Vishnu, Ganpatram, Phani, Vivek, Bhavesh, Ruparam, Kishan, Kishan, R K Jakhar. बिल्कुल बेटा, जिस किसी का भी नाम नहीं ले पाया हूं बुरा मत मानना, जितने नाम मेरे को ले पाया था एक बार में ले लिए थे। खूब सारे से आपके कमेंट शो कर रहे हैं। करणी सिंह जी स्वागत है, श्रवण चौधरी, सुरेश मंडा, सभी का स्वागत है बेटा। मीणा जी, आगे बढ़ते हैं। आज अपना अपना सबसे पहला क्वेश्चन अपन लेते हैं। जो भी विद्यार्थी Pratigya Classes के साथ डिजिटली रूप से जुड़ना चाहता है तो आपको स्क्रीन के ऊपर ऐप का लिंक, यूट्यूब का लिंक, इंस्टाग्राम का लिंक और टेलीग्राम का लिंक और व्हाट्सएप का लिंक मिल गया होगा। तो आप इन लिंक के थ्रू अपने सारे सोशल मीडिया जो भी प्लेटफॉर्म है तो उस पर आप Pratigya Classes से जुड़ सकते हो बेटा। फिर आगे बात करता हूं तो मैं कहता हूं राजस्थान के एकीकरण पूर्व राजस्थान में कितनी रियासतें और ठिकाने थे? एकीकरण से पहले राजस्थान में कितनी रियासतें और ठिकाने थे? 18 रियासतें 4 ठिकाने, 15 रियासतें 6 ठिकाने, 19 रियासतें 3 ठिकाने। 19 रियासतें और 3 ठिकाने थे बेटा। 3 ठिकानों की बात करूं तो नीमराना, लावा और कुशलगढ़, और एक केंद्र शासित प्रदेश था बेटा, एक चीफ कमिश्नरी थी अजमेर मेरवाड़ा, अजमेर मेरवाड़ा। आपको याद रखना है 19 प्लस 3 प्लस 1, 19 रियासतें, 3 ठिकाने और एक आपका केंद्र शासित प्रदेश या चीफ कमिश्नरी। ध्यान रहेगी बात। प्रदीप गुजर, लावा, नीमराना और कुशनगढ़, बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। Ramchandra Babu good evening, very good evening. Lucky Rajawat good evening, very good evening बेटा। सभी लोग वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए बेटा। फिर आगे बढ़ते हैं।
स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? स्वतंत्रता के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत मेवाड़, आमेर, मारवाड़ और टोंक। क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा है तो बेटा मारवाड़ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मारवाड़ हो जाएगा। आपको जनसंख्या की दृष्टि से पूछ ले तो आप बताना बेटा आमेर, या फिर आप जिसको क्या कहते हो जयपुर रियासत कहते हो, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत थी। कमला चौधरी बिल्कुल बेटा बढ़िया, दिव्या दमयंती चौधरी बहुत बढ़िया, Nirma good evening, very good evening, unique photography, Tarzan, Bishnoi Bishnoi, Girish Chawla, Shyam Sundar, बिल्कुल बेटा मैं आपके नाम नहीं पढ़ रहा हूं, थोड़ा कमेंट बॉक्स फास्ट चल रहा है तो बिल्कुल किसी का नाम नहीं पढ़ा हो तो बुरा मत मानना। रियासतों से संबंधित समस्याओं का समाधान का निवारण करने के लिए रियासती विभाग की स्थापना कब की गई? रियासती विभाग की स्थापना कब की गई? 4 जनवरी 1947, 10 अक्टूबर 1946, 5 जुलाई 1947, 31 मार्च 1948। तो बेटा 5 जुलाई 1947 को, जिसकी सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में, जिसके मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे और इनके सलाहकार वीपी मेनन थे। कौन थे बेटा? वीपी मेनन थे। ध्यान रख लेना, दोनों नाम ध्यान रखना। रियासती विभाग स्थापना की गई थी। फिर आगे बढ़ो, राजस्थान के रियासतों के एकीकरण का आरोही क्रम क्या है? राजस्थान के रियासतों का एकीकरण का आरोही क्रम क्या है? तो बेटा सबसे पहले टोंक, बिल्कुल ठीक है, फिर उदयपुर, बिल्कुल ठीक है, फिर जैसलमेर, ठीक है, फिर अजमेर, बिल्कुल ठीक है। तो 1 2 3 4, टोंक सेकंड फेज में, Udaipur third phase, Jaisalmer fourth phase और अजमेर सबसे अंतिम। याद रहेगी बात? तो क्या हो जाएगा बेटा? 1 2 3 और 4 हो जाएगा। अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल और सचिव वीपी मेनन, बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटा। साक्षी डियर कह रही है सर गंगानगर से प्रणाम, बिल्कुल बेटा प्रणाम। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अपना अगला क्वेश्चन, मत्स्य संघ का उद्घाटन कब हुआ? मत्स्य संघ का उद्घाटन कब हुआ? 12 अक्टूबर 1947, 14 दिसंबर 1947, 18 मार्च 1948 या बेटा 27 दिसंबर 1948। बिल्कुल आप साथ साथ में कमेंट कीजिए और अपने को आज 50 क्वेश्चन करने, टाइम भी अपने पास कम है तो अपन सारी चीजें साथ में करेंगे। 18 मार्च 1948 को उद्घाटन किसने किया था बेटा? तो उद्घाटन करने वाले का नाम था एनवी गाडगिल।
उद्घाटन किस स्थान पे हुआ था? तो अलवर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अपना अगला क्वेश्चन, राजस्थान निर्माण के प्रथम चरण में गठित मत्स्य संघ में सम्मिलित हुए। मत्स्य संघ में कौन कौन सम्मिलित हुआ था? अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। ऑप्शन बी हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, जिसके प्रधानमंत्री धौलपुर के उदयभान सिंह जी को बनाया गया था, सॉरी राज प्रमुख धौलपुर के उदयभान सिंह जी को बनाया गया था और उपराज प्रमुख करौली के राजा को बनाया गया था। ध्यान रख लेना, चार रियासतें अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। आगे बढ़ते हैं। सुरेश मीणा कह रहा है good evening, very good evening बेटा। राजस्थान का गठन सात चरणों में हुआ, जिसका प्रथम समूह 18 मार्च 1948 को बना था। कौन सा था प्रथम चरण? कौन सा था बेटा, ये पूछा आपको सीधा सीधा। तो प्रथम चरण बेटा मत्स्य संघ। कौन सा चरण? मत्स्य संघ आपका प्रथम चरण था। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, मत्स्य संघ में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं था? मत्स्य संघ में चार थे, अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। नहीं बेटा, झालावाड़ नहीं था। झालावाड़ तो द्वितीय चरण में आया था राजस्थान संघ में, द्वितीय चरण में कौन सा था? तो राजस्थान संघ, ध्यान रखना इस बात को। फिर आगे बढ़ते हैं, मत्स्य संघ की राजधानी अलवर, करौली, धौलपुर या भरतपुर? अलवर। मत्स्य संघ की राजधानी कहां थी? अलवर थी। और राजप्रमुख उदयभान सिंह धौलपुर के राजा थे। जल्दी से शेयर करते रहे। मत्स्य संघ का प्रथम राज प्रमुख किस रियासत का शासक बना? अभी मैंने बताया, मत्स्य संघ का प्रथम राज प्रमुख किस रियासत का? अलवर का, भरतपुर का, धौलपुर का या करौली का? धौलपुर के तो थे राज प्रमुख और करौली से थे उपराज प्रमुख। मत्स्य संघ का जो नाम था, जो नामकरण था मत्स्य संघ, वो के एम मुंशी ने रखा था बेटा। किसने? तो के एम मुंशी ने इनका नाम क्या रखा था? मत्स्य संघ रखा गया था। सर आपको आप में बीएसटीसी में टेस्ट में इंडिया की जीके नहीं दी हुई है। किसने कहा है कि तुम्हें बीएसटीसी में इंडिया की जीके आती है?
पहले सिलेबस तो देखो बेटा, बीएसटीसी में इंडिया की जीके आती नहीं है। टेस्ट सीरीज बेटा आपको उनचालीस रुपए में मिल रही है, जिसके अंदर इंग्लिश भी आपके अब अपलोड हो चुकी है। आप टेस्ट सीरीज ले सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। फिर आगे बढ़ते हैं, किसके प्रस्ताव पर मत्स्य संघ नाम रखा गया? अभी मैंने बताया था तुम्हें, किसके प्रस्ताव पर नाम मत्स्य संघ रखा गया था? शारदा पटेल नहीं, जमनालाल बजाज नहीं, के एम मुंशी। बिल्कुल सही बेटा, और हीरालाल शास्त्री। तो कौन हो जाएगा? के एम मुंशी हो जाएगा। अभी मैंने बताया था Kanhaiyalal Manikyalal Munshi. Madanlal Godara, good evening, very good evening बेटा। आगे बढ़ते हैं। आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है तो मैं तुम्हें लाइक करने का, शेयर करने का कुछ भी नहीं कहूंगा, तुम्हें आराम है, है ना, टेंशन नहीं लेनी है। 1948 में किसको मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया था? कुंवर मान सिंह, महाराजा विजेंद्र सिंह, महाराजा उदयभान सिंह और महाराजा भीम सिंह। बताइए बेटा किसको राज प्रमुख बनाया गया था? तो उदयभान सिंह को क्या बनाया गया था? राज प्रमुख बनाया गया था, ध्यान रखना। उपराज प्रमुख कोई आपको कह दे तो बेटा गणेश पाल, कहां के? तो करौली के। आपको प्रधानमंत्री पूछे, क्या पूछेंगे आपको? आपको प्रधानमंत्री पूछेंगे बेटा, तब आप नाम बताना शोभाराम कुमावत। कौन? तो शोभाराम कुमावत, ध्यान रखना। सर इंडिया जीके दी हुई है, बीएसटीसी में इंडिया जीके नहीं आती लकी, बीएसटीसी में इंडिया जीके नहीं आती बेटा। आप जहां कहीं से भी ये इंफॉर्मेशन उठा रहे हो गलत है। बीएसटीसी में इंडिया जीके आती नहीं है तो क्वेश्चन क्यों देंगे हम टेस्ट पेपर के अंदर? मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री कौन थे? अभी मैंने बताया था तुम्हें, बताइए बेटा, उदयभान सिंह, के एम मुंशी, मास्टर आदित्यंदर या शोभाराम कुमावत। बताइए बेटा प्रधानमंत्री कौन थे? तो शोभाराम कुमावत। आपको उप प्रधानमंत्री पूछ लेगा तब आप बताना बेटा जुगल किशोर चतुर्वेदी, जुगल किशोर चतुर्वेदी। ध्यान रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन, राजस्थान एकीकरण की प्रक्रिया के समय मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? दो करोड़ नब्बे लाख, तीन करोड़ चौबीस लाख, छब्बीस लाख या एक करोड़ चौरासी लाख रुपए। आपको पूछा है बेटा वार्षिक आय कितनी थी इसकी? मत्स्य संघ की।
एक करोड़ चौरासी लाख। कितनी बेटा? एक करोड़ चौरासी लाख। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। आपको अक्सर बेटा जनसंख्या पूछ लेता है कि जनसंख्या कितनी थी, तब आप कहना बेटा सर अट्ठारह लाख, लगभग अट्ठारह लाख सैंतीस हजार इनकी क्या थी? तो जनसंख्या थी, पॉपुलेशन थी। ध्यान रखना इस बात को, बिल्कुल ध्यान रख लेंगे सर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिल्कुल अगला क्वेश्चन अपना, राजस्थान संघ का निर्माण 25 मार्च 1948 को हुआ था, जिसमें राज प्रमुख किसे बनाया गया? राजस्थान संघ का निर्माण 25 अगस्त सॉरी 25 मार्च 1948 को हुआ था, जिसमें राज प्रमुख किसे बनाया गया था? महाराव कोटा। किसको? कोटा के महाराव कौन थे बेटा? भीम सिंह महाराव बनाया गया था। याद रहेगी बात। फिर उपराज प्रमुख, उसमें दो थे, वरिष्ठ उपराज प्रमुख और कनिष्ठ उपराज प्रमुख। कनिष्ठ तो थे लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर और वरिष्ठ थे बहादुर सिंह बूंदी, बहादुर सिंह बूंदी। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अपना अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के गठन के समय दूसरे चरण में संघ की राजधानी निम्न में से किसे रखी गई थी? दूसरे चरण में संघ की राजधानी निम्न में से किसे रखी गई थी? देखो बेटा, मैं बात करता हूं प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण। उसके बाद तो बदलेगी नहीं, वहीं रहने वाली है। प्रथम चरण में अलवर, द्वितीय चरण में कोटा, द्वितीय चरण में उदयपुर और चतुर्थ चरण में जयपुर। उसके बाद तो परमानेंट ही जयपुर ही रही थी बार बार। तो दूसरे चरण में बेटा कोटा कहां रही थी? तो कोटा रही थी। रीजनिंग की क्लास कितने बजे लगती है दमयंती? रात को नौ बजे बेटा रीजनिंग की, रात को नौ बजे रीजनिंग की। फिर आगे बढ़ते हैं, 25 मार्च 1948 को गठित राजस्थान संघ में निम्नलिखित देसी रियासतों में से कौन सा समूह नहीं था? राजस्थान संघ जो 25 मार्च को बना था उसमें कौन कौन सी रियासतें थी? तो मैं इधर लिखता हूं बेटा, कोटा, बूंदी, झालावाड़।
डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, टोंक, किशनगढ़, शाहपुरा और एक ठिकाना कुशलगढ़। नौ रियासतें और एक ठिकाना। कौन सा ऑप्शन मिल रहा है? कोटा था क्या? हाँ था। बूंदी था? हाँ था। झालावाड़ था? हाँ था। शाहपुरा था? हाँ ठीक है। डूंगरपुर था? हाँ था। बांसवाड़ा था? हाँ था। प्रतापगढ़ था? हाँ। टोंक था? हाँ ये भी है। उदयपुर नहीं था बेटा। कोटा, बूंदी, किशनगढ़, शाहपुरा हाँ था। आपको पूछा कौन सा नहीं था? तो उदयपुर नहीं था। सी नहीं होगा बेटा इसके अंदर, ध्यान रखना इस बात को, बिल्कुल ध्यान रख लेंगे सर। आगे बढ़ो। 25 मार्च 1948 को गठित संयुक्त राजस्थान का प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? गोकुल भाई भट्ट, हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास या गोकुललाल असावा? गोकुललाल असावा। गोकुललाल असावा वही है जो अपन शाहपुरा प्रजामंडल के टाइम में पढ़ते हैं कि शाहपुरा के राजा सुदर्शन देव जिनको अपना राजकाज सौंप देते हैं। गोकुललाल असावा कहाँ के थे बेटा? तो शाहपुरा के थे। ध्यान रख लेना इस बात को, बिल्कुल ध्यान रहेगा सर। प्रदीप गुजर, हाड़ौती, वागड़, टोंक, किशनगढ़, शाहपुरा और कुशलगढ़, बिल्कुल बेटा। फिर आगे बढ़ते हैं। विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय किसने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं? कोटा के महाराव भीम सिंह, बूंदी के महाराव बहादुर सिंह, अलवर के महाराजा तेज सिंह और बांसवाड़ा के महाराव चंद्रवीर सिंह। किसने कहा था बेटा कि अपने मैं डेथ वारंट पर साइन कर रहा हूं? तो बांसवाड़ा के महाराव चंद्रवीर सिंह ने कहा कि मैं अपने डेथ वारंट पे क्या कर रहा हूं, साइन कर रहा हूं। तो ये ध्यान रखना बेटा। फिर आगे बढ़ते हैं। राजस्थान निर्माण के तृतीय चरण में संयुक्त राजस्थान द्वितीय में राज्य की राजधानी बनाया गया था। तृतीय चरण में राजधानी कहां थी? वही वाली बात जो भी मैं बता रहा था। फर्स्ट में जे अलवर, सेकंड में कोटा, थर्ड में उदयपुर, चौथे में जयपुर। थर्ड में उदयपुर था बेटा। राज प्रमुख कौन थे? तो मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह। उद्घाटनकर्ता कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे बेटा, ध्यान रख लेना, बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
राजस्थान के एकीकरण के तीसरे चरण में संयुक्त राजस्थान के साथ किस राज्य को जोड़ा गया था? तीसरे चरण में संयुक्त राजस्थान के साथ किसको जोड़ा गया था? बताइए बेटा। मारवाड़, जैसलमेर, मेवाड़ या बीकानेर। तीसरे चरण में कौन शामिल हुआ? तो तीसरे चरण में मेवाड़ शामिल हुआ बेटा। कौन शामिल हुआ? मेवाड़ शामिल हुआ। मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह शामिल हो गए थे, तभी तो राजधानी उदयपुर बनाई गई थी, इन्हें राज प्रमुख बनाया गया था। आगे, संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन 18 अप्रैल 1948 को किसके द्वारा किया गया था? संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? माणिक्यलाल वर्मा, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी खुद आए थे क्या, या के एम मुंशी थे बेटा? बताइए आप, संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसने किया था बताइए? जवाहरलाल नेहरू। कब बेटा? तो 18 अप्रैल 1948। प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा रहे थे, ध्यान रख लेना आप। महारा सॉरी राज प्रमुख तो भूपाल सिंह। संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री, शोभाराम, माणिक्यलाल वर्मा या गोकुललाल असावा? बताइए बेटा, संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री तो माणिक्यलाल वर्मा मेवाड़ प्रजामंडल के बड़े नेता रहे और इस बार जब मेवाड़ का महत्वपूर्ण योगदान था तीसरे चरण में, तो बेटा प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? माणिक्यलाल वर्मा को। इससे पहले कौन था? तो गोकुललाल असावा थे। फिर आगे बढ़ते हैं, उदयपुर रियासत का राजस्थान संघ में विलय कब हुआ? उदयपुर रियासत का राजस्थान संघ में विलय कब हुआ? 18 मार्च 1948, 18 अप्रैल 1948, 30 मार्च 1948, 30 अप्रैल 1948। क्या होगा बेटा? 18 अप्रैल 1948 को। कब? 18 अप्रैल 1948 को। उदयपुर के हैं या मेवाड़ के हैं, बात एक ही है। संयुक्त राजस्थान जब बना था तब की बात आप कर रहे हैं। मैं आज का आज आपको ज्यादा शेयर करने का नहीं बोल रहा हूं क्योंकि मेरे तबीयत है नहीं ठीक, लाइक करने का भी नहीं बोल रहा हूं, तो आप भी पूरे डेटे हो रखे हो आज, कोई बात नहीं बेटा। वरद राजस्थान का उद्घाटन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा किया गया था? वरद राजस्थान का उद्घाटन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा? सरदार वल्लभ भाई पटेल, वीपी मेनन, जवाहरलाल नेहरू या एनवी गाडगिल? सरदार वल्लभ भाई पटेल। कहां पर? तो बेटा जयपुर में। कहां पर? तो जयपुर के अंदर इसका उद्घाटन किया गया था। कब? तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। आगे बढ़ो, उन्नीस सौ उनचास में बीकानेर, जयपुर, जैसलमेर और जोधपुर संयुक्त राजस्थान के साथ जुड़ गए और राज्यों में एक समूह का गठन किया गया जिसे क्या कहा जाता है? संयुक्त राजस्थान संघ के अंदर जयपुर, बीकानेर, जोधपुर और जैसलमेर जब मिल गए तो क्या कहलाया बेटा?
पुनः संगठित राजस्थान, ग्रेटर राजस्थान, संयुक्त राजस्थान या राजस्थान संघ? ग्रेटर राजस्थान, या फिर जिसको हिंदी में आप कहते हो वरत राजस्थान। क्या कहते हो बेटा? वरत। ध्यान रहेगी बात। क्या कहते हैं बेटा? तो इनको कहते हैं वरत राजस्थान, जिसके राज प्रमुख सवाई मानसिंह जी थे, आमेर वाले। इसमें एक पद और बनाया गया था इस टाइम, महाराज प्रमुख, मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह। याद रख लेना बात। महाराज प्रमुख का गठन कौन से चरण के अंदर किया गया था? तो ग्रेटर राजस्थान या वरत राजस्थान में किया गया था। फिर आगे बात करते हैं, राजस्थान के प्रथम महाराज प्रमुख कौन थे? राजस्थान के प्रथम महाराज प्रमुख कौन थे? महाराज प्रमुख पूछा है, प्रथम महाराज प्रमुख उदयपुर के महाराणा भूपाल सिंह, जयपुर के महाराणा सवाई सिंह, महाराजा सवाई सिंह, कोटा के महाराव भीम सिंह, झालावाड़ के राजा हरिश्चंद्र। उदयपुर के महाराव महाराणा भूपाल सिंह बेटा, कितना पृथ्वी प्रश्न मिला था इनको? तो 20 लाख पृथ्वी पर्स कितना दिया गया था इनको? तो 20 लाख बेटा, 20 लाख रुपए का इनको क्या दिया गया था? पृथ्वी पर्स दिया गया था। उन्नीस सौ उनचास में वरद राजस्थान का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? उन्नीस सौ उनचास में वरद राजस्थान का प्रधानमंत्री किसको बनाया गया था? गोकुल भाई भट्ट, हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास या माणिक्यलाल वर्मा? हीरालाल शास्त्री बेटा। कौन से? हीरालाल शास्त्री को क्या बनाया गया? प्रधानमंत्री। हालांकि माणिक्यलाल वर्मा और जयनारायण व्यास इस बात से बहुत नाराज हो गए थे, कहते हैं कि सभा छोड़कर चले गए थे, लेकिन बनाया किसको गया था? तो हीरालाल शास्त्री को बनाया गया था। फिर आगे बढ़ते हैं, मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह किस वर्ष, किस वर्ष में राजस्थान के महाराज प्रमुख बने? भूपाल सिंह किस वर्ष में राजस्थान के महाराज प्रमुख बने बेटा? बताइए, बताइए बेटा, बताइए किस वर्ष में महाराज प्रमुख बने? सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास और छप्पन। 1949 बेटा, जब क्या बना था? वरत राजस्थान बना था, वरत राजस्थान बना था, या फिर आप इस जिसको इंग्लिश के अंदर ग्रेटर राजस्थान कहते हो, तब तब राज प्रमुख कौन थे? तो सवाई जय सिंह, सॉरी सवाई मान सिंह क्या थे? राज प्रमुख थे। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। वरत राजस्थान राज्य की स्थापना के समय इनकी राजस्थान राजधानी कहां थी? वरत राजस्थान की राजधानी कहां थी? अजमेर, बीकानेर, जयपुर या डेगाना? वरत राजस्थान की राजधानी कहां थी बेटा बताइए?
बताइए बेटा, वरत राजस्थान की राजधानी कहां थी? कमेंट कीजिए। जयपुर। कहां बेटा? तो वरत राजस्थान की राजधानी थी जयपुर। सर वर्ष नहीं वर्ष करो, समझ में नहीं आया। आगे बढ़ो। बीएसटीसी की टेस्ट सीरीज बेटा मात्र उनचालीस रुपए में। जो कल परसों कमेंट कर रहे थे सर हिंदी नहीं मिली, इंग्लिश नहीं मिली, आज इंग्लिश मिल गई बेटा। आपने सोल्व की होगी और आपने ऐप के अंदर चेक किया होगा। समिति जिसने जयपुर को राजधानी बनाने की सिफारिश दी, कौन सी कमेटी थी जिसने जयपुर को राजधानी बनाने की सिफारिश की थी? क्योंकि जब वरत राजस्थान बना था तो जयपुर और जोधपुर के मध्य राजधानी को लेकर विवाद हो गया था। तो शंकर राव शंकर राव समिति, सत्यनारायण राव समिति, वीपी मेनन समिति या फिर के एम मुंशी समिति। बताइए बेटा, राजधानी की सिफारिशें किसने दी थी? जल्दी से बताइए बेटा, राजधानी की सिफारिशें किसने दी थी? जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया बेटा। चतुर्थ चरण के अंदर राजधानी की सिफारिशें किसने दी थी? जिसने जयपुर को राजधानी बनाने की क्या दी थी? सिफारिशें दी थी बेटा, बताइए जल्दी से कमेंट कीजिए। पी सत्यनारायण राव समिति, कौन सी? पी सत्यनारायण राव समिति। तीन सदस्य थे बेटा इसमें, कितने? तीन सदस्य थे पी सत्यनारायण राव समिति के अंदर, ध्यान रखना। पी सत्यनारायण राव समिति, बिल्कुल बेटा बिल्कुल, बी जिसने भी बी कहा है उन सभी के आंसर क्या हो रहे हैं? सही हो रहे हैं। कितने सदस्य थे बेटा? तीन सदस्य थे। कौन कौन थे? तो बी के गुआ और पी विश्वनाथ, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित शहरों को राजस्थान एकीकरण के समय स्थापित सरकारी कार्यालयों के हिसाब से सुमेलित कीजिए। भरतपुर में कृषि विभाग, ठीक है, जोधपुर में हाईकोर्ट, तो एक में चार और दो में एक मिला लो तो चार एक दो तीन। बीकानेर में शिक्षा और उदयपुर में क्या हो जाएगा? खनिज हो जाएगा। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? डी, चार एक दो तीन। भरतपुर को एग्रीकल्चर, जोधपुर को हाईकोर्ट, बीकानेर को शिक्षा और उदयपुर को खनिज। ध्यान रखना बेटा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब किया गया? मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब किया गया? 26 जनवरी 1950, 15 मई उन्नीस सौ उनचास, 25 मार्च 1948 या फिर 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास। बताइए बेटा कब किया गया?
पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास। क्या नाम रखा गया? तो संयुक्त वरत्तर राजस्थान, संयुक्त वरत्तर राजस्थान। ध्यान रहेगी बात बिल्कुल। सुनीता गोस्वामी कह रही है मैं आ जाऊं क्या गुरुजी? सुनील गोस्वामी कह रहे हैं कहां आना बेटा, कहां आना बेटा सुनील, कमेंट करो आपको कहां आना है। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। शंकर राव देव समिति का गठन धौलपुर व भरतपुर राज्य की जनता को इस बात के लिए जानने के लिए किया गया कि वे राजस्थान और उत्तर प्रदेश में से किससे मिलना चाहते हैं। शंकर राव देव समिति के अंदर कितने सदस्य थे बेटा? चार, तीन, दो और पांच। बताइए बेटा, बताइए बेटा। तीन थे बेटा। कौन कौन? तो प्रभुदयाल, शंकर राव देव और आर के सिधवा। नाम शंकर राव देव है तो एक ना आदमी तो यही रहेंगे, दूसरे थे प्रभुदयाल और तीसरे थे आर के सिधवा। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत बढ़िया बेटा, जवाब देते रहिए आप लोग। अगला, मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ विलीन, विलीन होने के लिए तैयार था? कौन सा स्टेट था जो उदयपुर में, सॉरी उत्तर प्रदेश में विलीन के लिए तैयार था? भरतपुर नहीं, करौली नहीं, धौलपुर। कौन सा बेटा? तो धौलपुर हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा इसके अंदर? सी हो जाएगा आपका। धौलपुर उदयपुर के साथ विलीन होने को तैयार था। लास्ट में संधि के अंदर ये कहा भी गया था कि भाई आप उदयपुर के साथ, सॉरी आपका जब आप चाहोगे तो उदय, उदय उत्तर प्रदेश के साथ क्या किया जाएगा, विलय किया जाएगा। राजस्थान में राज प्रमुख का पद कब समाप्त किया गया? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को या अठारह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को? बेटा राज प्रमुख का कब पद कब समाप्त किया गया? तो बेटा उन्नीस सौ छप्पन को। कब? तो सातवें संविधान संशोधन में, सातवें संविधान संशोधन में। आगे बढ़ते हैं। राज प्रमुख के पद को राज्यपाल नाम कब दिया गया? राज प्रमुख के पद को राज्यपाल नाम कब दिया गया? बताइए बेटा। राज प्रमुख के पद को राज्यपाल नाम कब दिया गया था? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ छप्पन? उन्नीस सौ छप्पन। बेसिकली हुआ क्या था बेटा, भारत के दो टुकड़े थे। एक तो था ब्रिटिश इंडिया जहां पर अंग्रेजों का राज था, और एक था रियासती भारत।
तो रियासती भारत में तो होता था राज प्रमुख और ब्रिटिश इंडिया के अंदर होता था राज्यपाल। बोला अब से राज प्रमुख नहीं होगा, अब से यहाँ भी क्या होगा? राज्यपाल। और राजस्थान के पहले राज्यपाल कौन बने? गुरुमुख निहाल सिंह, प्रथम राज्यपाल गुरुमुख निहाल सिंह। ध्यान रख लेना बेटा। बिल्कुल सुनील गोस्वामी आप सही लिख रहे हो बेटा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और सिरोही का राजस्थान में विलय कब हुआ? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास, 19 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 जनवरी 1950 या 1 नवंबर 1956। कब हुआ था बेटा? 1 नवंबर 1956। किसके कहने पर? तो एक डिपार्टमेंट था बेटा राज्य पुनर्गठन आयोग, उसकी सिफारिशों पर, राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। आगे बढ़े, आगे बढ़ो। राजस्थान के गठन के समय प्रथम चरण के दौरान गठित मत्स्य संघ में कितनी रियासतें थी बेटा? अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और एक ठिकाना था नीमराना। तो रियासतें पूछिए तो चार। कितनी बेटा? चार। कौन कौन सी? तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली बेटा, चार रियासतें थी, ध्यान रख लेना। फिर आगे बढ़ते हैं। मत्स्य संघ के प्रशासन को चलाने के लिए गठित मंत्रिमंडल में से कौन सा व्यक्ति शामिल नहीं था? बताइए बेटा। मास्टर भोलानाथ, चिरंजीलाल शर्मा, डॉक्टर मंगल सिंह या बेटा रमेश कुमार। बताइए बेटा कौन सा व्यक्ति मत्स्य संघ के जो मंत्रिमंडल था उसके अंदर शामिल नहीं थे? बताइए बेटा, बताइए बेटा, जल्दी बताइए, बताइए। मास्टर भोलानाथ बिल्कुल थे, मंगल सिंह थे, चिरंजीलाल मिश्र थे, गोपीलाल यादव थे, रमेश कुमार नहीं थे बेटा, डी नहीं थे रमेश कुमार। एक और व्यक्ति थे, याद रख लेना, गोपीलाल यादव, गोपीलाल यादव। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला व्यक्ति, मत्स्य संघ के प्रशासन को चलाने के लिए गठित मंत्रिमंडल में निम्न में से कौन सा शामिल नहीं था? क्वेश्चन सेम रिपीट हो गया बेटा, रमेश कुमार हो जाएगा इसके अंदर। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 14 फरवरी 1948 को भारत सरकार ने भरतपुर प्रशासन पर अधिकार करके भरतपुर राज्य का प्रशासक किसको नियुक्त किया था? वीपी मेनन, शोभाराम, उदयभान सिंह या S N Sapru. S N Sapru को बेटा यहाँ का क्या नियुक्त किया गया था? प्रशासक नियुक्त किया गया था, क्योंकि इनके राजा का नाम गांधी जी की हत्या में आ गया था। जुगराज नागर सर, आज आपका मन नहीं लग रहा है, आज तभी ठीक नहीं है मेरी। आगे बढ़ो, अगला क्वेश्चन। 25 मार्च 1948 को संयुक्त राजस्थान में जिस रियासत का विलय हुआ वह था। 25 मार्च 1948 को संयुक्त राजस्थान में जिस रियासत का विलय हुआ वह थी। क्वेश्चन कैसे पूछा है? 25 मार्च 1948 को संयुक्त राजस्थान में जिस रियासत का विलय हुआ वह थी सिरोही, भरतपुर, प्रतापगढ़ या अलवर। क्या पूछा बेटा? सिरोही, भरतपुर, प्रतापगढ़ या अलवर। संयुक्त राजस्थान के अंदर किसका विलय हुआ था, कब? तो 25 मार्च 1948 को। अलवर, भरतपुर, सिरोही तीनों ही नहीं था, वागड़ हुआ था। तो बेटा प्रतापगढ़, कौन सा? प्रतापगढ़। मैं आपको बता चुका था कोटा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और टोंक, शाहपुरा, किशनगढ़। तो क्या होगा बेटा? एक ही ऑप्शन दिया प्रतापगढ़, क्योंकि ये दोनों तो मत्स्य संघ में चली गई थी और सिरोही जो हमें थेट लास्ट में मिला था। तो आगे बढ़ते हैं अपन। पूर्व संयुक्त राजस्थान का निर्माण 25 मार्च 1948 को हुआ। इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? माणिक्यलाल वर्मा, एनवी गाडगिल, महात्मा गांधी या के एम मुंशी? बताइए बेटा, सेकंड जो फ़ेज़ थी उसका उद्घाटन किसने किया था? तो बेटा एनवी गाडगिल ने दो उद्घाटन किए थे, मत्स्य संघ का और राजस्थान संघ का। दोनों के उद्घाटन किसने किए थे? तो एनवी गाडगिल ने किए थे। फिर आगे, भरत राजस्थान के महाराज प्रमुख किसको नियुक्त किया गया था? भरत राजस्थान के महाराज प्रमुख किसको नियुक्त किया गया था? सवाई मानसिंह नहीं बेटा, राज प्रमुख थे। भोपाल सिंह महाराज प्रमुख, भीम सिंह कनिष्ठ उपराज प्रमुख, हनुमंत सिंह जोधपुर वरिष्ठ उपराज प्रमुख। निर्मा कह रही है विश करती हूँ भगवान जी आपकी जल्दी से भी ठीक करे। बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। राजस्थान एकीकरण में भरतपुर धौलपुर रियासतों पर जनता की राय जानने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया था। उस कमेटी में कौन सम्मिलित नहीं था? डॉक्टर शंकरराव देव, आर के सिधवा, प्रभुदयाल या एम एस जैन। अभी बताई थी मैंने बेटा, शंकरराव देव समिति कौन नहीं था उसमें? एम एस जैन नहीं था, तीनों सदस्य थे। एम एस जैन नहीं था उसके अंदर कोई भी। टार्जन लिख रहा है सर जी बुरा मत मानना, अड़तीस क्या लिख रखा है, क्या लिख रखा है, एक मिनट एक मिनट।
सर जी बुरा मत मानना, अड़तीस क्वेश्चन में सिरोही छठवें चरण में ही मिल गया था आबू देलवाड़ा को छोड़कर। सिरोही तो छठे में मिल गया था बेटा, लेकिन कंप्लीट सिरोही तो हमें सबसे लास्ट में मिला था ना। कंप्लीट सिरोही तो हमें सबसे लास्ट में मिला था ना राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिशों पर। हाँ, हालांकि सिरोही अपन कह सकते हैं हमें छठे चरण में मिल गया था, लेकिन बातें दोनों ही सही है बेटा, आप भी गलत नहीं कह रहे हो। मत्स्य संघ को व्रत राजस्थान का हिस्सा बनाने के लिए गठित की गई समिति कौन सी थी? मत्स्य संघ को व्रत राजस्थान में शामिल करने के लिए जो समिति बनाई गई थी वो कौन सी थी जिसने अपनी सिफारिश दी? मोहन सिंह मेहता समिति, हीरालाल शास्त्री समिति, पी सत्यनारायण राव समिति और डॉक्टर शंकर राव देव समिति। बताइए बेटा, मत्स्य संघ को राजस्थान का हिस्सा बनाने के लिए जो सिफारिशें देनी थी उसकी समिति कौन सी थी बेटा? शंकर राव देव समिति। अभी अपन ने पीछे पढ़ा था, आर के सिधवा जिसके मेंबर थे, प्रभुदयाल जिसके मेंबर थे। डी हो जाएगा बेटा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन अपना। आजादी के समय राजस्थान राज्य भारतीय संविधान के अनुसार किस श्रेणी का था? आजादी के समय राजस्थान राज्य भारतीय संविधान के अनुसार किस श्रेणी का था? प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी या प्रथम व तृतीय श्रेणी? बताइए बेटा, आजादी के समय राजस्थान राज्य भारतीय संविधान के अनुसार किस श्रेणी में था? बेटा इसमें बड़ा कंफ्यूजियस वाला पूछ लिया, रियासतों के हिसाब से पूछ रहा है तो हमारे यहाँ पे प्रथम, द्वितीय, तृतीय दोनों थी, और स्टेट के हिसाब से हम पूछ रहे हैं तो हम बेटा इसको प्रथम श्रेणी में मानेंगे। कौन सी श्रेणी में? प्रथम श्रेणी में मानेंगे। फिर आगे बढ़ते हैं, अपना आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान के पहले राज्य प्रमुख कौन बने थे? पहले राज्य के, राजस्थान राज्य के प्रमुख किस व्यक्ति को जाना जाता है? गवर्नर जनरल, राज्यपाल या राज प्रमुख या महाराजाधिराज? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से पहले, तो बेटा इससे पहले तो राज प्रमुख हुआ करता था। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के बाद क्या होने लग गया? राज्यपाल होने लग गया। तो अपने राज प्रमुख कौन थे? तो जयपुर के मान सिंह, सवाई मान सिंह, और राज्यपाल कौन थे? तो गुरमुख निहाल सिंह। एकमात्र ही थे, प्रथम और अंतिम दोनों के हैं, तो अपने को ध्यान रखना कौन बेटा? मान सिंह जी जयपुर वाले। फिर आगे बढ़ते हैं, राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र का राजस्थान नाम कब दिया गया? राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र का नाम राजस्थान कब दिया गया? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, पंद्रह पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को, इकतीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। इस जगह का नाम राजस्थान कब रखा गया बेटा? जल्दी से बताइए, इस जगह का नाम राजस्थान कब रखा गया? जल्दी से कमेंट कीजिए। आज का अपना सबसे लास्ट क्वेश्चन है। बिल्कुल बेटा जल्दी से बताइए।
एक नवंबर 1956 को इस जगह का नाम क्या रखा गया? राजस्थान रखा गया था। हालांकि इसको द्वितीय फेज के अंदर राजस्थान संघ कह दिया गया था, इससे पहले इनका नाम संयुक्त राजस्थान रखा गया था, लेकिन कंप्लीट राजस्थान कब कहा गया था? तो एक नवंबर 1956 को। थोड़ा सा ध्यान रखना, राजस्थान बन के कब तैयार हुआ था, तो थोड़ा सा ध्यान रख लेना, एक नवंबर 1956 को राजस्थान बन के क्या हो गया था बेटा? बिल्कुल तैयार हो गया था। लेकिन मैं कह रहा हूं क्वेश्चन को फिर घुमा के पूछ ले आपको कि राजस्थान नाम ही कब दिया गया था। ये अपने आप में अलग सा क्वेश्चन है कि राजस्थान नाम कब दिया गया था, तो इसके अंदर अपने को ऑप्शन ठीक से नहीं मिल रहे हैं। बाकी राजस्थान नाम दिया गया था बेटा 26 जनवरी 1950 को। राजस्थान नाम कब दिया गया था? 26 जनवरी 1950 को छठे चरण में। कौन से चरण में? छठे चरण में। ध्यान रख लेना बाकी सारी बातें। राजस्थान नाम का प्रयोग तो दूसरे चरण में, ये कह रहा है इस भूभाग का नाम राजस्थान कब रखा गया? दूसरे चरण में तो बेटा मत्स्य संघ बिल्कुल अलग पड़ा था ना, मत्स्य संघ तो बिल्कुल अलग था दूसरे चरण में। सर्जिकल का टॉपिक बता दो बेटा, कल्चर स्टार्ट करेंगे कल, मेले एवं त्योहार कल्चर स्टार्ट करेंगे कल, मेले एवं त्योहार रहेंगे अपने। आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज थोड़ी तबीयत ठीक नहीं तो क्लास ठीक नहीं हुई है, बाकी अपना रोज का रेगुलर वही रहेगा। क्या हाल है आप लोगों के, कैसे हो? जल्दी आ जाओ सब। और कैसे हो आप लोग? बढ़िया। यूं कमेंट वमेंट एक दो लिख दो, यूं बता दो कैसा लग रहा है, पढ़ाई वढ़ाई कैसी चल रही है तुम्हारी। तुम्हारी डोल वोल तो है नहीं पढ़ने के, पढ़ते तुम हो नहीं वैसे भी, है ना। रोज तुम्हें कहता हूं आ जाओ रे, पढ़ लो रे, ढंग से पढ़ लो रे। लाइव आते हैं दो, ढाई, साढ़े तीन, साढ़े चार, है। शेयर कर दो, जल्दी से जुड़ जाओ तुम लोग, कैसे हो, और जल्दी जुड़ जाओ बेटा। कल अपन ने जयपुर प्रजामंडल पढ़ा था, बूंदी पढ़ा दिया था, आज अपन मारवाड़ पढ़ेंगे बेटा। जल्दी जुड़ जाओ, जल्दी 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 शेयर करो, जल्दी जुड़ जाओ। अच्छा सोनी जी जय श्री चार बजे, जय श्री चार बजे के साथ जल्दी शेयर करो। हैं बिल्कुल बिल्कुल, आप जल्दी शेयर कर दो बेटा, जुड़ जाओ। और किसी के पास हनुमान सर के नंबर है तो उनको फोन करके बोल देना यहीं रुके, घर नहीं जाना है। जल्दी शेयर कर दो भाई क्लास को। आर के जाकर जय श्री राम, बिल्कुल जय Shri Ram. Kailash ji Chaudhary good evening sir, very good evening. सभी जुड़ जाओ बेटा। कल अपन ने जयपुर का प्रजामंडल पढ़ा था और कल अपन ने बूंदी प्रजामंडल पढ़ लिया था। आज अपन पढ़ेंगे मारवाड़ प्रजामंडल। क्या पढ़ेंगे बेटा? मारवाड़ प्रजामंडल। देखो बेटा, मारवाड़ प्रजामंडल को पढ़ाने से पहले दो बातें बताऊंगा। एक तो कि जब मारवाड़ प्रजामंडल में आंदोलन चले थे जोधपुर के अंदर, तो मारवाड़ का राजा कौन था?
तो मारवाड़ के राजा थे उम्मेद सिंह। कौन थे बेटा? उम्मेद सिंह। उम्मेद सिंह जी वही है जो राजस्थान में पहली एयर सर्विस, तुम्हारे हवाई जहाजों वाला सिस्टम चालू उन्होंने किया था। और उम्मेद सिंह जी वही है जिन्होंने जोधपुर के अंदर चित्र पैलेस बनाया था, जिसको अपन उम्मेद भवन पैलेस कहते हैं। राजस्थान का सबसे बड़ा आवासीय महल है, मैं आपको कई बार बताता हूं। फिर इनके जो प्रधानमंत्री थे उनका नाम था सुखदेव प्रसाद। इनके जो पीएम थे, इनके जो दीवान थे, उनका नाम था सुखदेव प्रसाद। कश्मीरी ब्राह्मण थे बेसिकली खुद। और इनकी गलत नीतियों के कारण क्या शुरू हो गया था बेटा? आंदोलन शुरू हुआ था। अपन पढ़ेंगे आंदोलन। अच्छा, किसने चलाया था? तो इस आंदोलन में बेटा जो प्रमुख नेता थे उनका नाम था जयनारायण व्यास। जो मुख्य नेता थे उनका नाम था जयनारायण व्यास। बेटा जो भी जुड़े हो साथ साथ में आपके स्क्रीनशॉट लेते जाना। मैं हर स्लाइड के बाद स्क्रीन को छोड़कर हट जाऊंगा, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। उसके बाद आपको जैसे ही टाइम मिले आप इसको नोट्स को नोट कर, करते रहना। मैं मारवाड़ प्रजामंडल की बात करूं तो मैं कहूं बेटा सबसे पहले एक संगठन बना था, उस संगठन का नाम था मारवाड़ सेवा संघ। क्या नाम था? मारवाड़ सेवा संघ। कब बना था बेटा? तो 1920 ईस्वी। कब? 1920 ईस्वी में। संस्थापक कौन थे इस संगठन को बनाने वाले? जयनारायण व्यास। कौन थे भाई? जयनारायण व्यास थे। अध्यक्ष कौन थे? तो दुर्गा शंकर जी। कौन थे बेटा? दुर्गा शंकर जी इसके क्या थे? अध्यक्ष थे। इनके मंत्री थे प्रयागराज भंडारी। मंत्री जी कौन थे? तो प्रयागराज भंडारी थे। इन्होंने एक आंदोलन चलाया था, तोल आंदोलन। कौन सा आंदोलन? तोल आंदोलन। कब बेटा? तो 1921 ईस्वी। कब? 1921 ईस्वी में। तोल आंदोलन क्या था बताते हैं बिल्कुल उसके बारे में। भागीरथ माइला, भागीरथ बहुत बढ़िया बेटा। राजेश राम राम, अनिल चौधरी राम राम, मनोज जी सर मैं फोन कर दूं हनुमान सर को, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और किशन प्रजापत 1920, हाँ मारवाड़ सेवा संघ 1920 में बना और तोल आंदोलन 1921 में शुरू हुआ। अब हुआ क्या, देखो तोल आंदोलन क्या होता है। बेसिकली तोल वजन है बेटा, आप भी कोई भी दुकान पे सामान लेने जाते हो तो तोल के लाते होंगे, उसके अंदर वजन होता होगा। तो होता क्या था कि अपने इधर एक शेर होता था। क्या होता था? एक शेर। शेर समझते हो? कभी घर पे कहते हैं पांच हेर को है और दस हेर को है। आज भी बूढ़े बडेरे एक किलो को एक शेर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक शेर बोलते हैं। आई बात समझ में? बिल्कुल आई सर। अब क्या होता था देखो, अपना जो मारवाड़ था।
यहां पर जो एक शेर था वो सौ तोले का होता था। कितने तोले का? सौ तोले का होता था। याद रहेगी बात? तोड़ा जानते हो आप, सोना चांदी अपन खरीदते हैं तोले में, तो एक तोले के अंदर कितने ग्राम होते हैं सोनी जी? दस ग्राम। एक तोले के अंदर कितने ग्राम होते हैं? दस ग्राम। नहीं होते बेटा, एक तोले के अंदर ग्राम होते हैं बारह। कितने ग्राम होते हैं? बारह ग्राम होते हैं एक तोले के अंदर। <clears throat> तो एक शेर यहां पर सौ तोले का होता था। और जो अंग्रेजों वाला भारत था, जो ब्रिटिश इंडिया था, वहां पर जो एक शेर होता था उसके अस्सी तोले। कितने तोले का बेटा? अस्सी तोले का। अच्छा, वजन कम में दिक्कत क्या होती थी? वजन कम में दो समस्याएं होती थी। कोई भी मारवाड़ का व्यक्ति अजमेर से कोई चीज खरीद के लाता, एक शेर लाता, यहां पे लाता तो वो कम हो जाती, क्योंकि अपने इधर तो शेर कितने ग्राम का होता? सौ तोले का। तो एक बिजनेस लॉस हो जाता बड़ा, क्योंकि वो वहां से तो अस्सी ग्राम खरीद के लाता एक शेर में, यहां बेचने में उसको सौ ग्राम देना पड़ता, सॉरी सौ तोले देना पड़ता, इससे दिक्कत होती। फिर इधर से लोग खरीद के ले जाते एक शेर के भाव में सौ तोले, और वहां ले जाके वो अस्सी तोले बेच देते, तो उनको कितने का, बीस का सीधा सीधा क्या हो जाता, लॉस हो जाता। एक तरीके से मैं तुम्हें एक ही बात बताऊं बेटा, आप सब लोग ग्रामीण फैमिली से हो, घर पे घर वाले दूध वूध का तो काम करते ही होंगे, तो अपने दूध वाला होता है वो बड़े मजे ले जाता है। दूध वाले को मम्मी तो देती है किलो के तोल से दूध, दूध वाला बेचता है उसको लीटर में। कई बार आजकल तो क्या दूध वाले भी नापने लगे, अपने घर वाले भी लीटर से नाप के डलवाते हैं। बाकी पहले तो मम्मी पांच किलो की चरी भर के जैसे ही दे देती दूध वाले को, तो वो यहां से अपने यहां से किलो के तोल पर एक हजार ग्राम ले जाता और वहां जाके लीटर में बेचता तो नौ सौ ग्राम ही देता वापस, है ना। सेम वही सिस्टम है यहां पर। ये शेर के वजन में फर्क था, क्योंकि मारवाड़ के अंदर शेर कितने तोले का, सौ तोले का, और अंग्रेजों वाले भारत के अंदर शेर कितने तोले का, तो अस्सी तोले का। याद रहेगी बात, बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। अच्छा, तो इनका एक अधिकारी था श्याम बिहारी, तो लोग तो यूं नारे लगाया करते थे, श्याम बिहारी कच्चा और हमारा तोल सच्चा, क्या हमारा जो तोल है वो क्या है, ठीक है, और ये तोल ही सब जगह क्या किया जाए, लागू किया जाए। तो ये क्या था बेटा, तोल आंदोलन था। फिर आगे बढ़े, फिर अगला एक संगठन आया बेटा, मारवाड़ हितकारिणी सभा। कौन सा संगठन? मारवाड़ हितकारिणी सभा। ढंग से पढ़ लेना, सारे संगठन इंपॉर्टेंट है, आपको कोई सा भी संगठन दे के उसका ईयर या उसके संस्थापक के बारे में पूछ सकता है। संगठन था मारवाड़ हितकारिणी सभा, कब बना? तो 1918 में बना। किसने बनाया? तो चांदमल सुराणा ने बनाया। एक व्यक्ति थे जिनका क्या नाम था? चांदमल सुराणा। अब इसका वापस पुनर्गठन किया जयनारायण व्यास ने। किसने किया? जयनारायण व्यास ने। इसका क्या किया? पुनर्गठन किया मारवाड़ हितकारिणी सभा का। और कब किया था पुनर्गठन? तो 1923 में। कब किया बेटा? 1923 में इन्होंने इसका पुनर्गठन किया। अब इन्होंने जब इसका पुनर्गठन किया नाम सेम ही है, मरुधर कहूं मारवाड़ कहूं एक ही बात। इसका पुनर्गठन किया और खूब तरीके के मांगे रखी, इसके तहत आंदोलन चलाने प्रारंभ किए। और क्या क्या मांगे रखी उसके बारे में बात करेंगे। पहले सबसे मिल लूं मैं, बादू जी, सर जी पाए लागू, मोज करो बेटा, रणजीत बमरिया, सलीम राठौड़, किशन, प्रदीप जी विश्नोई, रामपाल जी, पेंगुइन, नीट एस्पायरेंट, भागीरथ, बिल्कुल बेटा सभी का स्वागत है। जो भी जुड़े हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। क्या क्या मांगे रखी तो उन्होंने कहा साहब मादा पशुओं की निकासी के खिलाफ आंदोलन। सुनो मेरी बात, कोई भी साहूकार होता जो ब्याज पे पैसे देता, सोचो उसने किसान को पैसे दे रखे, किसान से वो पैसे मांगता है, किसान की हो गई फसल खराब, किसान उसको टाइम पे पैसे वापस नहीं दे पा रहा है, और वो क्या करता, यहां से उसके पशु उठा लेता। पशु कौन सा लेगा? तो वही लेगा जो ब्याना है। भाई भैंसी ले जाएगा, पाडा ले जाएगा तो क्या करेगा, या गाय ले जाएगा, बैल ले जाएगा तो क्या करेगा? तो मादा पशुओं को वो यहां से ले जाते। अच्छा, जो बणिए साहूकार होते वो पशु ले जाके क्या करेंगे, उनके कहां काम आएंगे पशु, तो वो ले जाके बेटा बेच देते। तो इन्होंने कहा साहब ये मादा पशुओं की निकासी पर रोक लगाओ, तुम मादा पशुओं की निकासी पर रोक लगा दोगे तो हमारे किसानों का शोषण क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। आई बात समझ में? बीस जुड़ो बेटा, बीस लाइक कर दो जल्दी से। फिर मैं बात करता हूं तो नौकरियों का मारवाड़ीकरण की मांग। नौकरियों का मारवाड़ीकरण कैसे किया जाए? तो बोला साहब हम जो यहां के लोग हैं हमें यहीं पे नौकरियां दी जाए। यार हम यहां तो बैठे हैं, हमें तो नौकरियां तुम दे नहीं रहे हो, बाहर से बिहार बंगाल कश्मीर के लोग आ रहे हैं, उनको आप नौकरियां दे रहे हो, हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? आप सब हम यहां के लोग हैं, हमें प्रायोरिटी देनी चाहिए ना। घर का पूत कमरा डोले, यजमाना का फेरा करावे। यार हम तो सारे भूखे मर रहे हैं, आप लोगों को नौकरियां दे रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। मारवाड़ के अंदर मारवाड़ के लोगों को क्या मिलनी चाहिए, नौकरियां मिलनी चाहिए। तो नौकरियों में क्या करना चाहिए, मारवाड़ीकरण होना चाहिए। क्या होना चाहिए नौकरियों का? मारवाड़ीकरण। मारवाड़ीकरण का मतलब तुम्हें समझ में आ गया ना? मारवाड़ीकरण का यह मतलब है कि नौकरियों के अंदर सिर्फ मारवाड़ी लोगों को लिया जाए। बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह ने इस मामले को खूब ही बढ़ावा दिया था यहाँ के लोकल लोगों को लेने के लिए। फिर कहा खाद्यान्न निर्यात के खिलाफ आंदोलन। अच्छा, जो गेहूं बाजरी हम बेचते हैं उसको भी निर्यात नहीं कर सकते आप। बोले क्यों नहीं कर सकते? बोला मारवाड़ में बेटा कहा जाता है कि अकाल सबसे ज्यादा पड़ता है। राजस्थानी में बहुत सुंदर दोहा है कि पग पुगड़ दड़ कोटड़ो न उदरज बीकानेर, भूलो चूको जोधपुर न ठावो जैसलमेर। कि अकाल नाम का जो मनुष्य है उसके पग पुगड़ में रहते हैं, उसका धड़ कोटड़े में रहता है, उसका उदर, उदर यानी पेट, उदरज बीकानेर, उधर कहां रहता है? बीकानेर में। भूलो चूको जोधपुर, कभी कभी अकाल जोधपुर में भी पड़ता है, ठावो जैसलमेर, जैसलमेर में तो हमेशा ही पड़ता था।
तो साहब हमारे यहाँ तो बेता चलता ही एक दो साल बाद अकाल पड़ जाता है और अनाज आप बाहर भेज दे तो जनता भूखी मरती है। जनता को पैसों के बदले भी अनाज मिलना पॉसिबल नहीं होता। तो खाद्यान्नों के निर्यात पे क्या लगाई जाए? रोक लगाई जाए। सर जी चांदी के गोले कहां चलाए गए बेटा? चूरू, चूरू में चलाए गए थे चांदी के गोले। याद रहेगी तीनों मांगे। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर एक संगठन आया बेटा, मारवाड़ देसी राज्य लोक परिषद। कल भी मैं बता रहा था कि एक संगठन बना अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, फिर एक संगठन बना अखिल राजस्थान देसी राज्य लोक परिषद, फिर एक संगठन बना जिसका नाम था मारवाड़ देसी राज्य लोक परिषद। ध्यान रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। अब सुनो मेरी बात। अब एक संगठन बना मारवाड़ देसी राज्य, अच्छा हिल गया। एक संगठन बना मारवाड़ देसी राज्य लोक परिषद। कब बना बेटा? तो उन्नीस सौ उनतीस में। किसने बनाया? तो जयनारायण व्यास। किसने बनाया? जयनारायण व्यास ने। बोला ठीक है साहब, इसकी मीटिंग कब रखेंगे? तो बोला साहब ग्यारह बारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस, ग्यारह बारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस कहां पर? तो जोधपुर के अंदर। कहां पर रखेंगे? जोधपुर में रखेंगे। और जोधपुर के राजा ने इस पर क्या लगा दी बेटा? रोक लगा दी। क्या लगा दी? रोक, कि तुम ये मीटिंग अब बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अब जब रोक लग गई तो जयनारायण व्यास को गिरफ्तार कर लिया गया बेटा। क्या कर लिया गया? जयनारायण व्यास को गिरफ्तार कर लिया गया। आनंदराज सुराणा को गिरफ्तार कर लिया गया। भंवरलाल सराफ को क्या कर लिया गया? गिरफ्तार कर लिया गया। और इन सबको गिरफ्तार करके नागौर ले गए और नागौर की विशेष अदालत में इन पर क्या चलाया गया? मुकदमा चला गया। रणजीत भंवरिया, अरे अनिल भाई कई दिनों लाइव आयो, अच्छा आपस में ही बात कर रहे हैं। तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया, किसको? जयनारायण व्यास, आनंदराज सुराणा, भंवरलाल सराफ को। और नागौर में एक स्पेशल कोर्ट के अंदर इनका क्या चलाया गया बेटा? मुकदमा चलाया गया। याद रहेगी बात। अब क्या हुआ? तो जब इन पे बैन लगा दिया गया, इन पे बैन लगा दिया गया, देसी राज्य लोक परिषद वाले संगठन को प्रतिबंधित कर दिया गया कि भाई आप जोधपुर में काम नहीं कर सकते, इन सबको गिरफ्तार कर लिया गया। तो वो जो संगठन था ना मारवाड़ हितकारिणी सभा, उसको वापस चर्चाओं में लाए। मारवाड़ हितकारिणी सभा वापस चर्चाओं में आया और इन्होंने पर्चे बांटे भाई साहब। उन पर्चों पे लिखाया मारवाड़ के सपूतों का बलिदान, नागौर मुकदमे का फैसला। क्या किया बेटा? पर्चे बांटे इन्होंने। याद रहेगी बात। और इस बार मारवाड़ हितकारिणी सभा बनाई गई। क्या बनाई गई? मारवाड़ हितकारिणी सभा। अब सुनना मेरी बात बेटा, हुआ क्या था? इसी बीच उन्नीस सौ तीस में सवज्ञा अवज्ञा आंदोलन चल रहा था।
सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है बेटा, बिल्कुल भाई, घोषणा हो गई, आंदोलन चला और गांधी और इरविन के मध्य एक समझौता हुआ जिसको अपन कहते हैं गांधी इरविन पैक्ट, या इसको हम गांधी इरविन समझौता कहते हैं। इरविन भारत का गवर्नर जनरल था और महात्मा गांधी तो खुद ही थे, तो इसको अपन गांधी इरविन समझौता कहते हैं। आर के सर जी स्क्रीनशॉट लेने दो। बिल्कुल सर जी, चंद्रयान थ्री में कौन सा रॉकेट इस्तेमाल, राम जाने भाई साहब, मैंने तो चंद्रयान थ्री देखा ही नहीं, अल्लाह जाने, मेरे को तो नहीं पता चंद्रयान थ्री का। अपने हनुमान सर लाइव आएंगे तब पूछना उनको। Shravan Kumar Manda good evening, very good evening बेटा। गांधी इरविन समझौता हुआ, इसके तहत गांधी जी और इरविन के बीच में एक शर्त रखी गई कि भाई साहब हमारे जितने भी राजनीतिक कैदियों को तुमने गिरफ्तार किया उनको छोड़ो। तो ये नागौर मुकदमे वाले जो भी कैदी, कैदी थे, सराफ साहब थे, अपने जयनारायण व्यास थे, इन सबको क्या कर दिया बेटा, छोड़ दिया। याद रहेगी, इन्होंने छोड़ दिया तो इन्होंने वापस इस संगठन को चालू कर दिया, मारवाड़ हितकारिणी सभा। और इसका पहला अधिवेशन बुलाया गया, कौन सा? प्रथम अधिवेशन कहां पर बेटा? पुष्कर में। कितनी तारीख को? चौबीस पच्चीस नवंबर उन्नीस सौ इकतीस। बोला हमारी पहली मीटिंग कहां होगी? बोला पुष्कर में। बोला कितनी तारीख को? बोला चौबीस पच्चीस नवंबर को उन्नीस सौ इकतीस को हम क्या करेंगे, मीटिंग करेंगे। बोल ठीक है साहब, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा पुष्कर ही क्यों? तो बेटा जोधपुर में तो वैसे भी संगठन बैन था। तो नॉर्मली टीचर की लाइफ के हीरो होते हैं, भरत सर तो गुंडे हैं। हाँ, बड़ा लेट पता, मैं गुंडा ही हूं बेटा, बिल्कुल गुंडा हूं। नीट एस्पायरेंट गांधी, गांधी इरविन समझौता, बिल्कुल बेटा। Jitendra Pawar hello sir ji, good evening, very good evening बेटा। पेंगुइन ने ये बात सही की, नॉर्मली टीचर हीरो होते हैं, भरत सर गुंडे, गुंडा ही हूं बेटा, ऊपर वाला बटन खुला, बाएं चढ़ी हुई, ऐसा मास्टर देखा कभी, गुंडा ही हूं मैं। प्रथम अधिवेशन पुष्कर बुलाया गया, उसका कारण है बेटा कि जोधपुर के अंदर संगठन प्रतिबंधित है और कोई ऐसी जगह मीटिंग रखें जहां पे राजा को शक नहीं हो। अब पुष्कर मीटिंग रखी तो, तो लोग कहते साहब ग्यारह सेन पुष्कर नान जावा, और एक धार्मिक जगह पे अधिवेशन रखने से जनता ज्यादा बेड़ी हो जाती है। इस बहाने से जोधपुर में बस के बैठ के चल लिए गई बाणो पुष्कर ही नानी करिए हमारे, चलो वहां पे क्या रखा गया, संगठन। अब अजमेर से एक व्यक्ति को बुलाया गया, चांदकरण शारदा। किसको बुलाया गया बेटा? चांदकरण शारदा। आपको याद आना चाहिए, आपको सर ने पढ़ाया हो, आपने कभी जीके के अंदर एक व्यक्ति पढ़ा होगा, हरविलास शारदा, जिनके कारण शारदा एक्ट पारित हुआ था, बाल विवाह अधिनियम, उनके भाई थे चांदकरण शारदा। इनको क्या बनाया गया, अध्यक्ष बनाया गया पुष्कर वाले अधिवेशन का। जितेंद्र पवार सर जी रिंगी, रिंगिंग के नोट्स चाहिए, रिंगी, रिंगिंग कौन सा सब्जेक्ट होता है? अच्छा रीजनिंग कह रहा है क्या? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। बहादुर साहब कह रहे हैं सर जी कृपया करके एक कहानी सुनाओ। अभी सुनाऊंगा ना, जुड़े रहो तुम, शेयर कर दो। तीस पहुंचते ही एक कहानी, तीस पहुंचते ही एक कहानी सुना दूंगा। तो अध्यक्ष किसको बनाया गया? चांदकरण शारदा को बुलाया गया। जवाहरलाल सॉरी जयनारायण व्यास ने गांधी जी का कि बापू पुष्कर तो आना पड़ेगा, बड़ी मीटिंग रखी है।
बापू ने कहा यार अब मैं क्या पुष्कर जैसी छोटी छोटी जगहों पे घूमता फिरूंगा क्या यार, मेरे से तो ऐसे अधिवेशनों में नहीं आया जाता। और बापू ने खुद तो नहीं आए पर मम्मी को भेज दिया, कस्तूरबा गांधी आए। कौन आए भाई? कस्तूरबा गांधी। काका कालेकर आए। कौन आए? काका कालेकर। उस समय के अपने बड़े नेता थे काका कालेकर। आपको याद आना चाहिए जब देश आजाद हुआ था तो पहला ओबीसी आयोग के अध्यक्ष कौन थे? काका कालेकर थे। पहले ओबीसी आयोग के, तुम सब फॉर्म भरने में तो ओबीसी सेलेक्ट कराए आते हो, तुम्हें पता है पहले ओबीसी आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो काका कालेकर पहले ओबीसी आयोग के क्या थे? अध्यक्ष थे। सर जी रीजनिंग के नोट्स चाहिए, टाइपिंग वाली मिल जाएगी बेटा, मैं बोलूंगा संजय सर को दे देंगे तुम्हें। पहले ओबीसी के अध्यक्ष थे और गांधी जी के खुद के पीए थे मणिलाल कोठारी। कौन बेटा? मणिलाल कोठारी। ये सब लोग आए, इन्होंने यहां पर 22 प्रस्ताव पास किए। ये इंपॉर्टेंट है, कितने प्रस्ताव पास किए? तो 22 प्रस्ताव क्या कर दिए? पास कर दिए। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। अब मारवाड़ में इसको भी बैन कर दिया, इसको भी प्रतिबंधित कर दिया। इस बार जयनारायण व्यास ने और एक नया संगठन बनाया, मारवाड़ यूथ लीग। कौन सा संगठन बनाया बेटा? मारवाड़ यूथ लीग। कब? तो 10 मई 1931। कब बेटा? तो 10 मई 1931 को। कौन बना रहा है यह संगठन? जयनारायण व्यास बना रहे हैं। ठीक है सर। अध्यक्ष किसको? तो भीमराज पुरोहित को इसका क्या रखा गया? अध्यक्ष। मंत्री किसको बनाया गया? तो मानमल जैन को बनाया गया। किसको बनाया गया? मानमल जैन को। मारवाड़ यूथ लीग नामक एक संगठन बनाया गया 10 मई 1931 को। थोड़ा वो टेक्निकल इश्यू हो गया था बेटा, आवाज नहीं आ रही थी, अब आपको आवाज आ रही होगी। संस्थापक कौन? तो जयनारायण व्यास। अध्यक्ष कौन? भीमराज पुरोहित। मंत्री कौन? मानमल जैन। अब भाई साहब जोधपुर राजघराने ने, जोधपुर रियासत ने फिर इसी संगठन को बैन कर दिया। इस बार जयनारायण व्यास ने कहा यार मरवा दिया, तो इन्होंने एक संगठन बनाया बाल भारत सभा। बोलो साहब ये तो टाबरों का है हमारा संगठन बनाया 1931 में। क्या नाम रखा गया इसका? बाल भारत सभा। इसके मंत्री बनाए गए छगन राज चौपासनी वाला को। किसको मंत्री बनाया गया बेटा? छगन राज चौपासनी वाले को। देखो बेटा, कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन हुआ रावी नदी के तट पर जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में, और जवाहरलाल नेहरू ने घोषणा की कि आज से हम भारत का आजादी का दिवस 26 जनवरी मनाएंगे। कौन सा? 26 जनवरी मनाएंगे। तो बेटा, और पूर्ण स्वराज की भी मांग की गई थी। तो 26 जनवरी ये लिखा हुआ मैंने यहां पे मेंशन भी कर दिया, 26 जनवरी 1930 होगा, 32 नहीं, 26 जनवरी 1930 को जोधपुर में भारत का झंडा सबसे पहले किसी ने फहराया था तो छगनराज चौपासनी वाला था। यह बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। तुम्हें लगेगा सर भारत का झंडा फहराना क्या बड़ी इंपॉर्टेंट बात है? इंपॉर्टेंट बात इसलिए है बेटा कि जोधपुर जैसे एक देश के अंदर भारत जैसे एक देश का झंडा फहराया गया। उस समय जोधपुर खुद अपने आप में स्वतंत्र था। राजस्थान के कुल कितने साके हुए बेटा? राजस्थान में तो खूब ही साके हुए, तीन चित्तौड़ में, ढाई जैसलमेर में, दो सिवाना, एक जालोर, एक रणथंबोर, है ना, खूब साके हुए ऐसे। तो अपने याद रखना बेटा, 26 जनवरी 1903 को जोधपुर में भारतीय झंडा फहराया गया था। किसने फहराया गया था? छक्कन गोपाल चौपासनी वाले ने। अब क्या हुआ? अब बेटा 1934 में एक संगठन बनके हमारे सामने आया, उसका नाम रखा गया मारवाड़ प्रजामंडल। क्या नाम रखा गया? मारवाड़ प्रजामंडल। अध्यक्ष किसको बनाया गया? तो भंवरलाल सराफ। किसको अध्यक्ष बनाया गया बेटा? भंवरलाल सराफ को। इनका क्या बनाया गया था अध्यक्ष? संवरलाल नहीं है बेटा, ये भंवरलाल है। भंवरलाल सराफ को इनका क्या बनाया गया? अध्यक्ष। मांग क्या? तो वही जयपुर वाली मांग, उत्तरदायी शासन की स्थापना करनी पड़ेगी और नागरिक अधिकारों की रक्षा के लिए क्या लाना पड़ेगा? कानून लाना पड़ेगा। फिर एक और संगठन आया हमारे सामने, नागरिक स्वतंत्रता संघ, 1936 में बेटा। कब? 1936 में। कांग्रेस के सहयोग के लिए एक संगठन बनाया गया था, कांग्रेस की सप्लीमेंट्री संस्था थी ये, रणछोड़दास गट्टानी ने बनाया था। किसने? रणछोड़दास गट्टानी ने <clears throat> बनाया था। फिर एक संगठन आया, सॉरी, फिर क्या हुआ तो बॉम्बे के अंदर जो संगठन बना था भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, रामनारायण चौधरी और ये सब मिलकर इन्होंने एक संगठन बनाया था। उसका अधिवेशन हुआ था कराची में। कहां पर? कराची में। कब? 1936 में। कब हुआ बेटा? 1936 में। इसका महामंत्री किसको बना दिया गया? जयनारायण व्यास को। जयनारायण व्यास को इसका क्या बना दिया गया? महामंत्री बना दिया गया। जयनारायण व्यास को जैसे ही महामंत्री बनाया गया, जोधपुर के राजा ने इनको जोधपुर में बैन कर दिया। जयनारायण व्यास पर जोधपुर में प्रवेश पर क्या लगा दी गई बेटा? रोक लगा दी गई कि आप जोधपुर अब नहीं आ सकते। जयनारायण व्यास ने कहा मरवा दिया यार, तो अब क्या करें? तो जयनारायण व्यास यहां से अजमेर चले गए बेटा। कहां चले गए? जयनारायण व्यास यहां से अजमेर चले गए। काफी लंबे समय तक अजमेर रहे। उसके बाद बॉम्बे चले गए और बॉम्बे से एक अखबार निकाला जयनारायण व्यास ने, अखंड भारत। याद रखना, जयनारायण व्यास बॉम्बे से एक अखबार निकाला करते थे, उस समाचार पत्र का नाम था अखंड भारत। जब इनकी जोधपुर में रोक लगी तो कहां चले गए? बॉम्बे चले गए। बॉम्बे से एक अखबार निकाला करते थे, उस अखबार का क्या नाम था बेटा? अखंड भारत अखबार का नाम था। कहते हैं जयनारायण व्यास ने तो वहां फिल्मों विल्मों में ऑडिशन दे दिए थे, डांस वांस शुरू कर दिया था। अपन तो पढ़ते हैं ना, ढोल नृत्य को बढ़ावा भी इन्होंने दिया। जैसलमेर में ढाई साके कैसे हुए समझ में नहीं आया बेटा। जैसलमेर पढ़ाऊं तुम्हें, यहाँ जैसलमेर का वीडियो पड़ा है, पीछे दो तीन दिन पहले की जैसलमेर की वीडियो की क्लास है, वो जाके आप पूरी देखो, उसमें आपको समझ में आ जाएगा जैसलमेर में ढाई साके कैसे हुए, है ना। पूरी क्लास देखो। बीच टॉपिक में प्रजामंडल बता रहा हूं और मैं बीच में जैसलमेर बताऊंगा तो चोखा थोड़ी लगता है, फिर बाकी टाबर भी तो परेशान होते हैं इस बात से।
है ना। तो आपके वीडियो पड़ा बेटा, आप पीछे जाके वीडियो में देख लीजिए। मैंने अभी पांच सात दिन पहले ही क्लास ली है, बाकी सारे टाबरों ने पढ़ी है, तो आप भी पढ़ लेना बेटा, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। बॉम्बे रहने लग गए। बॉम्बे में यूं डांस, वहां जयनारायण व्यास खुद बहुत बड़े डांसर थे और इन्होंने फिल्मों में ऑडिशन ऑडिशन देना चालू कर दिया। महाराजा गंगा सिंह को पता चला कि यार जयनारायण व्यास जी फिल्मों में ऑडिशन दे रहे हैं। उन्होंने जयनारायण व्यास जी को फोन किया, बोले यार जयनारायण जी ऐसे क्या फिल्मों फिल्मों में जा रहे हो, अच्छा थोड़ी नहीं लगता है यार, आ जाओ आप मारवाड़ वापस। गंगा सिंह जी को इन्होंने कहा साहब मारवाड़ आऊं क्या, मारवाड़ में तो एंट्री पे बैन लगा दिया है, अंदर घुसने देते नहीं, दिन दो रहे हैं तो कमा के खाना तो पड़ेगा ना, तो फिल्मों में ऑडिशन दे रहा हूं। कहते बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह ने डोनाल्ड फील्ड को लेटर लिखा और डोनाल्ड फील्ड उस समय जोधपुर में अंग्रेज अधिकारी था और डोनाल्ड फील्ड ने फिर उन्नीस सौ सैंतीस में इन पर क्या लगाई, रोक हटा दी वापस। और जोधपुर के अंदर सोलह मई उन्नीस सौ अड़तीस को एक संगठन बनाया रणछोड़ दास गट्टानी ने और उस संगठन का नाम रखा गया मारवाड़ लोक परिषद। क्या नाम रखा गया बेटा? मारवाड़ लोक परिषद इसका नाम रखा गया। फिर एक जोधपुर में और संगठन बनाया श्री राजभक्त देश हितकारिणी सभा, बीस मई उन्नीस सौ अड़तीस को। संस्थापक कौन? तो वकील गणेश दास बोरा, वकील साहब थे, इन्होंने संगठन बनाया तो इसका नाम है वकील गणेश दास बोरा। फिर उन्नीस सौ बयालीस में आंदोलन शुरू हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन। कौन सा आंदोलन? भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। अपने यूं प्रजामंडल ने बड़े आक्रोशित होकर आंदोलन चलाया तो जयनारायण व्यास जी को तो गिरफ्तार करके सिवाना के किले में रख दिया। जयनारायण व्यास को गिरफ्तार करके कहां रखा? सिवाना के किले में नजरबंद कर दिया गया था और बाकी सभी नेताओं को जालोर किले में रख दिया गया। ये याद रखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामों में पूछा गया कि प्रजामंडल आंदोलनों के दौरान राजस्थान के किस नेता को गिरफ्तार करके सिवाना रख दिया गया या राजस्थान में सिवाना में किस नेता को रखा गया। तो ध्यान रख। प्रदीप विष्णु, अरे बहादुर साहब लाइव देख लो, पता नहीं कुछ आपस में लिख रहे हो, डिलीट भी कर दिया तुमने, कोई बात नहीं बेटा। तो याद रखना जयनारायण व्यास को कहां रखा गया? सिवाना में, और बाकी सबको कहां रखा गया? जालोर दुर्ग के अंदर रख दिया गया था। यह भारत छोड़ो आंदोलन की बात है। फिर आगे बढ़े, Megh Singh sir good evening, very good evening बेटा। अब देखो अपने प्रजामंडल आंदोलन के दौरान खूब सारे से लोग राजस्थान सॉरी जोधपुर आए थे। प्रजामंडल आंदोलन में बड़े बड़े नेता जो जोधपुर आए थे, अपन उनकी बात करेंगे। तो बेटा उन्नीस सौ छत्तीस में दो लोग आए, पटम्माबी सीतारामैया और भूलाभाई देसाई। कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके थे पटम्माबी सीतारामैया, और सुभाष चंद्र बोस के सामने इन्होंने चुनाव लड़ा था गांधी जी के कहने से। पटम्माबी सीतारामैया कांग्रेस के बड़े नेता रहे थे। ये आए थे उन्नीस सौ छत्तीस में। इनके उन्नीस सौ छत्तीस में ही एक और व्यक्ति आए थे, भूलाभाई देसाई। कौन आए थे? भूलाभाई देसाई। देखो पटम्माबी सीतारामैया जिस समय आए थे उस समय अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद के अध्यक्ष थे। जब ये आए थे तो ये अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद के अध्यक्ष थे, जिसका महामंत्री जयनारायण व्यास को बनाया गया था और उनको बैन कर दिया था। उसके क्या थे? अध्यक्ष थे। तो यहां पर आना इनका क्या था? स्वाभाविक था। तो आपको ऐसे भी पूछ लेता है कौन सा अध्यक्ष आया था, तो पटम्माबी सीतारामैया। उन्नीस सौ अड़तीस में दो लोग आए, सुभाष चंद्र बोस और विजयलक्ष्मी पंडित। कौन कौन? सुभाष चंद्र बोस और विजयलक्ष्मी पंडित। जवाहरलाल नेहरू के बहन थे बेटा।
जवाहरलाल नेहरू के बहन थे ये। जोधपुर में एक जगह पर थी बेटा गिरदी कोट, वहां पर इन्होंने भाषण दिया था। याद रखना आपको, विजयलक्ष्मी पंडित के बारे में कोई पूछ लेगा कहां भाषण दिया था, तो जोधपुर में गिरदी कोट नामक स्थान पर इन्होंने क्या दिया था, भाषण दिया था। 1940 में फिर एक व्यक्ति आए थे पंडित द्वारिकानाथ कचरू। क्या नाम था? पंडित द्वारिकानाथ कचरू। और एक व्यक्ति आए थे श्री सारंगधर व्यास। 1945 में नेहरू जी खुद आए थे बेटा। कौन आए थे? जवाहरलाल नेहरू खुद आए थे। अब यहाँ पे दो दिवस मनाए गए बेटा। एक दिवस तो कृष्णा दिवस 1936 में बॉम्बे में मनाया गया। कहां मनाया गया? बॉम्बे में। हाँ तो मारजार मारवाड़ प्रजामंडल से रिलेटेड, लेकिन मनाया बॉम्बे में गया था। कहते हैं कि यहाँ पे एक बच्ची थी कोई कृष्णा नाम की, स्कूल गोइंग बच्ची थी, उसको अपहरण कर लिया गया था और पुलिस काफी समय तक ढूंढने के बाद भी उस बच्ची का पता नहीं लगा पाई थी। तो उस बच्ची के लिए एक संगठन आंदोलन चलाया और एक दिन मनाया। उस दिन का क्या नाम था? कृष्णा दिवस था। फिर इन्होंने शिक्षा दिवस मनाया बेटा। कौन सा दिवस? शिक्षा दिवस, 21 जून 1936 को जोधपुर के अंदर। शिक्षा दिवस कहां मनाया गया बेटा? तो जोधपुर के अंदर क्या मनाया गया? शिक्षा दिवस मनाया गया। फिर आगे बढ़े, बिल्कुल आगे बढ़ो सर। तो अगली बात करते हैं सर, समाचार पत्र। क्या समाचार पत्र? प्रजामंडल के दौरान कौन कौन से समाचार पत्र बड़े इंपॉर्टेंट हुए, उनके बारे में अपन कोई बातें पढ़ लेते हैं। समाचार पत्र अखंड भारत, कौन सा समाचार पत्र? अखंड भारत। अभी मैंने आपको पीछे भी बता दिया था, 1936 में बॉम्बे से निकाला करते थे जयनारायण व्यास। कौन निकाला करते थे बेटा? जयनारायण व्यास। फिर एक अखबार तरुण राजस्थान, जो मैंने आपको किसान आंदोलनों के समय भी खूब अच्छे से पढ़ा चुका था, 1927 में निकला था। कहां से? तो ब्यावर से। कहां से निकलता था? ब्यावर से। मैं पहले भी बता चुका हूं कि राजस्थान के ज्यादातर अखबार अजमेर वाले क्षेत्र से निकलते हैं। उसका कारण है कि अजमेर जो था वो अंग्रेजों के अंडर में आया करता था। याद रहेगी बात। फिर मैं बात करता हूं एक अखबार अंगी बाण 1932 में, यह भी ब्यावर से, ब्यावर से। ये कौन निकाल रहा है? जयनारायण व्यास। जयनारायण व्यास। ये कौन निकाल रहा है? जयनारायण व्यास। तीनों अखबार ही किसके? जयनारायण व्यास के। फिर एक अखबार है बेटा लोक सुधार। कौन सा अखबार? लोक सुधार। यह अखबार बलदेव राम जी मिर्धा निकाल रहे थे। कौन निकाल रहे थे? बलदेव राम मिर्धा, किसान केसरी, राजस्थान के बहुत बड़े नेता हुए बलदेव राम जी मिर्धा, ये अखबार निकाला करते थे। फिर एक अखबार था बेटा प्रजा सेवक, वो अखबार निकाल रहे थे अचलेश्वर प्रसाद शर्मा। कौन निकालते थे? अचलेश्वर प्रसाद शर्मा। फिर एक अखबार था बेटा रियासती, 1945 में निकलता था। एक व्यक्ति थे सुमनेश जोशी, वो निकाला करते थे। कौन निकालते थे? सुमनेश जोशी। जयनारायण व्यास के तीन अखबार तो मैंने बताया। जयनारायण व्यास एक और समाचार पत्र निकाला करते, पीप।
एक और समाचार पत्र था इनका, उस समाचार पत्र का नाम था पीप। ये ध्यान रखना बेटा, किसका? तो जयनारायण व्यास के। जयनारायण व्यास के टोटल चार अखबार थे, अखंड भारत, तरुण राजस्थान, अंगी बाण। मैं भी आपको कह रहा था ना, वो बीच में अजमेर चले गए थे, तो उन्होंने अजमेर से एक अखबार निकाला था। उस समय तरुण राजस्थान कहां से निकलता था? ब्यावर से। तो उन्होंने वो अखबार कहां से निकाला था? ब्यावर से निकाला था। फिर आगे बढ़ते हैं। इस प्रजामंडल में सर पुराने पेपर कब करवाओगे? कल से स्टार्ट कर दूंगा बेटा, कल से स्टार्ट कर दूंगा। अब कुछ क्रांतिकारी लोग थे। कौन थे? क्रांतिकारी लोग थे। तो एक संगठन था बेटा मारवाड़ क्रांति संघ। अरे यार, एक संगठन था, उसका नाम था मारवाड़ क्रांति संघ। किसने बनवाया था? तो लालचंद जैन ने बनवाया था। किसने बनवाया था? लालचंद जैन ने बनाया था। इस संगठन ने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान आठ सूत्री कार्यक्रम के तहत कार्य करता था। कौन? लालचंद जी जैन। याद रहेगा, ये भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान आठ सूत्री कार्यक्रम के तहत क्या थे बेटा? कार्य करता थे। फिर ध्यान रखना इस बात को, टीचर मतलब भरत जी सर। पेंगुइन अभी तो तू गुंडा उंडा बना रहा था मेरे को, है? नाम क्या बेटा तेरा? नाम तो बता दे मेरे को, हैं? मेरे को पहली बार ढंग से किसी ने ओळखा तो तू है, हैं? नाम तो बता दे यार अपना, ऐसी क्या नाराजगी है? प्रमुख महिलाएं इस आंदोलन में कुछ कुछ महिलाओं ने भाग लिया। जैसे एक महिला गिरजा देवी व्यास, एक महिला है रमा देवी व्यास, महिमा देवी कीकर, सावित्री देवी भाटी। क्या नाम है? सावित्री देवी भाटी। ये एक बार किसी एग्जाम में पूछा, मुझे याद आ रहा है कि सावित्री देवी भाटी कौन से आंदोलन से संबंधित थी? किशन प्रजापति, लालचंद जैन। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। फिर आगे बढ़ो, फिर एक महिला आई कृष्णा कुमारी, फिर एक महिला आई दयावती, सिरे कंवर और राजकंवर। याद रखना ये सारे महिलाओं के नाम आपको पूछ लेगा कि ये कौन कौन थी, तो याद रखना इन लोगों के नाम। फिर आगे बढ़े, स्क्रीनशॉट ले लेना जिसको लेना हो। पुस्तकें, कुछ किताबें, कुछ किताबें, कुछ पुस्तकों के बारे में पढ़ लेते हैं अपन। किताबों की बात करूं तो एक किताब है मारवाड़ी अवस्था, एक किताब है पोपाबाई की पोल, एक किताब है मार्च से संघर्ष क्यों, मार्च से संघर्ष क्यों, तीनों जयनारायण व्यास की बेटा। मार्च से संघर्ष क्यों तो बड़ी अच्छी किताब थी। 1948 में ये मार्च से कोई आंदोलन चलाने वाले थे, लेकिन उधर से पाकिस्तान का अटैक हो गया था, तो फिर इन्होंने शांति कर ली थी। बोला यार अभी देश में अपना आंदोलन नहीं चलाएंगे क्योंकि देश खुद ही स्थितियों में उलझा हुआ। क्रिसमस उतार, हेलो सर स्वागत है। पेंगुइन नाम नहीं बताया बेटा तूने, नाम बता दे, यूं मैं बुरा बुरा नहीं मानता हूं, नाम तो बता ही दे कम से कम। फिर एक किताब थी गरीबों की आवाज। कौन सी किताब? गरीबों की आवाज। एक नेता थे बेटा गणेशी लाल व्यास, वो निकाला करते थे। कौन निकालते थे गरीबों की आवाज? गणेशी लाल व्यास निकाला करते थे। फिर इस प्रजामंडल की कुछ घटनाएं हुई इंपॉर्टेंट, जिसमें मैं एक बात करता हूं, चंडावल घटना। कौन सी घटना? चंडावल घटना 28 मार्च 1942 को। कब? 28 मार्च 1942 को अंग्रेजों ने लाठीचार्ज कर दिया था। पाली के पास एक जगह पड़ती है बेटा चंडावल, रायपुर के पास में जगह पड़ती है। सर आपके लिए बिना क्लास में आवड़ता ही नहीं है। बादू जी बहुत बढ़िया। किशन प्रजापति कह रहा है सर बारिश आ रही है। कहाँ आ रही है बेटा बारिश, कहाँ आ रही है बारिश वो बता दे मेरे को। एक डाबड़ा कांड, कौन सा कांड बेटा? डाबड़ा कांड, 13 मार्च 1947 को नागौर जिले की घटना है बेटा। कहाँ की? नागौर जिले की घटना है। डीडवाना का सामंत था, उसने लाठीचार्ज कर दिया था। इस आंदोलन में मथुरादास माथुर घायल हो गए थे, ये थोड़ा ध्यान रख लेना। कौन घायल हो गए थे? मथुरादास माथुर क्या हो गए थे? घायल हो गए थे, ध्यान रख लेना। बाकी और कोई तो बातें हैं नहीं, इतनी बातें हैं अपने मारवाड़ प्रजामंडल की। हंसराज सेजू कौन से बैच में आता है हंसराज? भरत जी सर फ्री में पढ़ाते तो और मजा आता। बस भरत जी सर फ्री में ही है बेटा। अच्छा डिगाड़ी में आ रही है, कोई बात नहीं बेटा, याद रखना ये सारी बातें। फिर और कुछ बातें नहीं बेटा, इतनी बातें हैं अपने ध्यान रखना मारवाड़ प्रजामंडल। और बाकी अपन कल से बीएसटीसी के पुराने पेपर सोल्व करना स्टार्ट करेंगे, तो आप सभी लोग जुड़ना क्लास के अंदर, और अपन बहुत सारी सी चीजें पढ़ेंगे, पुराने पेपर सोल्व करेंगे। लेकिन आपको एक वादा करना होगा कि आप क्लास को शेयर करोगे और कल old paper के सॉल्यूशन में 50 बच्चे जोड़ दोगे। प्रॉमिस करके जाओगे सर हम 50 टाबर जुड़ेंगे और हमें पुराना पेपर सोल्व करा देना, प्रॉमिस कर दो। बीएसटीसी न्यू में आता पेंगुइन, बढ़िया। पुराना पेपर 50 बच्चे, वादा कर रहे हो क्या? वरना थ्योरी चलने दूं क्या सर? नहीं, 50 बच्चे तो हम जुड़ ही जाएंगे, आप पुराना पेपर सॉल्व करवा दो। तो मैं कल से ही स्टार्ट कर दूं फिर। बोलो बोलो, कमेंट करो, कमेंट नहीं आया तुम्हारा। अच्छा चलो कोई बात नहीं, कमेंट तो तुम कर नहीं रहे हो। और <clears throat> मिलते हैं अपन कल शाम को वापस, देख लेंगे अपन, थ्योरी पढ़ लेंगे, कोई बात नहीं, ठीक है बेटा। और ये मूवीज एडिटर बादू साहब, यहाँ लिखने से बेटा कुछ नहीं होगा बादू साहब, कोई बात नहीं, आप बिल्कुल पेंगुइन अच्छा लगा, लेकिन जब वीडियो खत्म हो जाए तो वीडियो के लास्ट में मुझे जाके कमेंट चाहिए। 2-3 दिन मैंने कहा था तब तो तुमने कमेंट किए थे, अब तुमने करने ही बंद कर दिए। वहां पे जाके कमेंट करा करो, क्लास कैसी लगी, कैसे अच्छा लगा कि नहीं लगा। वीडियो जब फाइनल में आता है तो कमेंट किया करो, बाद में दिखनी चाहिए, तो भी हट जाते हैं कमेंट, है ना। वापस कमेंट करना, तुम सब लोग वहां पे बताना क्लास कैसी लगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब सभी को, गुड इवनिंग, राम राम, सभी का स्वागत है बेटा। जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए, जुड़ जाइए आप लोग। आज अपन प्रजामंडल पढ़ेंगे बेटा, जल्दी से जुड़ जाइए आप सभी लोग। प्रजामंडल आंदोलन पढ़ने वाले हैं अपन। क्लास को शेयर कर दीजिए, जुड़ जाइए सभी लोग जल्दी बेटा। बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त। जो भी जुड़े हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और जुड़ जाओ बेटा। जल्दी से जुड़ जाइए सभी लोग, सभी का स्वागत है। अपन प्रजामंडलों के बारे में पढ़ेंगे। पिछले कुछ क्लासों में अपन ने हिस्ट्री पढ़ी थी, अपन ने यादवों की हिस्ट्री पढ़ी, अपन ने जैसलमेर करौली पढ़ा, अपन ने जाट राजवंश में भरतपुर की हिस्ट्री पढ़ी, अपन ने परमारों का इतिहास पढ़ा, अपन ने प्रतिहारों का इतिहास पढ़ा। आज अपन प्रजामंडल हिस्ट्री पढ़ेंगे। श्रवण राम स्वागत है, Kailash Chaudhary good evening, very good evening बेटा। Mahendra Bishnoi hello sir, hello sir स्वागत है। श्रवण राम जी आपका स्वागत है, बहुत बढ़िया बेटा। सभी लोग जुड़ जाइए, वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ जाइए सभी लोग। फिर अपन स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। तो मैं बात करता हूं, अपन पढ़ेंगे प्रजामंडल आंदोलनों के बारे में। देखो बेटा, मॉडर्न हिस्ट्री की मैं बात करता हूं तो हम पढ़ते हैं मॉडर्न हिस्ट्री में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, पढ़ते हैं किसान आंदोलन, हमने पढ़ा है जनजातीय आंदोलन। Om Prakash Siya good evening, very good evening. हुआ क्या था, मुंबई के अंदर एक मीटिंग हुई, अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, एक संगठन था अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद। बॉम्बे में मीटिंग हुई और इन्होंने कहा कि यार हम लोग अलग अलग क्यों लड़ रहे हैं, किसान अलग लड़ रहे हैं, जनजातियां अलग लड़ रही है, सैनिक अलग लड़ रहे हैं, जनता अलग लड़ रही है, क्यों ना हम सब एक होकर आंदोलन चलाएं। और इसी के बाद एक संगठन बनाया गया अजमेर के अंदर, राजस्थान देसी राज्य लोक परिषद, रामनारायण चौधरी और के नेतृत्व में राजस्थान देसी राज्य लोक परिषद।
और इसके तहत कहा गया कि भाई हम राजस्थान में भी प्रजामंडल बनाएंगे और प्रजामंडल आंदोलन चलाएंगे। क्या बनाएंगे? प्रजामंडल बनाएंगे और प्रजामंडल आंदोलन चलाएंगे। बहुत बढ़िया। मूवीज एडिट सर टेस्ट का रिजल्ट डिक्लेयर कर दीजिए। बिल्कुल बेटा अभी बोलते हैं सर को। Sawai Pancharia good evening sir, very good evening बेटा। तो प्रजामंडल आंदोलनों की शुरुआत की। प्रजामंडलों में सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको पूछ लेता है कि प्रजामंडलों की स्थापना कब हुई और प्रजामंडलों का संस्थापक कौन है। आपको स्थापना पूछ ली जाती है, आपको इनके संस्थापक पूछ लिए जाते हैं। मैं सबसे पहले स्थापनाओं के बारे में आपको बताऊं तो मैं कहूं बेटा 1931 में राजस्थान में दो प्रजामंडल बने, जयपुर और बूंदी। कौन कौन से? जयपुर और बूंदी। ईयर आया 1934 और राजस्थान में प्रजामंडल बने मारवाड़ और हाड़ौती। कौन कौन से बेटा? तो मारवाड़ और हाड़ौती। ईयर आया 1936 और मारवाड़ में प्रजामंडल बने बीकानेर और धौलपुर। ये जो बूंदी वाला प्रजामंडल था इसी का विलय हाड़ौती में हो गया था बेटा। किसमें हो गया था? हाड़ौती में हो गया था। Surendra Kumawat good evening, very good evening. Devpal Singh good evening, very good evening. Deepika Chaudhary good evening sir ji, very good evening बेटा सभी को। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर कर दो बेटा। बूंदी वाले का विलय हाड़ौती में हो गया। 1936 में दो प्रजामंडल बने, बीकानेर और धौलपुर। याद रहेगी बात। 1938 के अंदर सबसे ज्यादा प्रजामंडल अपने मेवाड़, शाहपुरा, अलवर, भरतपुर और करौली। कारण भी है 1938 में सबसे ज्यादा प्रजामंडल बने थे। उससे पहले एक बड़ा कारण था कि 1938 में कांग्रेस का हरिपुर अधिवेशन हुआ था बेटा। कौन सा अधिवेशन? हरिपुर अधिवेशन कांग्रेस का। सुभाष चंद्र बोस अध्यक्षता कर रहे थे कांग्रेस की, और सुभाष चंद्र बोस ने प्रजामंडलों का समर्थन किया था। प्रजामंडलों का क्या कर दिया था बेटा इन्होंने? तो प्रजामंडलों का इन्होंने समर्थन कर दिया था। बोले प्रजामंडल ठीक है, हम प्रजामंडलों का क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं। कौन से अधिवेशन में? तो हरिपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने प्रजामंडलों का क्या कर दिया था बेटा, समर्थन कर दिया था। याद रहेगी ये बात, बिल्कुल ध्यान रहेगी सर, कोई दिक्कत नहीं है। फिर अपन बात करते हैं उन्नीस सौ उनचालीस का ईयर आया और प्रजामंडल बने जैसे कोटा, जैसे किशनगढ़, जैसे सिरोही। 1942 के साल में प्रजामंडल बने कुशलगढ़। 1943 में एक प्रजामंडल बना बांसवाड़ा। 1944 में एक प्रजामंडल बना डूंगरपुर। और 1945 का ईयर आया बेटा, कौन सा ईयर? 1945 का ईयर आया और प्रजामंडल बने जैसलमेर, प्रतापगढ़ और 1946 में प्रजामंडल बने झालावाड़। याद रखना, जिसको इसको भी लिखना हो तो लिख सकता है, स्क्रीनशॉट लेना तो स्क्रीनशॉट ले, ले सकता है। मैं साइड में से हट गया हूं, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। कौन से प्रजामंडल की कब स्थापना हुई, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा, तो आपको ये ध्यान होना जरूरी है। बिल्कुल। Movies edit Subhash ji sir कल का टेस्ट का रिजल्ट दे दो, दे देंगे बेटा, क्या हो गया? रणजीत मौर्य हेलो सर, आज से पहले कभी तुम्हारे टेस्टों का रिजल्ट लेट थोड़ी हुआ है। हम भी सब काम करने वाले इंसान हैं, जनरली घर का काम हो जाता है बेटा, कोई बात नहीं, आपका रिजल्ट भी आपको मिल जाएगा। वीडियो को लाइक करें बेटा सभी लोग। फिर अपन आगे बढ़ते हैं और मैं कहता हूं अगला क्वेश्चन जो बनता है वो बनता है संस्थापकों में से कौन से प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी। तो प्रजामंडल है जयपुर, संस्थापक थे कपूरचंद पाटनी। कौन बेटा? कपूरचंद पाटनी। संस्थापक था सॉरी प्रजामंडल है बूंदी का, संस्थापक थे कांतिलाल। संस्थापक सॉरी प्रजामंडल था हाड़ौती, पर संस्थापक थे पंडित नैनूराम शर्मा। संस्थापक है मारवाड़, सॉरी प्रजामंडल है मार, मारवाड़ और संस्थापक है जयनारायण व्यास। प्रजामंडल है सिरोही और संस्थापक है वृद्धिचंद्र त्रिवेदी। फिर आया बीकानेर प्रजामंडल, संस्थापक है मगाराम वैद्य। कौन? मगाराम वैद्य। प्रजामंडल है कोटा और संस्थापक है पंडित नैनूराम शर्मा। प्रजामंडल मेवाड़, संस्थापक माणिक्यलाल वर्मा। प्रजामंडल अलवर, संस्थापक हरिनारायण शर्मा। प्रजामंडल भरतपुर, संस्थापक किशनलाल जोशी। प्रजामंडल शाहपुरा, संस्थापक रमेश चंद्र ओझा। ध्यान रखना बिल्कुल, किसी को भी जिसको स्क्रीनशॉट लेना है बेटा आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बाद में आप इसको नोट कर लेना। फिर अपन आगे बढ़ते हैं अपने अगले पार्ट की तरफ, तो अपन बाकी के प्रजामंडल देख लेते हैं। तो मैं आपको कहूंगा बेटा कि प्रजामंडल है धौलपुर और संस्थापक थे ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु। फिर करौली प्रजामंडल, संस्थापक त्रिलोक चंद माथुर। किशनगढ़ प्रजामंडल कांतिलाल चौथानी। जैसलमेर प्रजामंडल मीठालाल व्यास। कुशलगढ़ प्रजामंडल भंवरलाल निगम। डूंगरपुर प्रजामंडल भोगीलाल पांड्या। बांसवाड़ा प्रजामंडल भूपेंद्रनाथ त्रिवेदी। प्रतापगढ़ प्रजामंडल अमृतलाल पाठक पायक सॉरी। झालावाड़ प्रजामंडल मांगीलाल भव्य। नाम ध्यान रखना, कौन कौन से प्रजामंडल है और उनके कौन कौन से क्या है संस्थापक है, सभी का ध्यान रखना आप लोग, बिल्कुल ध्यान रखेंगे सर। नोट कर लीजिए बेटा, जिसको स्क्रीनशॉट लेना हो स्क्रीनशॉट ले सकता है, है ना। बेसिकली मैं ये सोचता हूँ कि इन क्लासों के टाइम में आप स्क्रीनशॉट ले लोगे तो शायद बेहतर रहेगा, क्योंकि नोट करना तो पॉसिबल होगा नहीं। तो मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग इन चीजों का स्क्रीनशॉट ले लें। जो भी प्रजामंडल है हमने उसके क्या पढ़े हैं, संस्थापक पढ़े हैं। आगे बढ़े, बिल्कुल आगे बढ़ो सर। और अपन अगला पढ़ेंगे जयपुर प्रजामंडल। कौन सा प्रजामंडल बेटा? जयपुर प्रजामंडल। बहुत बढ़िया, शानदार, लाइक करते रहे आप सभी लोग। और राजस्थान का सबसे पहला प्रजामंडल था, उस प्रजामंडल का नाम था बेटा जयपुर प्रजामंडल। क्या नाम था? जयपुर प्रजामंडल। जयपुर की मैं बात करूं तो अभी मैंने आपको बताया था जयपुर प्रजामंडल की स्थापना 1931 में हुई थी। कब हुई थी? स्थापना 1931 में हुई थी। इस प्रजामंडल को बनाने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था कपूरचंद पाटनी। क्या नाम था? कपूरचंद पाटनी। हुआ ये कि ईयर आया 1936 का। कौन सा साल? 1936। और एक व्यक्ति दिल्ली में रहते थे, जमनालाल बजाज, राजपुताना मध्य भारत सभा नामक एक संगठन चलाते थे। और बजाज जी जयपुर आए।
और बजाज जी ने कहा, यार अपन ने जो इकतीस में प्रजामंडल बनाया था वो कैसा चल रहा है, ठीक है क्या मामला, बताओ आपने क्या क्या काम किया है। और बोला साहब है हमने तो बना दिया और हमने तो कोई ढंग से उसमें काम किया ही नहीं, प्रजामंडल तो बना हुआ। तो इन्होंने 1936 में प्रजामंडल को वापस पुनर्गठित किया। क्या किया? पुनर्गठित किया, वापस प्रजामंडल को इन्होंने बनाया और इसका अध्यक्ष चिरंजी लाल मिश्र को बनाया गया। प्रजामंडल का अध्यक्ष किसको बनाया गया? चिरंजी लाल मिश्र को। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। और इस प्रजामंडल का मंत्री हीरालाल शास्त्री को बनाया गया, एक नया नौजवान लड़का जयपुर का, हीरालाल शास्त्री। याद रखना इस बात को। जयपुर प्रजामंडल बना कब था? तो 1931 में। इसको पुनर्गठित कब किया गया था? 1936 में। किसने किया था? जमनालाल बजाज ने किया था। अध्यक्ष किसको बनाया गया? चिरंजी लाल मिश्र को बनाया गया। और मंत्री किसको बनाया गया? हीरालाल शास्त्री को बनाया। नोट कीजिए आप लोग, स्क्रीनशॉट लेना हो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेटा, जो भी बच्चे नए हो स्क्रीनशॉट ले लो। और जितने जुड़े हो कम से कम उतने तो मैं लाइक की उम्मीद कर ही सकता हूं तुमसे। जल्दी से बेटा स्क्रीनशॉट ले लो, बिल्कुल ले लिया होगा। आगे बढ़ते हैं अपन। और मैं कहता हूं जयपुर प्रजामंडल का जो पहला अधिवेशन हुआ था, जो प्रथम अधिवेशन हुआ था, वो 8-9 मई 1938 को हुआ था। 8-9 मई 1938 को। जयपुर में एक जगह पड़ती है नथल, नथमल का कटला। कौन सी जगह बेटा? नथमल का कटला। किस स्थान पर किया गया? तो एक जगह है जयपुर में नथमल का कटला। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अध्यक्ष कौन रहा? तो बजाज जी रहेंगे, जमनालाल बजाज, क्योंकि इस बार पुनर्गठित करने के बाद सारा काम जमनालाल बजाज की देखरेख में हो रहा था। और जयपुर के अंदर जो ये नथमल का कटला नामक जगह थी, ये उस समय आजादी के समय क्रांतिकारियों का एक बहुत महत्वपूर्ण अड्डा हुआ करता था। ध्यान रख लेना इस बात को, क्रांतिकारियों का महत्वपूर्ण अड्डा था। तो यहाँ पर भाई लोगों 15 लोग जुड़े हो, इतने तो लाइक कर ही सकते हो। उदेश बहुत बहुत धन्यवाद। ओमसा चौधरी स्वागत है आपका। तो बेटा नथमल के कटला नामक स्थान पर क्या हुआ था? अधिवेशन हुआ था। अब एक बात समझिए, 8-9 मई को तो अधिवेशन हो रहा है, 10 तारीख को जयपुर में एक इंपॉर्टेंट घटना हुई। कितनी तारीख को? 10 मई को, 10 मई 1938 को। क्या हुआ सर इस दिन? इस दिन गांधी जी की वाइफ कस्तूरबा गांधी ने जयपुर में महिलाओं की सभा को संबोधित किया। बेटा महिलाओं की सभा को संबोधित किया। क्या किया? तो इन्होंने भाषण दिया किसको? तो महिलाओं की सभा को संबोधित किया। इंपॉर्टेंट बात है, हालाँकि इसका इस अधिवेशन से तो कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी उस समय की घटना है तो मैंने आपको साथ में जोड़ के बता दिया है। याद रखेगी बात बिल्कुल। 1938 में शेखावटी किसान सभा, अपन ने जब शेखावटी किसान आंदोलन पढ़ा था तो मैंने आपको उधर बताया था, उन्होंने प्रजामंडल का क्या कर दिया, समर्थन कर दिया और कुछ बड़े बड़े नेता इनके साथ जुड़ गए। जैसे अपन ने शेखावटी किसान आंदोलन के समय पढ़ा था सरदार हरलाल सिंह, नेतराम सिंह, तारकेश्वर प्रसाद शर्मा, लादूराम जोशी। लादूराम जी तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, आगे जाकर प्रजामंडल के अध्यक्ष बनेंगे। शेखावटी बेसिकली जयपुर रियासत का हिस्सा था, तो कहा साहब शेखावटी किसान आंदोलन अलग से तो क्यों चलाए, हम इसका प्रजामंडल में विलय कर लेते हैं और हम इस आंदोलन को प्रजामंडल वालों के साथ ही चलाएँगे। तो कुछ बड़े नेता साथ में जुड़ गए। शेखावटी किसान आंदोलन सभा ने जब समर्थन दिया तो सरदार हरलाल सिंह, नेतराम सिंह, तारकेश्वर प्रसाद शर्मा और लादूराम जोशी। लादूराम जोशी मैंने कहा याद रखना इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे जाकर ये प्रजामंडल के अध्यक्ष भी बनेंगे, अपन उसके बारे में भी पढ़ने वाले हैं। अब आगे बढ़े, अब क्या हुआ बेटा, ईयर हुआ उन्नीस सौ उनचालीस। कौन सा साल? उन्नीस सौ उनचालीस। और जयपुर रियासत ने प्रजामंडल पर रोक लगा दी बेटा। जयपुर रियासत ने, जयपुर के जो राजा थे उन्होंने प्रजामंडल पर क्या लगा दी, रोक लगा दी कि प्रजामंडल इलीगल है, प्रजामंडल काम नहीं करेगा। तो क्या करेंगे, तो सारे गांधी के समर्थक है, जमनालाल बजाज को तो गांधी का बेटा कहा जाता है, और जमनालाल बजाज गिरफ्तार हो गए बेटा। जमनालाल बजाज गिरफ्तार हो गए क्योंकि कांग्रेस अहिंसक पार्टी थी, हिंसा ये कर नहीं सकते थे। तो क्या करें, तो सब सत्याग्रह करो। सत्याग्रह क्या होता है, तो सत्य से आग्रह करेंगे तो गिरफ्तारियाँ दे देंगे अपनी। और जमनालाल बजाज ने अपनी गिरफ्तारियाँ दे दी। याद रखना बेटा, इस समय महिलाओं ने भी अपनी गिरफ्तारियाँ दी, ये इंपॉर्टेंट बात है। महिलाओं ने भी क्या दी, गिरफ्तारियाँ दी। महिलाएँ भी गिरफ्तार हो, उन्होंने कहा हमें भी गिरफ्तार किया जाए, हम भी इस बात का क्या करते हैं, विरोध करते हैं। याद रहेगी बात। तो जमनालाल बजाज ने क्या कर दिया बेटा, यहाँ पे सत्याग्रह किया। लोग जाकर खुद गिरफ्तार हो जाया करते थे विरोध के अंदर, तो सत्याग्रह होता था। तमन्ना नागोरा कुछ कमेंट किया, डिलीट कर दिया था, कोई बात नहीं बेटा, जितने जुड़े हो उतने लाइक तो कर दो वीडियो को, एक बार लाइक कर दो। अब हुआ देखो मेरी बात सुनो, साल था 1942 का। गांधी जी ने 8 अगस्त 1942 को बॉम्बे के ग्वालियर टैंक मैदान से भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा की और करो मरो का नारा दिया कि भाई साहब अब तो मरो और मारो, अंग्रेजों भारत छोड़ो। क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट हुआ। अगस्त में स्टार्ट हुआ, इस वजह से अपन इसको अगस्त आंदोलन कहते हैं।
गांधी जी ने तो आंदोलन शुरू कर दिया था, ऑपरेशन जीरो आवर चलाया था अंग्रेजों ने, और जितने भी अपने क्रांतिकारी बड़े बड़े नेता थे उन सबको अरेस्ट कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। तमन्ना नागोरा, जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा। तो जयपुर प्रजामंडल ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया ही नहीं। कारण था, इस समय अध्यक्ष थे हीरालाल शास्त्री और जयपुर के राजा मानसिंह जी थे। उन मानसिंह जी के दीवान थे मिर्जा इस्माइल। कौन? मिर्जा इस्माइल। मिर्जा इस्माइल और हीरालाल शास्त्री के आपस में अच्छी बनती थी। तो मिर्जा इस्माइल ने कहा, यार हीरालाल जी अपन बैठ के बात कर लेते हैं, फालतू क्यों आंदोलन चलाना है, आपकी जो मांगे हैं वो हम ऐसे ही मान लेंगे। तो जयपुर प्रजामंडल ने भारत छोड़ो आंदोलन के अंदर भाग नहीं लिया था। पहला क्वेश्चन यही बनता है कि राजस्थान के कौन से प्रजामंडल ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लिया था? तो वो प्रजामंडल बेटा जयपुर प्रजामंडल था। अब यार कुछ तो लोग होते हैं जिनके मन में ये होता है कि क्रांति करेंगे हम तो, और एक संगठन बना बेटा आजाद मोर्चा। इन्होंने कहा हम तो प्रजामंडल आंदोलन का क्या करेंगे, समर्थन करेंगे। तो बेटा 17 अगस्त 1942 को, कब? 17 अगस्त 1942 को एक संगठन बना आजाद मोर्चा, जिसने प्रजामंडल का क्या किया बेटा, समर्थन किया, सॉरी भारत छोड़ो आंदोलन का क्या किया, समर्थन किया। भारत छोड़ो आंदोलन का क्या किया था, तो समर्थन किया था। कुछ लोग थे जिन्होंने मिलकर ये संगठन बनाया था। जैसे मैं बात करूं तो बाबा हरिश्चंद्र, कौन थे? बाबा हरिश्चंद्र सबसे इंपॉर्टेंट आदमी है। जयपुर में बाबा हरिश्चंद्र के नाम से रोड है, आप जानते हो तो जेल ये एसएमएस हॉस्पिटल के इस साइड वाले चौराहे के आगे एक रोड है जिसको अपन कहते हैं बाबा हरिश्चंद्र मार्ग। फिर एक व्यक्ति था रामकरण जोशी, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट आदमी है। कौन? रामकरण जोशी। फिर मैं कहता हूं दौलत राम भंडारी, इधर लिख देता हूं मैं थोड़ा, दौलत राम भंडारी। एक व्यक्ति थे गुलाब चंद कासलीवाल, क्या नाम था? गुलाब चंद कासलीवाल, ये भी इंपॉर्टेंट नाम है। हालांकि इस आजाद मोर्चा का कार्यालय गुलाबचंद कासलीवाल का घर था। आजाद मोर्चा का जो ऑफिस था, जो कार्यालय था, वो किसका घर था? तो गुलाबचंद कासलीवाल के घर को आजाद मोर्चा का ऑफिस बनाया गया था, कार्यालय बनाया गया था। सर बीएसटीसी में कितना हिस्ट्री का कोर्स रहा है सर? ऑनलाइन ले रखा है क्या आपने, या ऑफलाइन हो? ऑफलाइन हो तो कौन से बैच में हो, कमेंट करो।
तो याद रखना बेटा, भारत छोड़ो आंदोलन जब शुरू हुआ तो जयपुर प्रजामंडल ने तो उसका समर्थन नहीं किया, लेकिन जयपुर प्रजामंडल में एक संगठन बना, आजाद मोर्चा, उसने इसका क्या कर दिया था, समर्थन कर दिया था। कब बना था? तो 17 अगस्त 1942 को बना था। किस किस ने बनाया था? तो बाबा हरिश्चंद्र, रामकरण जोशी, दौलतराम भंडारी और गुलाबचंद कासलीवाल ने यह संगठन बनाया था। याद रहेगी बात, बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। फिर अपन आगे बढ़ते हैं। जेंटलमैन एग्रीमेंट हुआ। कौन सा एग्रीमेंट? तो जेंटलमैन एग्रीमेंट हुआ क्या था? देखो सुनो मेरी बात, क्या जब जयपुर प्रजामंडल के लोग इस आंदोलन का सपोर्ट नहीं कर रहे थे और आजाद मोर्चा जैसा संगठन बन चुका था, तो कहीं ना कहीं जनता के अंदर विरोध भावना उत्पन्न हुई और जनता ने कहा यार तुम प्रजामंडल का सपोर्ट कर नहीं रहे और तुम कह रहे हो राजा सुधार कर देगा, राजा ने भी तो कोई सुधार किए नहीं है, तो यार कुछ तो करो। और हीरालाल शास्त्री मिर्जा इस्माइल से बात करते हैं, दोनों मिलके एक एक एग्रीमेंट करते हैं, एक समझौता करते हैं, जिसको अपन कहते हैं जेंटलमैन समझौता। 17 सितंबर 1942 को। कब बेटा? 17 सितंबर 1942 को। दो जेंटलमैन लोग बैठकर आपस में कोट पैंट वाले लोगों ने बात की, तो हम इस समझौते को जेंटलमैन समझौता कहते हैं। कौन कौन? तो हीरालाल शास्त्री बेटा। कौन गए? हीरालाल शास्त्री गए। साथ में कौन था? साथ में मिर्जा इस्माइल। कौन थे? मिर्जा इस्माइल। अच्छा, क्या क्या बातें हुई, दोनों थे कौन? तो देखो हीरालाल जी तो प्रजामंडल के अध्यक्ष थे। कौन थे? तो जयपुर प्रजामंडल के क्या थे? अध्यक्ष थे। और मिर्जा इस्माइल कौन थे? तो मैं कहता हूं बेटा जयपुर के दीवान थे, जयपुर के प्रधानमंत्री थे। जयपुर के क्या थे? दीवान थे, जयपुर के प्रधानमंत्री थे। दोनों बातें ध्यान रखना, दोनों के मध्य क्या हुआ था? समझौता हुआ। अब जब समझौता हुआ तो समझौते के अंदर खूब सारी सी तो बातें हुई होगी दोनों के बीच में, बिल्कुल बातें हुई होगी। कमेंट आया किसी का, उद्देश्य कह रहा है कि जेंटलमैन समझौता 1942। बेटा बिल्कुल डेट लिखी है मैंने, आजकल क्या तुम्हें डेटें पूछ लेते हो, थोड़ा डेटों का ध्यान रखना, मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर ऐसी दिक्कतें खूब आती। अच्छा, ये समझौता किया गया तो शर्तें क्या क्या रखी गई? तो शर्तों में पहले हीरालाल शास्त्री ने कहा साहब हम क्या मांग रहे हैं, अपना शासन मांग रहे हैं, तो हमारे लिए अपना शासन लाया जाए, एक रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की स्थापना की जाए, उत्तरदायी शासन की स्थापना की जाए। मान ली मिर्जा इस्माइल ने कहा ठीक है, उत्तरदायी शासन की क्या कर देंगे, स्थापना कर देंगे। याद रखना मिर्जा इस्माइल को आधुनिक जयपुर का निर्माता कहा जाता है बेटा, आधुनिक जयपुर का निर्माता किसी को कहा जाता है, मिर्जा इस्माइल को कहा जाता है। याद रखना इस बात को। उत्तरदायी शासन की क्या कर देंगे हम, स्थापना कर देंगे। बोल ठीक है। फिर उन्होंने कहा कि रियासत अंग्रेजों की मदद नहीं करेगी, रियासत अंग्रेजों की मदद नहीं करेगी।
ठीक है साहब, राजा और जो राजा के व्यक्ति है वो अंग्रेजों की मदद नहीं करनी चाहिए। बोला ये भी मंजूर है, रियासत अंग्रेजों की क्या नहीं करेगी, बिल्कुल भी मदद नहीं करेगी। बोला ठीक है। फिर बोला कि भाई साहब जो हमारे भाई बंधु हैं, बेसिकली सुनना बेटा बात, कि भारत उस समय दो टुकड़ों में बंटा हुआ था। देवपाल सिंह जे एस के सर, बिल्कुल जय श्री कृष्णा बेटा। भारत उस समय दो टुकड़ों में बंटा हुआ था। वह भारत जिसपे डायरेक्ट अंग्रेजों का रास्ता, उसको अपन ब्रिटिश इंडिया कहते थे, और वह भारत जहां पे राजाओं का रास्ता, राजाओं के अंग्रेजों के साथ संधि थी, तो उसको हम रियासती भारत कहते थे। तो होता क्या था, रियासती भारत में कोई राजाओं के खिलाफ होता तो वो भागकर ब्रिटिश इंडिया में चला जाता, और ब्रिटिश इंडिया में कोई अंग्रेजों का विद्रोही होता तो वो भागकर राजाओं वाले भारत में आ जाता। तो अक्सर क्रांतिकारी अपने जयपुर, मेवाड़, जोधपुर वाले क्षेत्रों में आ जाया करते थे। तो राजा क्या करते थे, अंग्रेजों के सपोर्ट से उन क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर लेते थे। तो इन्होंने कहा भाई साहब हमारे भाई बंधुओं को गिरफ्तार नहीं करोगे? बोला ठीक है गिरफ्तार नहीं करेंगे। और हीरा मिर्जा इस्माइल ने कहा तुम प्रजामंडल वाले उनको शरण दे देना वाले, हमें कोई दिक्कत नहीं है, बस हमें बता देना तुम कि भाई अपना भाई है, गिरफ्तार नहीं करना, हम उसको अरेस्ट नहीं करेंगे। बोला ठीक है मंजूर है। तो बोला भाई ब्रिटिश भारत के विद्रोहियों को प्रजामंडल शरण दे सकता है, प्रजामंडल क्या दे सकता है बेटा, शरण दे सकता है, और उनको गिरफ्तार नहीं करेंगे, उनको गिरफ्तारी नहीं होगी, क्योंकि पहला ही क्लोज है ना कि आप अंग्रेजों की क्या नहीं कर सकते, मदद नहीं कर सकते। बोला ठीक है। अगला एक पॉइंट कि प्रजामंडल शांतिपूर्ण तो आंदोलन चला सकता है, प्रजामंडल शांतिपूर्ण आंदोलन चला सकता है, शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर सकता है। इस बात की क्या दे दी इनको, अनुमति दे दी। और बोला तुम भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लोगे। प्रजामंडल क्विट इंडिया मूवमेंट या भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेगा। बोला ठीक है मंजूर है सब, भाग नहीं लेंगे हम तो, कोई दिक्कत नहीं, आप हमारी ये मांगे मान लोगे तो हम क्यों भाग लेंगे। मूवी एडिट बीएसटीसी बैच, अरे कौन सा बैच बेटा, बीएसटीसी के बैच दो अलग अलग हैं, कौन से बैच में कितने दिन हो गए तुम्हें क्लास में आते हुए? याद रहेगी बात, जेंटलमैन एग्रीमेंट 17 सितंबर 1942 को हीरालाल शास्त्री और मिर्जा इस्माइल के बीच में हुआ। किस किस के बीच में? हीरालाल शास्त्री और मिर्जा इस्माइल के बीच में हुआ। इनको मिर्जा इस्माइल को आधुनिक जयपुर का क्या कहा जाता है, निर्माता कहा जाता है। हीरालाल शास्त्री कौन थे? तो प्रजामंडल के अध्यक्ष थे। और मिर्जा इस्माइल कौन थे? तो जयपुर के दीवान थे, जयपुर के प्रधानमंत्री थे। दीवान को पीएम भी लिख सकते हैं बेटा, अपन इनको प्रधानमंत्री भी कह सकते हैं। फिर मैं बात करता हूं तो इसमें शर्तें क्या क्या रखी गई, तो एक तो कहा गया उत्तरदायी शासन की स्थापना की जाएगी और रियासत अंग्रेजों की मदद नहीं करेगी। बोला ठीक है। बोला ब्रिटिश भारत के विद्रोहियों को प्रजामंडल क्या दे सकता है, शरण दे सकता है, हम उसको गिरफ्तार नहीं करेंगे। प्रजामंडल शांतिपूर्ण आंदोलन चला सकता है और प्रजामंडल भारत छोड़ो आंदोलन में भी क्या लेगा, भाग लेगा। नीतू प्रजापति बीएसटीसी, बहुत बढ़िया बेटा। आगे बढ़ते हैं अपन अगले।
तो बेटा मैं इससे पहले कुछ बातें बताऊं तुम्हें। 1945 में नेहरू जी जयपुर आए थे। कौन आए थे? नेहरू जी जयपुर आए थे। कब? 1945 में। तो जवाहरलाल नेहरू के कहने पर, जवाहरलाल नेहरू की सलाह पर आजाद मोर्चा वालों का यार क्यों आंदोलन करना जब सारी बातें मान ली तो। खियाराम बादू, हेलो सर जी, बिल्कुल। जवाहरलाल नेहरू की सलाह पर आजाद मोर्चा प्रजामंडल में शामिल हो गया। बोले यार फालतू आंदोलन करने से क्या मतलब, मान ली सारी बातें तो आप प्रजामंडल का क्या कर दो, समर्थन कर दो। ऐसे अलग अलग लड़ते हैं तो अच्छा नहीं लगता, अपनी फूट पता चलती है लोगों को। और इन्होंने प्रजामंडल का क्या कर लिया, विलय कर लिया। तो बोला साहब अब उत्तरदायी शासन स्थापित करोगे तो कैसे करोगे? तो बेटा उत्तरदायी शासन के लिए एक समिति बनाई गई उन्नीस सौ बयालीस। उन्नीस सौ बयालीस में उत्तरदायी शासन के लिए क्या बनाई गई? <clears throat> समिति बनाई गई। बोला ठीक है साहब, समिति बनाई। अब समिति क्या करेगी? काम करेगी, योजनाएं बनाएगी। और समिति ने एक साल के बाद उन्नीस सौ तैंतालीस में सिफारिशें दी। समिति ने सिफारिशें दी, क्या दी? सिफारिशें दी भाई कि अपनी अपनी यही ऐसी काम है, अपन ऐसे ऐसे काम करेंगे। बोले ठीक है। बोले क्या करेंगे? तो बोले 1945 में चुनाव करवाएंगे साहब, 1945 में धारासभा बनाएंगे, हम एक संगठन बनाएंगे। आज जिसको आप विधानसभा कहते हैं उसके लगभग सिमिलर का एक संगठन था, असेंबली थी, एक लेजिस्लेचर बनाया गया और बोला गया धारासभा के क्या होंगे, चुनाव होंगे। तो ठीक है साहब, मंजूर है, चुनाव करवा लो आप। और 1945 में क्या हुए बेटा, धारासभा के चुनाव हुए। अब धारासभा में दो सदन थे, एक तो था प्रतिनिधि सभा, एक सदन इसका था प्रतिनिधि सभा, और इसका जो दूसरा सदन था उसका नाम था विधानसभा। क्या नाम था? विधानसभा। ध्यान रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। तो मैं कहता हूं प्रतिनिधि सभा में 125 सदस्य थे। कितने सदस्य थे? 125 सदस्य थे। याद रखना इस बात को। प्रतिनिधि सभा में कितने सदस्य थे? 125। और विधानसभा में कितने सदस्य थे? इक्यावन। कितने सदस्य थे? तो इक्यावन। याद रहेगी बात। 125 और इक्यावन कितने हो गए? तो 126। और टोटल सदस्य कितने थे धारासभा में? 176 सदस्य थे। कितने सदस्य थे? 176। इन 176 को कैसे बांटा? तो बेटा 125 प्रतिनिधि सभा में और इक्यावन सदस्य किसमें? तो विधानसभा में। अब भाई साहब चुनाव हुए, क्या हुए? चुनाव हुए। चुनाव सिर्फ इन इन सीटों के होंगे, प्रतिनिधि सभा के तो होंगे नहीं। इनके चुनाव हुए और इनके चुनाव में अपने वाले सीटें लाए तीन। कितनी सीटें लाए? तीन। मर गए। सीटें कितनी लाए? सिर्फ तीन। ये जो जितने बड़े बड़े नेता हैं ये सारे चुनाव हार गए थे। मूवीज एडिट सर लिखने का टाइम दीजिए। बिल्कुल बेटा लिखते रहिए आप लोग।
आप तो अपने Pratigya Classes टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, भले आपको उसमें हम पीडीएफ भेज देंगे, कोई दिक्कत नहीं है ना। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, भले आपको पीडीएफ भेज देंगे। मेरे नंबर हो तो मेरे नंबर पे मैसेज कर देना, उस पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ऑफिस के नंबर पे मैसेज कर देना, उस पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं। इक्यावन में से सीटें लाए तीन, जो कह रहे थे हमारा शासन स्थापित करो, हमारा शासन स्थापित करो, राजा के आदमियों के सामने जनता की सीटें आई तीन, फिर भी राजा ने कहा यार कोई बात नहीं, तुमने इतना भाग लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है। और 1946 में देवी शंकर तिवाड़ी नाम के एक व्यक्ति थे, बोला यार एक तो जनता ने भाग लिया, हम तीन सीटें लाए तो कोई बात नहीं, इसको मंत्री बना दो। तो हम कहते हैं पहले गैर सरकारी मंत्री थे, पहले गैर सरकारी मंत्री थे, सरकार तो इनकी नहीं बनी थी, फिर भी तिवाड़ी जी को क्या बना दिया गया था, मंत्री बना दिया गया था। याद रखना बेटा, कब? तो 1946 में इनको पहला गैर सरकारी सदस्य बनाया गया था। क्या बनाया गया था? सदस्य बनाया गया था। आपको पूछेगा कि धारासभा का पहला गैर सरकारी सदस्य कौन सा था, तो देवीशंकर तिवाड़ी। आपको सर पॉलिटी पढ़ाते हैं, उधर भी इसके बारे में खूब सारी सी बातें बताते हैं। देवीशंकर त्रिपा जो तिवाड़ी थे वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो एक पत्रिका निकाला करते थे, लोकवाणी। याद रख लेना बेटा, कौन सी पत्रिका? तो लोकवाणी नाम की क्या निकाला करते थे, पत्रिका निकाला। Devraj Solanki good evening sir ji, very good evening बेटा। जिसको भी लिखना हो लिखो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। लिखना हो तो लिख लो, लिख लो बेटा, स्क्रीनशॉट ले लो भले, कोई दिक्कत नहीं, जिसको स्क्रीनशॉट लेना हो। फिर अपन आगे बढ़ते हैं। और जयपुर की सरकार बनाई गई बेटा, क्या बनाई गई? सरकार बनाई गई 1948 में। 1948 में कौन कौन होगा इस सरकार में? तो एक तो दीवान होगा। कौन होगा? दीवान होगा। बोले ठीक है साहब, मंजूर है दीवान। और कौन होगा? तो बोला मुख्य सचिव होगा। कौन होगा? मुख्य सचिव होगा। बोले ठीक है साहब, मंजूर है। और बोला पांच अन्य सदस्य होंगे। पांच और कौन होंगे? अन्य सदस्य होंगे। बोले ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये जयपुर की सरकार रहेगी। बोला ठीक है, दीवान कौन है राजाओं के दीवान? तो उस समय दीवान थे वीटी कृष्णामाचारी। कौन बेटा? वीटी कृष्णामाचारी। वीटी कृष्णामाचारी नाम आप फिर पॉलिटी पढ़ते हो तो पॉलिटी के अंदर वीटी कृष्णामाचारी का नाम पढ़ते हो, ये अपनी संविधान सभा के उपाध्यक्ष रहे हुए हैं। ये और ध्यान रख लेना तुम, जीके में पूछ लेगा आपको। संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो वीटी कृष्णामाचारी थे बेटा। संविधान सभा के क्या थे ये? उपाध्यक्ष थे। और इनसे बेटर दीवान बेटा हो भी कौन सकता था, जयपुर के दीवान थे ये वीटी कृष्णामाचारी। बोला ठीक है, मुख्य सचिव किसको बनाए? तो बोला मुख्य सचिव अपने हीरालाल जी। किसको बनाया? हीरालाल शास्त्री को बनाया। बोल ठीक है साहब, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। बोला पांच और सदस्य कौन कौन होंगे? तो कहा साहब एक तो दौलत राम भंडारी, कौन? एक दौलत राम भंडारी, और एक मैंने अभी तुम्हें पीछे लिखा है तिवाड़ी जी, अपने देवीलाल तिवाड़ी, गैर सरकारी सदस्य। कौन? तो देवीलाल तिवाड़ी। अब राजा ने कहा साहब मैं मेरे दो सामंतों को शामिल करूंगा। किसको शामिल करूंगा? दो सामंतों को। और एक अपने राजस्थान के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल। कौन बेटा? तो टीकाराम पालीवाल। अब राजा ने कहा साहब मेरे दो सामंत, मेरे उन दो सामंतों को शामिल किया जाए। बोला साहब कौन कौन से सामंत आपके? तो बोला एक तो हमारा गीजगढ़ का सामंत, ठिकाना था जयपुर का गीजगढ़, तो गीजगढ़ का सामंत, और एक जयपुर का और ठिकाना था अजय रामपुरा, उसका सामंत। किसका सामंत बेटा? तो अजय रामपुरा का सामंत। ध्यान रखना बात है, बिल्कुल ध्यान रखेंगे सर। तो जयपुर में सरकार बनाई गई 1948 में। इस सरकार में दीवान वीटी कृष्णामाचारी को बनाया गया जो संविधान सभा के अध्यक्ष थे। मुख्य सचिव हीरालाल शास्त्री को बनाया गया और पांच सदस्यीय कमेटी बनाई गई जिसके सदस्य दौलतराम भंडारी, देवीलाल तिवाड़ी, टीकाराम पालीवाल, एक गीजगढ़ का सामंत और एक अजय रामपुरा का सामंत था। <clears throat> बिल्कुल बेटा नोट कर लो इस मैटर को, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है वो क्या ले सकता है, स्क्रीनशॉट ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। जल्दी से नोट कर लो इस मैटर को, आप सभी लोग <clears throat> नोट कर लो बेटा, फिर आगे बढ़ते हैं अपन। नोट कर लीजिए आप इसको। आगे बढ़े, बिल्कुल आगे बढ़ो सर। अब इस प्रजामंडल आंदोलन के अंदर कुछ महिलाओं ने भाग लिया था, प्रमुख महिलाएं हैं इस प्रजामंडल आंदोलन में भाग लेने वाली। तो उनका नाम था रमा देवी पांडे, सुमित्रा, शारदा देवी, सुशीला, विद्या देवी, इंदिरा और दुर्गावती शर्मा। आजकल आप राजस्थान गवर्नमेंट के पेपर उठा के देखो तो उसके अंदर लिखा होता है ये निम्नलिखित महिलाएं कौन से आंदोलन में सम्मिलित थी या कौन से आंदोलनों में भाग लिया था या जयपुर प्रजामंडल से संबंधित कौन सी महिला है। तो अपने इन, इन महिलाओं का नाम क्या रखना, ध्यान के अंदर रखना। बिल्कुल लिख लो, किसी को स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप बेटा स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्क्रीनशॉट लेना है तो आप क्या ले सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब देखो कुछ लोगों के इंट्रोडक्शन अपन पढ़ लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लोग हैं जो इन आंदोलनों में शामिल हुए। <clears throat> जैसे एक व्यक्ति थे जमनालाल बजाज, या आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े इंपॉर्टेंट है। जमनालाल बजाज जी से रिलेटेड आपको खूब सारे से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो जमनालाल जी बजाज खुद सीकर के थे बेटा, और सीकर में एक जगह पड़ती काशी का बास। कौन सी जगह? तो काशी का बास। कहां पर पड़ती है ये जगह? तो सीकर। वहां के तो ये रहने वाले थे, वहां के तो थे प्रॉपर। कांग्रेस के कोषाध्यक्ष थे, सेठ जी थे, बाणिए थे भाई साहब, पैसे टक्कों का हिसाब इनसे बेटर तो कौन ही रख सकता है। और भारतीय आंदोलनों में कांग्रेस की खूब ही मदद की थी फाइनेंशियली भी। सीकर के अपने शेखावटी के सेठ थे। कांग्रेस के क्या थे बेटा? कोषाध्यक्ष थे। <clears throat> 1920 में गांधी जी ने नॉन कॉपरेंस मूवमेंट चलाया था, असहयोग आंदोलन, उसमें भाग लिया था इन्होंने।
असहयोग आंदोलन में क्या लिया था? भाग लिया था। और इनको एक उपाधि मिली थी बेटा राय बहादुर की। कौन सी उपाधि मिली थी? तो राय बहादुर की क्या मिली थी इनको? उपाधि मिली थी। यह भी बात ध्यान रख लेना, बिल्कुल ध्यान रख लेंगे सर, कौन सी उपाधि मिली थी? तो राय बहादुर की <clears throat> उपाधि मिली हुई थी। जब असहयोग आंदोलन में इन्होंने भाग लिया था तो ये उपाधि इन्होंने वापस लौटा दी थी, उपाधि राय बहादुर लौटा दी थी। कब? असहयोग आंदोलन के दौरान। अंग्रेजों ने इनको उपाधि दे रखी थी, वो इन्होंने क्या कर दी थी? वापस लौटा दी थी। कौन से आंदोलन के दौरान? तो असहयोग आंदोलन के दौरान। मुझे याद है एक बार किसी एग्जाम में पूछ लिया था कि असहयोग आंदोलन में भाग लेने के बाद जमनालाल बजाज ने कौन सी उपाधि लौटा दी थी? तो राय बहादुर। गोपी सिंह नमस्कार बेटा, बड़े लेट आए हो आज। फिर अपन आगे बढ़ते हैं। तो बेटा गांधी जी को खूब ही मानते थे, तो गांधी जी के खुद के तो रियल में चार बेटे थे, तो इनको गांधी जी का पांचवा पुत्र कहते हैं। गांधी जी का क्या कहते हैं बेटा? पांचवा पुत्र कहते हैं इसको, जमनालाल बजाज को। ठीक है। फिर ये कहते थे मैं चौथा गुलाम हूं, पहला गुलाम भारत, दूसरा गुलाम राजस्थान, तीसरा गुलाम हमारी रियासत, हमारा देश, हमारा सत्र, और चौथा गुलाम मैं। इनको क्या कहते थे? चौथा गुलाम कहते थे बेटा। क्या कहते थे? गुलाम नंबर चार, मैं चौथा गुलाम हूं। क्या नाम था? गुलाम नंबर चार कहते थे। इन्होंने एक संगठन बनाया था जो बड़ी चर्चाओं में रहा था, वो संगठन उन्नीस सौ सत्ताईस में, चरखा संघ। क्या नाम था इस संगठन का? चरखा संघ। कौन सा संगठन बनाया था इन्होंने? चरखा संघ नाम का संगठन बनाया था। जयपुर में एक जगह पड़ती है अमरसर। कहां पर? अमरसर, जयपुर। याद रहेगी बातें? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। जिसको लिखना हो लिख सकता है, जिसको स्क्रीनशॉट लेना बेटा आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, लिखना स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप इसका क्या ले सकते हो? स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे बढ़े, बिल्कुल आगे बढ़ो। श्रवण कुमार मंडा, हाय सर, नमस्कार सर, बिल्कुल स्वागत है बेटा। अब अपन आगे बढ़ते हैं और मैं आगे बात करता हूं। लाइक करते रहे वीडियो को साथ साथ में आप सभी लोग। अगले एक व्यक्ति पढ़ेंगे अपन, हीरालाल शास्त्री। आपके प्रमुख व्यक्तित्व भी सिलेबस में है, तो इनको यहीं कंप्लीट कर लेते हैं। हीरालाल शास्त्री, हीरालाल शास्त्री के बारे में एक बात तो आप जानते हो कि राजस्थान के प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री थे और इनका एक संगठन था जयपुर हितकारिणी सभा। इनका एक संगठन था जिसका नाम था जयपुर हितकारिणी सभा। इन्होंने खुद ने उन्नीस सौ सत्ताईस में टोंक में एक जगह पर थी बेटा निवाई, वहां पर एक संगठन बनाया था जीवन कुटीर। स्कूल थी, एक विद्यालय था, शिक्षा का मंदिर था जीवन कुटीर। कौन सा संगठन बनाया था बेटा? जीवन कुटीर नामक एक संगठन बनाया था। कब? तो उन्नीस सौ सत्ताईस के अंदर। कहां पर? निवाई टोंक के अंदर। लेकिन उन्नीस सौ पैंतीस में इसका नाम बदलकर वनस्थ-, वनस्थली विद्यापीठ कर दिया था। क्या कर दिया था इसका नाम बदलकर? वनस्थली विद्यापीठ।
राजस्थान की महान बड़ी बड़ी महिलाएं पढ़ी हुई है। कहते हैं हीरालाल शास्त्री जी की एक बेटी थी, एजुकेशन के प्रति बहुत रिफॉर्म कर रही थी, वो एक्सपायर हो गए थे, उनके लिए एक संगठन बनाया था जीवन कुटीर। 1935 में उसका नाम बदलकर वनस्पति वनस्पति विद्यापीठ कर दिया था। आप भी आप आप में से काफी बच्चे जो शिक्षा के बारे में रुचि रखते हैं तो लड़कियों के एजुकेशन के लिए बड़ा फेमस है निवाई टोंक का एक संगठन संस्थान है वनस्थली विद्यापीठ, महिला शिक्षा के लिए बड़ा प्रसिद्ध है। और महिला शिक्षाओं में सिर्फ एजुकेशन नहीं बेटा, सिर्फ एजुकेशन नहीं, पंचमुखी शिक्षा के लिए बड़ा फेमस है। खूब करिकुलर एक्टिविटी एक्टिविटियों के लिए भी जाना जाता है ये वाला संगठन। कौन सा संगठन? तो वनस्थली विद्यापीठ इनका क्या है, एक संगठन है। इनकी आत्मकथा ऑटोबायोग्राफी बड़ी फेमस रही थी, इनकी आत्मकथा बड़ी फेमस रही थी बेटा। इनकी आत्मकथा का जो नाम है वो नाम है प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र। क्या नाम है? प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र। उस समय जब संघर्ष कर रहे थे तो एक गीत लिखा बेटा, परले प्रतीक्षा नमो नमः, एक गीत लिखा था परले प्रतीक्षा नमो नमः। ये भी याद रखना, खूब पूछा हुआ एग्जाम में कि परले प्रतीक्षा नमो नमः किसके द्वारा लिखा गया गीत है, तो आपको याद रखना है बेटा हीरालाल शास्त्री के द्वारा लिखा गया गीत है। जीडी चारण जय माता जी सर जी, बिल्कुल ज्योग्राफी भाई हनुमान सर शेयर प्लीज, बिल्कुल बेटा हनुमान सर की तो बात मान लो, तुम मेरी तो नहीं मानते हो, डेटे हो बिल्कुल ना। एक नाम और आया था बेटा टीकाराम, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले ले, लिखना हो तो लिख लो। एक नाम और आया टीकाराम पालीवाल। पहली बात तो आप जानते हो कि राजस्थान के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री थे। कौन थे? निर्वाचित मुख्यमंत्री थे राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री थे। इन्होंने खुद का भी एक संगठन था बेटा, विद्यार्थी यूथ लीग। इनका खुद का भी एक संगठन था, उस संगठन का नाम था विद्यार्थी यूथ लीग। यंग थे खुद, जवान आदमी थे, तो जवानों का संगठन बनाया विद्यार्थी यूथ लीग, है ना। फिर एक महिला बड़ी चर्चाओं में रहती है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जमुना जमुनालाल बजाज जी की पत्नी है जानकी देवी बजाज। क्या नाम है बेटा? जानकी देवी बजाज। मैं तो कहता हूं कि इनको जमुनालाल बजाज की पत्नी कहना और इनका इंट्रोडक्शन कराना तो बहुत गलत है, महिला अपने आप में अपनी पहचान रखती है। जीडी चारण कह रहा है सभी दोस्तों से निवेदन है कि क्लास को शेयर करें, आभार रहेगा। जोधपुर के नंबर वन क्लासेज हंड्रेड परसेंटेज रिजल्ट। बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। सुशील फड़ाक, राम राम सर, राम राम बेटा। सभी लोग वीडियो को लाइक करें बेटा, जो भी जुड़े हो वीडियो को लाइक कर दे। दो एक मिनट का अपना टॉपिक बचा। जानकी देवी बजाज के बारे में बात करूं तो एक तो उन्नीस सौ चौवालीस में प्रजामंडल के अध्यक्ष बनी थी।
प्रजामंडल की क्या बनी थी बेटा? अध्यक्ष बनी थी। मैं अभी कह रहा था ना, जमनालाल बजाज की पत्नी के नाम से इंट्रोडक्शन कराना तो बिल्कुल गलत बात है, खुद अपना परिचय रखती है। जमनालाल बजाज की पत्नी होना ही सिर्फ इनका परिचय नहीं है। फिर अपन कहते हैं कि इन्होंने एक संगठन बनाया था, गो सेवा संघ। इनका संगठन है बेटा गो सेवा संघ। इनका क्या है? संगठन है जिसका नाम है गो सेवा संघ। जब गांधी जी ने देश आजाद हो गया था तो गांधी जी के एक शिष्य थे विनोबा भावे, उन्होंने पूरे भारत में भूदान चला, भूदान आंदोलन चलाया था। तो उस समय भूदान आंदोलन राजस्थान में किसी ने चलाया था या भूदान आंदोलन में राजस्थान में किसी ने भाग लिया था तो जानकी देवी बजाज थी, जिन्होंने किसमें भाग लिया था? भूदान आंदोलन में भाग लिया था। उदेश जानकी देवी बहुत बढ़िया बेटा। राठौड़ कह रहा जय श्री सर, जय श्री राम बेटा, है ना। भूदान आंदोलन इन्होंने भाग लिया था। भूदान आंदोलन में यह मतलब था कि जिनके पास ज्यादा जमीनें हैं वो गरीबों को अपनी जमीनें क्या कर दो, दान कर दो, उसी को अपने क्या कहते हैं, भूदान आंदोलन। इसने 108 कुएं बनवाए थे जानकी देवी बजाज ने। कितने कुएं बनवाए थे बेटा? 108 कुएं बनवाए थे जब अकाल पड़ गया था। तो ये भी बात ध्यान रखना। और <clears throat> 1956 में इनको पद्म विभूषण मिला था। 1956 में इनको पुरस्कार दिया गया था, कौन सा? तो पद्म विभूषण। राजस्थान की पहली व्यक्ति थे, प्रथम राजस्थानी थे जिनको पद्म पुरस्कार मिला था, याद रखना बेटा। प्रथम राजस्थानी थे जिनको पद्म विभूषण मिला था, ये ध्यान रख लेना थोड़ी सी बात। प्रथम राजस्थानी थे जिनको क्या मिला था? पद्म विभूषण मिला था, याद रखना। अपने हो गए प्रजामंडल बिल्कुल कंप्लीट। जयपुर प्रजामंडल तो अपना कंप्लीट हो गया। फिर अपन अगली क्लास में अगला जो प्रजामंडल पढ़ेंगे <laughs> वो प्रजामंडल है मारवाड़, बूंदी, ये अपन सारे प्रजामंडल अगली क्लासों के अंदर पढ़ेंगे। याद रहेगी बात बिल्कुल। अपने प्रजामंडल जयपुर वाला प्रजामंडल की अपन ने सारी बातें पढ़ी। आशा है कि आपको ये सारी बातें समझ में आई होगी, अच्छा लगा होगा। बिल्कुल सर समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। अपन आगे बढ़ते हैं। एक प्रजामंडल और लगे हाथ अपन साथ में पढ़ ही लेते हैं, बूंदी प्रजामंडल। कौन सा प्रजामंडल बेटा? बूंदी प्रजामंडल। बूंदी प्रजामंडल के बारे में मैं बताऊं तो इसकी स्थापना 1931 में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ, बिल्कुल छोटा प्रजामंडल है, 2-3 मिनट की बात होगी इसकी। तो इसकी स्थापना 1931 में हुई थी। मैंने अभी बताया था आपको संस्थापक कौन थे, शुरू में ही लिस्ट लिखवाई थी, कांतिलाल। कौन? कांतिलाल। कांतिलाल जी के साथ इनके खूब सहयोगी थे। जैसे एक व्यक्ति था नित्यानंद, क्या नाम था उनका? नित्यानंद जी। इनके क्या थे? सहयोगी थे। वो नित्यानंद बाबा मत समझ लेना तुम, नित्यानंद जी कोई भले व्यक्ति थे। और तीसरे व्यक्ति थे ऋषि दत्त मेहता। क्या नाम था बेटा? ऋषि दत्त मेहता। मेहता जी बड़े इंपॉर्टेंट है, मुझे याद आता है एग्जाम में खूब क्वेश्चन पूछे हुए हैं ऋषि दत्त मेहता से रिलेटेड। ऋषि दत्त मेहता के बारे में मैं एक चीज बताऊं तो इन्होंने ब्यावर से एक समाचार पत्र निकाला करते थे जिसका नाम था राजस्थान वीकली। ब्यावर से समाचार पत्र निकाला करते थे, एक अखबार था जिसका नाम था राजस्थान वीकली। राजस्थान वीकली साप्ताहिक था तो वीकली नाम था, सप्ताह में एक बार ही आया करता था। हाड़ौती की खबरें छपती थी। कहाँ की खबरें छपती थी? हाड़ौती की खबरें छपती थी। याद रहेगी बात? बिल्कुल ध्यान रहेगी सर। खूब सारी सी बातें हैं। कब निकाला था राजस्थान वीकली? तो 1923 में। कब निकाला था? 1923 में। कहाँ की खबरें छापते थे? तो हाड़ौती की खबरें छापते थे। तो सर हाड़ौती की खबरें छापने के लिए अखबार जयपुर से क्यों निकाला करते थे? अरे बेटा रियासतें थी, राजा अखबार नहीं निकालने दिए करते थे, राजा ऐसी जन विरोधी बातें इनको नहीं की करने दिया करते थे, तो ये अखबार निकालते थे फिर अंग्रेजों वाले भारत से। तो अजमेर अंग्रेजों के अंडर में था और ब्यावर अंग्रेजों के अंडर में था। अंग्रेज बापड़े इस मामले में भले थे, वो कहते थे शांति से सब करो, ये जूतेबाजी वाले काम करोगे तो फिर जूते पड़ेंगे। अखबार निकालो, संगठन बनाओ, तुम्हें किसी भी प्रकार की मना नहीं है। तो ब्यावर से एक अखबार निकालते थे जिसका क्या नाम था? राजस्थान वीकली। हालांकि ऋषिदत्त मेहता ने एक संगठन भी बनाया था, बड़ा अच्छा संगठन था, बूंदी देसी राज्य लोक परिषद। जैसे एक संगठन बना था अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, जैसे एक संगठन बना था अखिल राजस्थान देसी राज्य लोक परिषद, और इन्होंने एक संगठन बनाया था बूंदी देसी राज्य लोक परिषद। कौन सा संगठन था? बूंदी देसी राज्य लोक परिषद। लेकिन कुछ समय बाद बूंदी प्रजामंडल का हाड़ौती प्रजामंडल में विलय हो गया। हाड़ौती प्रजामंडल में क्या हो गया? विलय हो गया। तो अपन बूंदी की अगली बातें किसमें पढ़ेंगे? तो हाड़ौती प्रजामंडल में पढ़ेंगे बेटा। तो कल अपन बाकी के प्रजामंडल पढ़ेंगे, ध्यान रखना आप सारी बातें। और ये जो मैंने पढ़ाया है वो आप घर जाके पढ़ के आना। आप सभी लोगों का क्लास में जुड़ने के लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद है। रोज शाम को जुड़ जाया करो, प्लीज वीडियो को लाइक कर दिया करो, क्लास को शेयर कर दिया करो। आप लोग शेयर करते हो तो हमें भी पढ़ाने का मन करता है, हमें भी अच्छा लगता है। वरना मैं भी फिर यूट्यूब पे दूसरे मास्टर आते हैं जैसे ए बे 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 करके तुम्हें क्वेश्चन सोल्व करवा दूंगा और जहां का कुछ पढ़ना नहीं। क्वेश्चन सोल्व तब किए जाते हैं बेटा जब हिस्ट्री सोल्व होती है। और मैं, मुझे जहां तक लगता है कि आज मैंने जो पढ़ाया उसमें से शायद कम से बच्चों ने ये पहले पढ़ रखा होगा। बहुत सारी आपने नई चीजें सीखी है, तो प्लीज पहले आपकी थ्योरी क्लियर कीजिए, फिर अपन ऑब्जेक्टिव की तरफ बढ़ेंगे। मैं मंडे से आपके लिए बीएसटीसी के जितने भी पुराने पेपर हैं आज तक जो भी हुए हैं वो सब ऑनलाइन लेके आऊंगा। आप सभी लोग उन क्लासों को शेयर करोगे तभी मैं पढ़ाऊंगा बेटा, वरना दो घंटे यहाँ पे खोटी होते हैं। हमारे भी आरएस की वैकेंसी आ रखी है और फिर तुम लोग ऐसे दस पंद्रह सोलह जुड़ते हो तो मजा थोड़ी आता है। दो तीन दिन तक आप चालीस पैंतालीस लोग जुड़ रहे थे, अब आपने वापस लाइव जुड़ना बंद कर दिया। ऐसे नहीं होना चाहिए ना, अपने सारे दोस्तों को लाइव बुलाया करो। बहुत अच्छी बातें अपन पढ़ रहे हैं। और फिर आपको सर तो हम तो वो बे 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 वाले लखनऊ कहें तो मैं ऑब्जेक्टिव करवा दूंगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसे ही कम जुड़ते हो तो मजा आता नहीं है। बाकी वीडियो को लाइक करना, क्लास को शेयर करना, और अगेन Pratigya Classes की तरफ से मैं आपका धन्यवाद करता हूँ बेटा।